हेलो एवरीवन, आप सब लोगों का वापस से स्वागत है जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, और मैं एक बार फिर आपके सामने हाजिर हूँ कुछ नई चीज़ों के साथ, कुछ नए कंटेंट के साथ। फटाफट सब लोग कनेक्ट हो जाएं क्लास का फ़ायदा उठाने के लिए, मेरा फ़ायदा उठाने के लिए, इन सिचुएशन का फ़ायदा उठाने के लिए और एग्ज़ाम की तरफ, सिलेक्शन की तरफ एक कदम बढ़ाने के लिए। तो आप सभी का वापस से स्वागत करता हूं मैं जीनोमिक के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पे, the most trustworthy platform of the nursing era and nursing field, which we which we learn something new. Always we try to give something new about my student, and that the new content is always beneficial for your exam point of view. Different exam, CHO, NHM, और आजकल तो NHM भी NORCET ही हो रहा है। वैसे तो देखा जाए तो सब कुछ ही चीज़ें बदल रही हैं, पर अच्छा है, क्वालिटी आएगी तभी तो क्वालिटी वालों की वैल्यू आएगी, नहीं तो B one B one thiamine होता है और बी टू राइबोफ्लेविन, ये पढ़ने से काम चल जाएगा तो फिर हमें कौन पूछेगा बच्चे। ओके, सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग है, फटाफट कनेक्ट हो जाए। जय श्री राम, गुड इवनिंग बच्चे। महादेव शंकर, दिगंबर, पुष्पा, भाऊ, लवेश, दशरथ गुजर, स्वप्निल, राधे राधे बच्चे। नर्सिंग के माइलस्टोन के सर ने कोई हुआ है तो कोई, गॉड ब्लेस you बच्चे। हितेश, then after Balvir चरण स्पर्श बेटा, बलवीर जीता रहे। दीपिका, गॉड ब्लेस यू बच्चे। Ashish, Radhe Radhe. Mamta, good evening sir. Chandra Prakash, Ram Ram भाई जी, राम राम भाई ने सब नो राम राम भाई से, भाई जी प्रणाम, भाई जी को प्रणाम सबको। Join the quality content, definitely the quality is the signature of genomic. <laughs> की कट ऑफ, कट ऑफ भी आ जाएगी, एनएचएम की रिजल्ट ही आ जाएगा, कट ऑफ करके करना भाई था ना। मस्त रहो, पचपन प्लस वाले खुश रहो। सर भी सर कभी हमारा कमेंट पढ़ लिया ना सर कमेंट बेटा, तेरा नाम नहीं पढ़ पाया, पढ़ लूँगा एक बार, ठीक है। ओके, इंदिरा है, अमन है, पुष्पेंद्र है, दीपिका, फिरोज, विजय, निशा, ज्योति, दीपिका, पूजा, प्रिंसी, आसिफ, पूनम, रिंकू, उमेश, इसिका, गीता, सबको मेरी तरफ से गुड इवनिंग। ओके बच्चे, चलो स्टार्ट करें आज की क्लास। NORCET 6 को ध्यान में रख के बनाई गई, DSSSB को ध्यान में रख के बनाई गई और CHO को ध्यान में, सबका कॉम्बिनेशन है क्लास, निचोड़ है क्लास का। भागूंगा बेशक नहीं, मैराथन नहीं कहूँगा, पर क्लास अच्छी होती है, मतलब एक दो घंटे तो कट ही जाते हैं, बाकी का छोटे मोटे मैराथन तो ऐसे ही ले लेते हैं हम, ठीक है बच्चे। तो क्लास का फ़ायदा उठाने के लिए जुड़े जाए फटाफट, कॉपी पेन लेके बैठे हो ना, कॉपी पेन को ले लीजिए और फटाफट सब बच्चे कनेक्ट हो जाएं, कोई बच्चा बिना कनेक्ट हुए नहीं रहेगा, ठीक है। स्टार्ट करें। आपके सामने पहला क्वेश्चन एग्जाम का ये आ चुका है, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें सारे बच्चे।
Sumit Sharma, God bless you बच्चे। हिमांशु, फटाफट बच्चे सब फटाफट आंसर करो सारे बच्चे, कोई बच्चा बिना आंसर के नहीं रहेगा। सबको बेटा प्रणाम, फटाफट कनेक्ट हो सारे बच्चे। चलो आंसर आने दो। What is the X-ray of choice? X-ray of the choice to determine the skeletal age of the 14 year old boy. 14 साल के बच्चे का स्केलेटल एज के हिसाब से अगर मुझे एक्सरे लेना है तो मैं कौन सा एक्सरे का यूज करूंगा, कौन से बॉडी पार्ट का एक्सरे लूंगा जिससे मुझे ये पता रहे कि इस बच्चे की एक्सपेक्टेड एज क्या है। तो आपने कहा सर एज तो माँ बता ही देगी ना, मतलब एज पूछने के लिए स्केलेटल एक्सरे क्यों करना है। कई बार लोग एज के बारे में झूठ बोल देते हैं, एज के बारे में फॉल्स इन्फॉर्मेशन देते हैं। लड़कियां तो देती ही एज के बारे में फॉल्स इन्फॉर्मेशन है, मैं उनकी बात नहीं कर रहा, इसलिए मैंने लड़का लिखा है। मैं लड़-, अगर लड़की लिखता तो वो तो वैसे ही झूठ बोलेगी अपनी एज के बारे में, वो सही क्यों बताएगी। तो इसलिए मैंने लड़का चुना है, लड़की नहीं चुनी, पहली चीज। तो कई लोग क्या है अपने एज के बारे में फॉल्स क्लेम करते हैं, कि कहते हैं कि हम तो इतने छोटे हैं, हम तो इतने बड़े हैं। खासकर ये क्लेम वहां किए जाते हैं, सपोज किसी को किसी टूर्नामेंट है, अगर कोई गेम है, गेम का किसी का टूर्नामेंट में अंडर 19 खिलाना है और अंडर 19 खिलाना है और वो इंसान 21 साल का है और वो कहता है मैं तो 14 साल का हूँ, मुझे अंडर 19 खिला लीजिए, उसकी मार्कशीट भी वो 14 साल के बच्चे की बनवा के ले आया, सब बनता है, ये भारत देश है, यहाँ सब कुछ पॉसिबल है। समझ में आया? तो वो मार्कशीट बनवा के लाया 14 साल की एज की और हमने कहा इसको खिलाना पड़ेगा अंडर 19। किसी ने कोर्ट केस किया कि नहीं सर ये तो बहुत पुराना आदमी है, बहुत पुराना चावल है और बहुत पुराना चावल है, ये 21-22 साल से कम का नहीं है। समझ में आ रहा है बच्चे? तो इन that situation अगर आपसे वो कहे कि ये कौन सा है, इन, इसमें आपको थोड़ा कंफ्यूजन रहेगा और इसके लिए मुझे क्या निकालनी पड़ेगी, हम इसे कहते हैं बोन एज एस्टिमेशन। क्या करते हैं? बोन एज एस्टिमेशन करते हैं। अब बोन एज एस्टिमेशन से क्या होगा? बोन एज एस्टिमेशन से किंग कोबरा लग गया तो एम्स भोपाल में, <laughs> चल अच्छी बात है बेटा, गॉड ब्लेस यू, जीता रहे। अब आपने कहा सर बोन एज एस्टिमेशन के लिए क्या देखना पड़ेगा? ऑसिफिकेशन सेंटर देखने पड़ते हैं, ऑसिफिकेशन सेंटर होते हैं। आपने कहा बच्चों में ओसिफिकेशन सेंटर्स कितने होते हैं? मोर देन 20 होते हैं। कहाँ होते हैं? पटेला में होते हैं, फेलेंजीज में होते हैं, टार्सल में होते हैं, मेटाटार्सल में होते हैं, कार्पल में होते हैं, मेटाकार्पल में होते हैं। ये जो हैं ये सब और बहुत सारी बोन है, यहाँ ये क्या होते हैं? ऑसिफिकेशन सेंटर पाए जाते हैं। मोर देन 20 ऑसिफिकेशन सेंटर पाए जाते हैं। इनका एक्सरे में हमें ये देखना होता है कि कौन सी एज का कौन सा बच्चा है। कंफ्यूज मत होइएगा, ध्यान सुनिएगा जो जो मैं बता रहा हूं आपको, ठीक है बच्चे।
सर बोन एज से क्या पता चलेगा? बोन एज से पता चलेगा level of biological and structural maturity. कोई पूछा जाए कि बोन एज से क्या पता चल जाता है, तो बेटा बोन एज से ये पता चलेगा कि बच्चे की बायोलॉजिकल और स्ट्रक्चरल मैच्योरिटी क्या है, मतलब कितना पुराना बायोलॉजिकल है और कितना पुराना स्ट्रक्चरल है। याद रखिएगा, कुछ नया सीखोगे तभी तो आप भाई के पास पढ़ोगे। मैं वो नहीं पढ़ा रहा थायमिन क्या होती है, राइबोफ्लेविन क्या होता है, वो तो तुम्हें पता ही है। ये भी नहीं पता तो तुम यूट्यूब छोड़ दो। इन दैट सिचुएशन बायोलॉजिकल और स्ट्रक्चरल दोनों की क्या बताता है? आंसर है मैच्योरिटी को बताता है। क्या बताता है? मैच्योरिटी को। आपने कहा ठीक है सर, ये याद रहेगा मुझे। अरे हाँ ना बच्चे। सर ये बताओ ये मेथड किसने दिए सबसे पहले कि एक्सरे कर लो, हड्डियों का एज निकाल लो। सबसे पहले बोन एज एस्टिमेशन के बारे में अगर बात करें तो ग्रूइस पाइल एटलस का सबसे मोस्ट कॉमनली यूज होता है। मोस्ट कॉमन मेथड कौन सा है बच्चे? ग्रूइस ग्रूलिस पाइल एटलस, ग्रूइस ग्रूलिस पाइल एटलस, इसका यूज होता है। G R U E Greulich L I S C H Pyle Atlas का यूज सबसे ज्यादा होता है, याद रखिएगा। ग्रूइस पाइल एटलस का यूज सबसे मोस्ट कॉमनली करते हैं बोन एज एस्टिमेशन के लिए। इसके अलावा कोई और पूछे, टैनर व्हाइट हाउस मेथड भी काम में लिया जाता है। तो एक तो क्या हो गया ये, और दूसरा हो गया Tanner Whitehouse method. Tanner Whitehouse method काम में लिया जाता है, याद रखिएगा। आपने कहा इसमें क्वेश्चन बनेगा, ले मैं बना दूं, Tanner Whitehouse method use for the bone age estimation, structural structural maturation, lungs maturation, liver maturation, अपने आप आंसर आ जाएगा। मतलब बोन एज एस्टिमेशन में काम आता है क्या? टैनर व्हाइट हाउस मेथड। और ये दो मेथड हैं, इसमें ये वाला मोस्ट कॉमन होता है। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आ रही है बच्चे? बिल्कुल आ रही होगी। You know each and everything about that, so that's why we are studying here. आगे चलें, बिल्कुल। क्लास प्राइवेट मत करना। पिछली क्लास मिल गई तुमको ढूँढने से? नहीं मिले, ये भी नहीं मिलेगी। जिसे देखना है वो लाइव देखो, नहीं देखना आराम से घर बैठो। मैं क्लास नहीं छोड़ूँगा, मैं तो मेरे डिसाइड करता है कि क्लास छोड़ना है कि नहीं छोड़ना। पढ़ना है पढ़ो, मत पढ़ो, आराम से बैठो। जिसको नहीं पढ़ना आराम से पढ़ो, जिसको पढ़ना है वो भी आराम से पढ़ो। क्लास लास्ट में पता देखना क्लास है कहाँ, मिल जाए तो अच्छी बात, तुम्हारी किस्मत, नहीं मिले तो तुम्हारी किस्मत। ठीक है बच्चे, तो याद रहेगा दोनों मेथड। मैंने कहा ठीक है सर। अब बताओ कौन सी एज के लिए कौन सा एक्सरे काम में लिया जाता है? तो अब बेटा मैं बता रहा हूं कि याद रखिएगा, अगर थ्री टू नाइन मंथ की एज है, अगर थ्री टू नाइन मंथ की एज है और मुझे एक्चुअल एज निकालनी है तो बेटा मैं एक्सरे ऑफ चॉइस किसका लूंगा? I am x-ray for shoulder. मैं शोल्डर का एक्सरे लूंगा, ये बात ध्यान में रखिएगा, तीन से लेके नौ महीने की एज में। और ये NORCET का क्वेश्चन है आया हुआ। आपने कहा ठीक है, तो NORCET के हिसाब से बता तीन से नौ महीने के बच्चे की एज के लिए मैं क्या लूंगा? एक्सरे किसका लूंगा? शोल्डर का।
अगर बच्चा एक से लेके बारह साल की एज का है, अगर बच्चा एक से लेके बारह साल की एज का है, then I will take hand and wrist. मैं बच्चे के हाथ और रिस्ट का एक्सरे लूंगा। और बच्चा अगर चौदह से सोलह साल का है, सॉरी बारह से चौदह साल का बच्चा है, तो मैं इसका एल्बो का एक्सरे लूंगा। किसका? एल्बो। और बच्चे किसका लूंगा? हिप का। तो एल्बो और हिप के एक्सरे के लिए मैं कितने एज का बच्चा, बारह से चौदह एज के वाले बच्चों में एज एस्टिमेशन के लिए, एज को कंफर्म करने के लिए I will take the x-ray of which one, elbow and hips. I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। तो एल्बो और हिप के एक्सरे के लिए, यानी बारह से चौदह साल की एज के लिए मैं इन दो का एक्सरे लूंगा। अब बात है, मेरा क्वेश्चन क्या कह रहा है? मेरा क्वेश्चन कह रहा है चौदह साल का बच्चा, चौदह साल का बच्चा हो गया आंसर क्या? डी। एल्बो और हिप्स का एक्सरे लेना पड़ेगा, तब जाकर पता चलेगा कि बच्चे की क्या एक्चुअल एज है। क्या इतनी सी बात समझ में आई बच्चे? क्या पहला क्वेश्चन सबको समझ आया बेटा? राधे राधे, घबराना नहीं है बिल्कुल। आगे चलूं? वेरी नाइस। चलो the next question on our screen, अगला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पे आ रहा है। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दिए सारे बच्चे, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। पहले क्वेश्चन को अच्छे से पढ़िए फिर आंसर करिए। बेटा स्किल टेस्ट के बारे में बता दूंगा, रविंद्र कुमार शर्मा थोड़ा वेट कर। C P S C R P F के बारे में थोड़ी सी बात करेंगे, पर अभी थोड़ा पढ़ लेते हैं, ठीक है। Raman Sharma God bless you बच्चे। स्वप्निल शर्मा गॉड ब्लेस यू बच्चे। अच्छी बात है कांता शर्मा। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दें सारे बच्चे, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। वेरी गुड। NORCET छः, अच्छा गुड। दिव्या ने कहा सी है, गॉड ब्लेस यू बच्चे। फटाफट सब लोग कमेंट बॉक्स में आंसर करें, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा इस बात को।
जल्दी फटाफट आ गया सबके answer. Which of the following statement regarding the truth the teeth eruption, teeth eruption के बारे में कौन सा कथन सत्य नहीं असत्य है, कौन सा कथन गलत है, इस बारे में बात करनी है। तो which is the false regarding the which one is teeth eruption. Teeth eruption के बारे में कौन सा कथन गलत है, इसके बारे में बात कर रहे हैं, ठीक है बच्चे। द आपने कहा no teeth till thirteen month is called the delay eruption, बिल्कुल सही कहा। याद रखिएगा कि तेरह महीने तक अगर किसी बच्चे के दांत नहीं आते हैं, अगर तेरह महीने तक किसी बच्चे के दांत नहीं आते हैं, इसको डिले इरप्शन कहा जाता है, क्योंकि पहला दांत छह महीने पे आ जाना चाहिए था। फाइव टू सेवन मंथ पर एज आ जाता है, पहला टेम्पररी टीथ छह महीने पे आता है, और अगर वो नहीं आया थोड़ा और वेट कर लो, थोड़ा और वेट कर लो, तेरह महीने हो गए इसके दांत नहीं आ रहे हैं बे। जब इसके दांत नहीं आ रहे हैं तो कुछ तो कॉज रहा होगा, इसके दांत नहीं आए इसका कुछ तो कॉज रहा होगा। कोई पूछे मोस्ट कॉमन कॉज बता दीजिए, तो साइंस को ही नहीं पता इसका मोस्ट कॉमन कॉज क्या है। तो इसका मोस्ट कॉमन कॉज हो गया इडियोपैथिक। क्या हो गया? इडियोपैथिक। क्या आपको इतनी सी बात समझ में आ रही? तो मोस्ट कॉमन कॉज क्या हो गया? मतलब साइंस को ही नहीं पता कि दांत काहे नहीं आ रहे भैया। इसके अलावा और कोई कॉज बता दो तो इसका कॉज है हाइपोथायरॉयडिज्म। क्या है? हाइपोथायरॉयडिज्म इसका मोस्ट कॉमन, और अदर कॉजेज है। और कौन से कॉज है? हाइपोपैराथायरॉयडिज्म। समझ में आ रहा है बच्चे? हाइपोपैराथायरॉयडिज्म, पैराथायरॉयडिज्म ये इसका सेकंड कॉज है। समझ में आया बच्चे? और मैकेनिकल ब्लॉकेज, दांत निकलने की जगह ही नहीं बची, ऊपर से गम्स इतने मजबूत है कि दांत निकलने ही नहीं दे रहे, इसे कहते हैं मैकेनिकल ब्लॉकेज। तो ये इसके अदर कॉजेज हैं। कोई पूछे मोस्ट कॉमन कॉज क्या है तो हमें नहीं पता मोस्ट कॉमन कॉज क्या, इडियोपैथिक होता है मोस्ट कॉमन कॉज। दूसरे कॉज मैंने बता दिए, डिले दांत निकलने के क्या क्या हो सकते हैं, हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है, पैरा हाइपोथायरॉयडिज्म हो सकता है, और मैकेनिकल ऑब्स्ट्रक्शन होता है। जिस बच्चे ने अभी तक ये क्लास में नोट्स बनाना शुरू नहीं किया, बना लीजिएगा, बाद में हाथ रगड़ने से कुछ नहीं होगा, फिर कहोगे कि सर थोड़ा सा और रख देते तो काम चल जाता, और यहाँ तो खेल खत्म हो लिया। समझ में आई मेरी बात? तो ये कथन तो सत्य है और मैं सत्य नहीं असत्य ढूंढ रहा हूं, तो ये वाला तो सेंटेंस गया। The first secondary tooth erupt is the first molar, बिल्कुल सही कहा। पहला जो परमानेंट टीथ आता है, पहला जो परमानेंट टीथ आता है वो कौन सा होता है? पहला परमानेंट टीथ आता है फर्स्ट मोलर। कौन सा आता है? फर्स्ट मोलर आता है। कब आता है? आंसर है छह साल की एज में आता है। पहला फर्स्ट मोलर कब आता है? छह साल की एज में आता है। इसके बाद फिर क्या कहते हैं? फिर आते हैं सेंट, अब फिर आते हैं इंसाइजर। कौन से आते हैं? इंसाइजर टीथ आते हैं, लेटरल और सेंट्रल दोनों मिलाकर। तो इंसाइजर टीथ इसके बाद आते हैं, चाहे वो लेटरल की बात कर रहा हो और चाहे वो सेंट्रल की बात कर रहा हो, ये आते हैं सात से लेके आठ साल की एज में।
सात से लेके आठ साल की एज में। फिर आते हैं प्रीमोलर, कौन से आते हैं? प्रीमोलर। और कौन से आते हैं? कैनाइन आते हैं। प्रीमोलर और कैनाइन कब आते हैं? नौ से ग्यारह साल की एज में। कब आते हैं? नौ से ग्यारह साल की एज में। फिर आता है सेकंड मोलर, कब आता है? सेकंड मोलर आता है बारह साल की एज में। फिर आता है थर्ड मोलर, अकल दाढ़, दांत भली आ जाए अकल नहीं आती, यानी ये आता है अठारह साल की एज में, जिसको विजडम टीथ कहते हैं। ये सारे दांत जो बता रहा हूं ये सारे परमानेंट दांत हैं। और परमानेंट दांत कौन कौन से आएंगे? तो ये बात बिल्कुल सच है कि पहला परमानेंट टीथ फर्स्ट मोलर होता है, और मुझे गलत ढूंढना है, सही नहीं ढूंढना है, इसलिए ये कथन भी एकदम सही है, और सही न चुन के गलत चुनना था तो ये मेरा गलत है, मतलब कि मैंने इसे काट दिया। समझ आया बच्चे? चलो अब बात करते हैं all primary teeth eruption earlier in the lower jaw than the counterpart in the upper jaw. ये कह रहे हैं प्रा-, सारे प्राइमरी टीथ पहले लोअर जॉ में आते हैं फिर अपर जॉ में आते हैं। तो इसने कहा एक बार बताइए, ये कह रहा है कि लोअर जॉ में प्राइमरी टीथ पहले आएंगे और अपर जॉ में प्राइमरी टीथ बाद में आएंगे, लेटर आएंगे। ये कथन एकदम गलत है, ये कथन एकदम सरासर रॉन्ग है, ये कथन एकदम मिसकॉल है, यानी कि रॉन्ग नंबर है ये। आपने कहा रॉन्ग नंबर कैसे है? मैंने कहा दांत हमेशा अपर जॉ में पहले आते हैं प्राइमरी, एक्सेप्ट द वन. एक नीचे के पहले दांत को छोड़ दो तो बाकी के सारे दांत पहले कहां आते हैं? अपर आते हैं। तो ये कथन गलत है। सिर्फ एक ही दांत ऐसा है लोअर सेंट्रल इंसीजर जो पहले नीचे आ जाता है छह महीने की एज में। इसके अलावा जितने भी दांत आएंगे सारे पहले कहां आएंगे? ऊपर आएंगे, उसके बाद नीचे आएंगे। तो उसके बाद सारे दांत पहले कहां आते हैं? ऊपर आते हैं, फिर नीचे आते हैं। पहला एकमात्र अपवाद कह दो, एक्सेप्शन कह दो, और सबसे कुनबे से अलग चलने वाला कह दो, और वो कहलाएगा बच्चे लोअर सेंट्रल इंसीजर, जो छह महीने की एज में नीचे आ गया। आना कहां चाहिए था? ऊपर। नीचे का मतलब बहुत नीचे नहीं है बे। आपने कहा नीचे कहाँ आ गया सर, नीचे तो बहुत कुछ है। नहीं, वहां नीचे नहीं आया है, जबड़े में नीचे की बात कर रहा हूँ। और नीचे भी दांत होते हैं क्या लोगों के? नीचे दांत नहीं होते, नीचे के जबड़े में दांत होते हैं। इतना भावुक मत हो, कहीं आप जियोग्राफिकल एरिया भूल जाओ तो दांत कहीं से कहीं और उगा दोगे, तो दांत जबड़े में ही होगा। नीचे का मतलब नीचे वाले जबड़े में, ऊपर वाला मतलब ऊपर वाले जबड़े में। दो जबड़े होते हैं, लोअर जॉ और अपर जॉ। तो सारे प्राइमरी टीथ ऊपर के जबड़े में पहले आते हैं, एकमात्र ऐसा दांत जो नीचे के जबड़े में पहला आता है और वो कहलाता है लोअर सेंट्रल इंसीजर। क्या कहलाता है? Lower central incisor. सब समझ में आ रहा आपको?
आ रहा होगा, बिल्कुल आ रहा होगा, इतने बढ़िया वाले बच्चे हो, काहे नहीं आ रहा होगा। तो ये कथन एकदम गलत है और हमारे दिल पे चुभ गया और हमारे जो दिल पे चुभ गया हमने आंसर दे दिया। सर पहला primary teeth lower central incisor होता है, बिल्कुल यही तो कह रहा हूं, पहला primary teeth lower central incisor होता है। इसका मतलब ये कथन सत्य है और मुझे चुनना है गलत, और गलत मेरे पास मिल गया बी, जिनका आंसर बी है बड़े खुशी की बात, जिनका आंसर कुछ और है कोई बात नहीं, आगे और आपको संभावनाएं मिलेंगी सही गलत और गलत को सही करने के लिए। तो दो क्वेश्चन के साथ हमने बीस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया। आगे चलें, मैंने कहा ठीक है चलो आगे चलते हैं। और हाँ कुछ और सुन लो, पहले क्वेश्चनों के बारे में बात करें। सर आपने कहा प्राइमरी टीथ जो होते हैं उन्हें क्या बोलते हैं? प्राइमरी टीथ को मिल्क टीथ कहते हैं। कहाँ गया भाई? प्राइमरी टीथ को मिल्क टीथ भी कहते हैं और मिल्क टीथ को हम डेसिडुअस टीथ भी कहते हैं और डेसिडुअस टीथ को हम टेम्पररी टीथ भी कहते हैं। समझ में आ रहा है? एक शब्द एक चिड़िया अनेक चिड़िया, एक की कई पर्यायवाची है। डेसिडुअस है, टेम्पररी है, टेम्परेचर नहीं टेम्पररी है, मिल्क है और प्राइमरी है। ये सारे दांत नकली वाले हैं जो बाद में चले जाएंगे, नकली मतलब कि आर्टिफिशियल नहीं है। इन that situation ये टोटल दांत कितने होते हैं? आंसर है बीस होते हैं सर। इस बीस को आने में समय कितना लगता है? आंसर है दो से लेके ढाई साल की एज, ढाई साल की एज में ये आ जाते हैं। सर एक बता दो, आपने कहा एक कैसे बताऊं, दो तीन चार पांच, बताओ आंसर क्या जाएगा। ये सारे आंसर किसमें दे रखे हैं? ईयर्स में। अगर ऐसे आंसर दे रखे हो तो आंसर क्या जाएगा? दो। और अगर ढाई आंसर दे रखा हो तो ढाई ज्यादा सही आंसर जाएगा ढाई पर। ढाई ऑप्शन में ना हो तो दो टिक कर देना, दिल छोटा मत करना। वैसे एक्यूरेट आंसर तीस महीने होता है, तीस महीने को साइंस में ढाई साल ही कहते हैं गुरुदेव। ठीक है डॉक्टर साहब, बिल्कुल। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आई? तो अगर ऑप्शन दो तीन चार पांच करके है तो, तो आंसर दो है, और एक्यूरेट आंसर पूछे तो ढाई है। ढाई बोले तो तीस महीने की एज में पूरे बीस दांत आ जाते, तीस महीने में, तीस महीने में बीस दांत आ जाते, कमी नहीं है, कम से कम तीस में तीस तो आने चाहिए, पर नहीं तीस में बीस ही आते। जिस क्वेश्चन को पूरे दिन से यूट्यूब पर पूछ रहा था वो यहाँ फर्स्ट क्वेश्चन में ही मिल गया। गॉड ब्लेस यू बच्चे, बेटा यहाँ वो मिलता है जो कभी किसी को नहीं मिलता। सर आपने फॉरेंसिक नर्सिंग पर लेक्चर दिया है सर जी, पत्रिका में था। हाँ बेटा सब था, बस दुआ है आप लोगों की, भाई सब जगह कहीं ना कहीं पहुंच ही जाता है, पत्रिका भास्कर, दुआ है आप लोगों का। आपका भाई छोटा मोटा काम नहीं करता, रोज आके मैं बी वन को थायामीन और बी टू को राइबोफ्लेविन नहीं बताता, रोज आके यही पढ़ाना है तो इससे अच्छा है पढ़ लो। एग्जाम के बाद, NORCET के बाद एहसास होगा कि अगर मैं दो घंटे वहां वेस्ट न करके पढ़ रहा होता, दो घंटे मैं वहां इधर उसकी क्लास को कचरा ना देख के पढ़ रहा होता, दो घंटे सुट्टे मारने कम जाता और पढ़ रहा होता, दो घंटे मोबाइल कम चलाता और पढ़ रहा होता, तो आज मैं कहीं ना कहीं एम्स में लगा होता। समय बहुत कीमती है, कम से कम खराब करने के लिए तो बिल्कुल नहीं है, और इन चीजों पर तो खराब बिल्कुल नहीं करना है।
कि पेलेग्रा कौन से विटामिन की कमी से है, और बी नाइन को फॉलिक एसिड कहते हैं, बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन कहते हैं, इसके लिए तो बिल्कुल भी नहीं है। और तुम्हें यही पढ़ना है तो धन्य है प्रभु आप लोगों का। सर जी क्वेश्चन है, best contraceptive in case of uterine bleeding क्या होगा, प्लीज आंसर सर जी। क्या मतलब कौन सा बेटा यूटेराइन ब्लीडिंग के लिए अलग अलग होते हैं, बात है कि कौन से कॉज से ब्लीडिंग हो रही है। कम से कम आईयूडी मत लगा देना, यूटेराइन ब्लीडिंग में आईयूसीडी नहीं लगाएंगे, इसके अलावा आप ओसीपी काम में ले सकते हो, ठीक है बच्चे। पर आप आईयूसीडी की तरफ देखना भी मत, क्योंकि अगर ऑलरेडी ब्लीडिंग हो रही है और most common side effect of IUCD क्या होता है, ब्लीडिंग होता है, तो ब्लीडिंग के चक्कर में ये नहीं पता पड़ेगा अब ये ब्लीडिंग जो हो रही है पुरानी वाली ब्लीडिंग हो रही है कि आईयूसीडी की वजह से हो रही है। तो इसका मतलब इसके अलावा जो भी आपको मिलेगा आंसर ठीक है। बहुत दिनों बाद वेट कर रहा था आपका, बिल्कुल बच्चे सब्र का फल मीठा होता। सर आपका रेसन इतना अच्छा होता है एक बार में समझ में आ जाता, गॉड ब्लेस यू बच्चे। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। फटाफट अगला क्वेश्चन आपके सामने, फटाफट पढ़ो बच्चे। When the India was declared as the polio free country in the SEAR WHO, South East Asian region में WHO ने कब इंडिया को पोलियो फ्री घोषित किया? पोलियो फ्री कब घोषित किया? घोषित मतलब डिक्लेयर कहते हैं, ऐसे दिल छोटा मत करना, क्या ही बोल दिया घोषित करके सर ने, नहीं नहीं ऐसा नहीं है, घोषित मतलब होता है डिक्लेयर करना। फटाफट सारे बच्चे आंसर करो, कोई बच्चा बिना आंसर करे कमेंट बॉक्स में नहीं रहेगा। Remember that, remember that the each and every every person give the right answer. फटाफट कमेंट बॉक्स को भर दो, अभी तो बहुत कुछ जानना बाकी है, आंसर से दूर चलेंगे हम। आंसर तो मैं आपको अभी बता देता हूं, ये लो आंसर, दिल छोटा क्यों कर रहे हो, आंसर अभी आपको चाहिए मिल जाएगा। 27 मार्च 2014, कहां है ढूंढ लो, 27 मार्च, 27 मार्च, 27 मार्च, आंसर सी। यही खत्म हो गया, यहां खत्म नहीं होगा। अब इसके बाद हमारा रेशनल शुरू होता है, इसके बाद हमारे आंसर शुरू होते हैं। अब आपने कहा सर आंसर तो आपने दे दिया, अब इसमें समझाने के लिए क्या बचा हुआ है, याद रखिएगा जो एक एक पॉइंट बोल रहा हूं सुनो। 24 फरवरी का दिन था, वैलेंटाइन डे के थोड़ा सा 10 दिन बाद की बात है, अभी जो तुम्हारी चल रही है नवरात्रि उसके आसपास की बात है। 24 फरवरी 2012 की बात है। एक जमाने में हुआ करता था कि दो 2012 में 24 फरवरी के दिन डब्ल्यू एच ओ ने क्या किया, इंडिया को रिमूव कर दिया। कहां से? नक्शे से? नहीं रे, इतनी हिम्मत है डब्ल्यू एच ओ की कि नक्शे से रिमूव कर दे, नहीं, रिमूव्ड किया। आपने कहा किस में से? फ्रॉम द लिस्ट। अच्छा, लिस्ट में से, काय की लिस्ट में? Endemic country with the activated polio virus transmission, उसकी एक लिस्ट होती है, उस लिस्ट में से इंडिया को हटा दिया। कब हटाया उस लिस्ट में से? किसकी लिस्ट थी वो? लिस्ट का पूरा नाम बोलो, endemic countries with active polio transmission. नाम है एंडेमिक कंट्री, ये लिस्ट किसकी थी? Endemic countries, endemic countries with active, with active polio transmission. ये जो इसकी लिस्ट थी देशों की, इस लिस्ट में से 24 फरवरी 2012 को डब्ल्यू एच ओ ने एक देश को हटा दिया। देश का नाम क्या था बे? आंसर था इंडिया। इंडिया को हटाया, कब हटाया? 24 फरवरी 2012 को। ठीक है, एक क्वेश्चन तो ये बन गया। कब हटाया लिस्ट में से? लिस्ट में से कब हटाया? सर ऐसे क्वेश्चन आते हैं। क्वेश्चन तो ये पूछ लेता है कि प्रोपेल से सैटेलाइट कब अलग हुआ था, पूछने को तो यही पूछा एग्जाम में, तो आप बेफिक्र रहो। अच्छा सर एक बात बताओ, लास्ट केस कब देखा गया? ये बड़ा बढ़िया क्वेश्चन है। लास्ट केस ऑफ पोलियो कब देखा गया? मैंने कहा पोलियो कोई बीमारी तो है, पर ये वायरल बीमारी है और पोलियो के स्ट्रेन होते हैं, पी वन होता है, पी टू होता है, पी थ्री होता है। मैंने कहा तो, तो आप कौन से वाले लास्ट केस का पूछ रहे हो? मैंने कहा तीनों का बता दीजिए। ये लो, और अच्छी बात है। तो बेटा सबसे पहले पी वन से शुरू करते हैं, हायरार्की चेंज नहीं करते। तेरह जनवरी last case of polio P one का तेरह जनवरी 2011 को देखा गया। आपने कहा कहां? आंसर है हावड़ा। हावड़ा यानी वेस्ट बंगाल में, हावड़ा के अंदर जो पंचला है वहां देखा गया, वेस्ट बंगाल में हावड़ा में। ठीक है बच्चे, आपने कहा ठीक है। अब P2 का केस, सेकंड लास्ट केस कब देखा गया P2 का? P2 का केस 24 अक्टूबर, कब देखा गया? 24 अक्टूबर 1999। 24 अक्टूबर 1999 को अलीगढ़ में, अलीगढ़ जानते हो ना, बिल्कुल अलीगढ़ यूपी, हमारा उल्टा प्रदेश, उत्तर प्रदेश में अलीगढ़ में 24 अक्टूबर को लास्ट केस देखा गया 1999 में P2 का। P3 का लास्ट केस कब देखा गया? आंसर है 22 अक्टूबर में। 22 अक्टूबर 2010 में लास्ट केस देखा गया, कहां? आंसर है पकुर। अब पकुर कहां पे है? आंसर है झारखंड। कहां देखा गया? झारखंड में देखा गया लास्ट केस। तो बेटा ये इंफॉर्मेशन एक्स्ट्रा थी, कॉपी में लिख लीजिएगा, बुरे वक्त में जब आएगा तब काम बहुत आएगा कि कब लिस्ट में से हटाया, कौन सा केस कब देखा गया, कौन सा केस कब गायब हुआ। बिल्कुल, क्या इतना सा सबको समझ में आया? तो क्वेश्चन का आंसर तो मिल ही गया था कि इंडिया को कब फ्री किया गया, वो हमने बता दिया कब फ्री किया गया 2014 में। एक्स्ट्रा जो बताया वो आपकी इच्छा है कि आप कम लिख लो तो बढ़िया बात। मुमकुन बे मुमकुन मेघवाल, गुड इवनिंग बेटा, गॉड ब्लेस यू। आगे चले, बिल्कुल अलीगढ़ को हरिगढ़ हो गया, अब हरिगढ़ हो या कुछ भी हो पर नाम अलीगढ़ ही ठीक है, इसमें यही लिखा हुआ है, अलीगढ़ ही चलेगा, ठीक है बच्चे। जब हरिगढ़ होगा तब बात कर लेना योगी जी से, योगी जी एक काम बढ़िया कर देते हैं, दे नाम जरूर बदल देते हैं। फटाफट अगला क्वेश्चन बताओ, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पर ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को आंसर दें। कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। अगर कोई बच्चा कमेंट बॉक्स में बिना आंसर करे बैठा है, अपने भविष्य से खिलवाड़ कर रहा है, याद रखिए जो भविष्य से खिलवाड़ करते हैं एग्जाम उनसे खिलवाड़ करता है। फटाफट सर आपसे पढ़ के दिल को बड़ा सुकून मिलता है, सुकून दिल को ही मिलना चाहिए, बाकी और मैं तुझे कहाँ सुकून दे पाऊंगा बच्चे, दिल से मिल जाए इतना ही बड़ी चीज है। सर एक सी एच एन का सी एच ओ का मैराथन ले लो, वादा रहा आपसे सी एच ओ का मैराथन लेगा भाई आपका, टेंशन मत लो। और बताओ, तुम मांगो तो सही, सब मिलता है भाई के दरबार में, सब मिलेगा आपको। गौरव सर को गुड इवनिंग हम हमारी तरफ से, नमस्कार गुरुदेव। फटाफट फटाफट आन दो। जिन्होंने अभी तक क्लास को शेयर नहीं करा, चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा, क्लास को लाइक नहीं करा, सही समय का वेट मत करो, सही समय एग्जाम के बाद आता। फटाफट आन दो क्वेश्चन, फटाफट लाइक करो क्लास को, ध्यान देख रहे हो तुम लोग, क्या लाइक करोगे, चैनल को सब्सक्राइब करोगे, तभी भविष्य तुम्हारे साथ अच्छा बनने वाला। Which of the following the fetal hormone does not play, not play, not play, not play, ये इस पे ध्यान दो, not play नहीं खेलता any important role in fetal growth. Fetal growth में कोई खास रोल है नहीं। अब जिसका खास रोल नहीं है वो कौन सा खास रोल है जिसका कोई रोल नहीं है, क्रीम रोल नहीं है, नहीं रोल है, अब बात करें कौन सा ग्रोथ हार्मोन ऐसा नहीं है कि फीटल पीरियड में प्रेजेंट नहीं होता, ये प्रेजेंट होता है, इतना हल्के में मतलब प्रेजेंट होता है। आपने कहा ठीक है, किस में होता है? हाई अमाउंट में भी होता है, छोटा मोटा नहीं होता, हाई लेवल में प्रेजेंट होता है during fetal life. Fetal life के दौरान ग्रोथ हार्मोन का लेवल हाई रहता है, ये बात एकदम सत्य है। तो ऐसा मत कहना कि ये होता ही नहीं है sir, but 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 does not play, but does not play any role in fetal growth. ये फीटल ग्रोथ में कोई रोल नहीं निभाता है, ये फीटल ग्रोथ में कोई रोल नहीं निभाता है। इसका मतलब ये हुआ कि फीटल ग्रोथ में कोई नहीं निभाएगा, पर हाँ पोस्टनेटल ग्रोथ में इसका अफेक्ट बहुत होता है।
तो पोस्ट नेटल ग्रोथ में ये हाईली अफेक्ट करता है, पर फीटल ग्रोथ को ये अफेक्ट नहीं करता। तो कोई पूछा जाए कब अफेक्ट करेगा, पोस्ट नेटल में करेगा पर फीटल में नहीं करेगा। Ramkishore Yadav, Delhi AIIMS, God bless you बच्चे। चलें आगे, आपने कहा डन। तो growth hormone, growth hormone fetal life में अफेक्ट नहीं करता। ये क्या होता है सर, मैराथन क्या होता है? <laughs> अरे मैराथन, मारथन नहीं लिखते दिलीप रेगर, मैराथन कहते हैं। लंबा दौड़ते हैं, उसमें मास्टर दौड़ता रहता है और बच्चे मजे लेते रहते हैं, इसे कहते हैं मैराथन। हाँ, दोनों आंसर चेंज कर लिए, ऐसे थोड़ी हल्के मिले तो आंसर जाएगा डी। अब आपने कहा सर बताओ थायरोक्सिन करता है क्या? थायरोक्सिन और इंसुलिन तो ये मेनली करते हैं। आपने कहा सर मेनली करते हैं, मतलब क्या कहना चाह रहे हो? पूछ ले तेरे मन में तो बता देता हूँ। कोई पूछे मोस्ट कॉमन कौन अफेक्ट करता है, तो मोस्ट कॉमन अफेक्ट करता है इंसुलिन। तो सबसे ज्यादा फीटल ग्रोथ को प्रभावित करने वाले हार्मोन का नाम बताइए, इंसुलिन। कोई पूछा जाए कि इसके बाद कौन सा है, तो आंसर है थायरोक्सिन। थायरोक्सिन किसकी में हेल्प करता है? थायरोक्सिन हेल्प करता है B plus B, B B, वो बी बी नहीं है जिसके पीछे छुड़ाने के लिए घूम रहे हो। बी बी का मतलब है brain plus brain and bone, यानी ब्रेन की ग्रोथ करवाता है और बोन की ग्रोथ करवाता है थायरोक्सिन। तो थायरोक्सिन ब्रेन एंड बोन की ग्रोथ करवाता है, किसकी? आंसर है फीटस की। तो थायरोक्सिन का तो रोल है, इंसुलिन का भी रोल है। अब ग्लूकोकॉर्टिकॉइड क्या करता है? लिवर को मैच्योर करता है, गट को मैच्योर करता है, लंग्स को मैच्योर करता है। इनमें किसका रोल है? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड का। सब अपना अपना काम कर रहे हैं, बट बेचारा ग्रोथ हार्मोन कोई काम नहीं कर रहा, और ग्रोथ हार्मोन कोई काम नहीं कर रहा, इसका मतलब है आंसर क्या जाएगा? Growth hormone. तो इसमें से क्वेश्चन कैसे बना? इंसुलिन वो हार्मोन है जो सबसे ज्यादा फीटल ग्रोथ को अफेक्ट करता है। थायरोक्सिन वो हार्मोन है जो, जो फीटस की बोन और ब्रेन की ग्रोथ करवाता है। थायरोक्सिन और इंसुलिन मिलकर हेल्प करते हैं सेल डिफरेंशिएशन के प्रोसेस के अंदर। ग्लूकोकॉर्टिकॉइड लंग्स के, लिवर के और इंटेस्टाइन के मैचुरेशन में हेल्प करता है। पर ग्रोथ हार्मोन होता खूब है पर करता कुछ भी नहीं है। ये करेगा तब जब बच्चा पैदा हो जाएगा, पैदा होने के बाद करेगा, उससे पहले नहीं करेगा, उससे पहले बाप करेगा। तो पैदा होने के बाद करेगा कौन? ग्लूकोकॉर्टिकॉइड। ये सॉरी कौन सा? That is the hormone name क्या है बच्चे? ग्रोथ हार्मोन बच्चे के जन्म के बाद प्रभावित करता है। जन्म से पहले प्रभावित करने वाले तीन हार्मोन कौन है? इंसुलिन, ग्लूकोकॉर्टिकॉइड और थायरोक्सिन। <laughs> I hope <laughs> समझ आया? क्या कह रही है रूही? रूही तेज बोल बेटा, किसकी फुल फॉर्म नहीं बताई? एस ई ए आर की फुल फॉर्म नहीं बताई, लिख ले कॉपी में, South East Asia region, South East Asia region. ये लो, और कुछ है रूही? टेडी डे है, तू जो मांगती वो तेरे को मिल जाएगा। ठीक है बच्चे, और आगे चलूं? राठौर, ये इतने तो बहुत हैं सिलेक्शन के लिए, साढ़े सत्रह सौ बच्चे बहुत हैं सिलेक्शन के लिए राठौर। <laughs> ठीक है, और कोई आदेश? क्लास वाली फीलिंग आ रही है, क्लास वाली फीलिंग आती है। थायरोक्सिन, मैं थायामिन नहीं पढ़ा रहा, राइबोफ्लेविन नहीं पढ़ाएंगे, वादा है आपसे, NORCET पढ़ाएंगे, उसमें सी एच ओ अपने आप आएगा। और अब तो भूल जाओ तुम, इस भरोसे मत रहना कि सी एच ओ में छोटे लेवल के क्वेश्चन आएंगे। जब एन एच एम में खोपड़ी में से बाल उड़ा दिए उसने, तो सी एच ओ में तो क्या ही क्या उड़ाएगा सोच लो, और कहाँ कहाँ के बाल उड़ाएगा सोच लो तुम। तो सी एच ओ NORCET के हिसाब से तैयारी करो तुम, अब अब सी एच ओ सी एच ओ मत करना। चले ठीक है बच्चे, अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन का आंसर, फटाफट क्वेश्चन का आंसर। सर आपका शर्ट अच्छा लग रहा है, ले ले तू यार, शर्ट अच्छा लग रहा है, बढ़िया भाई। एक दिन ऐसा रहेगा सारे कपड़े ले जाओगे, बचेगा मेरे पास कुछ भी नहीं, सब ले जाना पर कुछ छोड़ जाना, ठीक है, अच्छा नहीं लगूंगा नहीं तो। सर हिंदी इंग्लिश भी पढ़ा दो, सब मैं ही पढ़ा दूं <laughs> हिंदी इंग्लिश भी। बेटा बताऊंगा सीआरपीएफ के बारे में बताऊंगा, क्लास पढ़ते रहो। I will tell about CRPF जो भी है उसके बारे में कैसे क्वेश्चन है बताएंगे, ठीक है बच्चे। सर क्वेश्चन नहीं दिख रहा, क्यों दिख रहा होगा यार, मैंने तो क्वेश्चन आगे कर दिया, तू रिफ्रेश करके देख एक बार, शायद दिख रहा हो।
सबको दिख रहा, तेरे को नहीं दिख रहा भाया। फटाफट आंसर आने लगे, आंसर आने लगे, एक्सीलेंट। अब मैं आंसर पढ़ रहा हूं। अच्छा, मनोज ने कहा ए है, पीकू ने कहा सी है, आशा ने कहा ए है, दिनेश ने कहा बी है, सुमित ने कहा डी है, अहिंसा ने कहा डी है, बहुत बढ़िया। हर्षद ने कहा बी है, सिद्धार्थ ने कहा बी है, सिद्धार्थ ने कहा बी है, <laughs> आसिफ ने कहा बी है, सोनू का सी, शीतल का बी, जितेंद्र का बी, सोनू का, नरेश का ए, संध्या का गुड इवनिंग है, गॉड ब्लेस यू, नीलम का बी है, भाविका का बी है, कनिका का ए है, दिलीप का बी है, भविका का सर मीन मोड मीडियन पढ़ा दीजिए, पढ़ा दूंगा, रिसर्च पढ़ चुका है, उसमें क्या ही पढ़ेगा। मीन मोड मीडियन, एवरेज को मीन कहते, बीच की संख्या को मीडियन कहते, और जो मैक्सिमम नंबर फ्रीक्वेंसी उसको मोड कहते। क्या ही टेंशन ले रहा भाया। सर विटामिन ए की कमी दिख रही है उनको, ऐसा दिखना पड़ता मियाँ तुम लोग। आंसर आ रहा है, बहुत बढ़िया। अब देखते हैं किसकी बात कर रहा है। ये कह रहा है लेट ऑनसेट नियोनेटल सेप्सिस। तो थोड़ा सा प्रकाश डालते हैं इसके बारे में, और जितनी सारी चीजें आप सबके सब पढ़िए बहुत अच्छे से, ठीक है बच्चे। अब मैं बात कर रहा हूं, सबसे पहले मैं समझा देता हूं आपको, कंफ्यूज नहीं होना। एक होता है early onset neonatal sepsis, short में लिख रहा हूं, काम चल जाएगा। एक होता है लेट ऑनसेट नियोनेटल सेप्सिस। फटाफट बताओ क्या दोनों लिख लिए? कॉपी में लिख लीजिएगा, फिर बाद में कहेगा भाई बोल क्या रहा था उस समय याद नहीं आ रहा। कॉपी में रखोगे तो याद आएगा जरूर, सौ परसेंट याद आएगा, ठीक है बच्चे। सो इन दैट सिचुएशन आपने कहा ठीक है, एक है अर्ली ऑनसेट नियोनेटल सेप्सिस और एक है लेट नियोनेटल सेप्सिस। अब आपने कहा सर बताइए कब क्या होगा। अब मैं आपको बता रहा हूं जो ओल्ड डेटा है, अब आपसे कहे कि आपसे कहे ओल्ड और न्यू के बारे में बता दीजिए, तो मैं दोनों चीजें बता देता हूं कि अगर आपको दोनों ऑप्शन में हो। देखो ओल्ड ये कहता है विद इन सेवन डेज जो होता है उसको अर्ली ऑनसेट कहते हैं, और सात दिन के बाद जो होता है उसको लेट ऑनसेट कहते हैं। बोलो आज के आनंद की जय। सात दिन के अंदर जो हो जाए नियोनेट को उसको अर्ली कहते हैं, और सात दिन के बाद उसको लेट कहते हैं। पर अगर ऑप्शन में ऐसा दे रखा हो कि बहत्तर घंटे के अंदर जो होता है तो ये ज्यादा सही है, और बहत्तर घंटे के बाद जो होता है उसे लेट कहते हैं। आंसर है ये ज्यादा एक्यूरेट सही आंसर है। तो अगर भविष्य में सात दिन में से और बहत्तर घंटे में से एक चुनना पड़े तो क्या चुन लीजिएगा? बहत्तर घंटे पर ऐसा ऑप्शन होगा नहीं, मैं गारंटी दे रहा हूं। या तो सात दिन ऑप्शन में होगा या बहत्तर घंटे ऑप्शन में होगा, दोनों ऑप्शन नहीं आएंगे। आएंगे तो मुझसे बोनस करवा लेना, मेरी गारंटी है। हल्के में ले रहे हो क्या भाई को? या तो क्वेश्चन आएगा नहीं, आएगा तो एक ही ऑप्शन होगा, या तो सात दिन वाला होगा या बहत्तर घंटे वाला होगा। इसका मतलब है अगर दोनों हैं तो क्या चुनना, बहत्तर घंटे वाला चुनना, ये ज्यादा सही है। गजेंद्र बेटा गॉड ब्लेस यू बच्चे।
सर झारखंड में आप छा रहे हो बेटा, मैं छोटा सा मास्टर, छोटे सा चैनल है जीनोमिक, गरीबों का चैनल, गरीब पढ़ा रहे, मतलब भर भी काम बढ़िया कर रहे हैं हम लोग। और मैं रोज नहीं आता, ये सोचो रोज आऊँ ना तो ट्रैफिक जाम हो जाए इधर। मैं कब आता हूँ बच्चे अंदाज लगाते हैं, पता नहीं कब आएगा कब आएगा। ज़्यादातर कोशिश करता हूँ सैटरडे संडे आ ही जाऊँ तुम लोगों के पास, बट फिर भी तो बहत्तर घंटे के अंदर अब होता है उसे क्या कहते हैं, आंसर है क्या, अर्ली नियोनेटल सेप्सिस। और जो बाद में होता है उसे कहते हैं लेट नियोनेटल सेप्सिस। एम्स भोपाल से S N O R के दादिच का सादर दो, गॉड ब्लेस यू बच्चे, आर के दादिच जीता रहे, भगवान करे लंबी उम्र दे। टीचरों का सम्मान करोगे तो भगवान ऐसे तरक्की देगा तुम लोगों को भविष्य में। अच्छा ठीक है सर, बताओ सोर्स क्या है किसके, अर्ली के और लेट के। अगर कोई पूछे अर्ली का मोस्ट कॉमन सोर्स क्या है तो maternal genital tract, maternal genital tract early का मोस्ट कॉमन सोर्स है। अगर लेट का पूछे तो लेट का है नोजोकोमियल इन्फेक्शन, जो बाद में लग गए किससे, हॉस्पिटल से, जो बाद में लग जाते हैं वो होते हैं नोजोकोमियल। तो नोजोकोमियल इन्फेक्शन का लगना लेट नियोनेटल सेप्सिस कहलाता है। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चे? आता तो हूं यार, ठीक है बच्चे। अब बात करते हैं सर बताइए और क्या इसके बारे में ज्ञान, सुन लो, ज्ञान चक्षु खोलिए और प्रकाश डालिए, एनर्जी देख रहे हो आप। अब आपने कहा सर इसका क्लिनिकल मैनिफेस्टेशन इसमें कौन कौन से पाए जाते हैं, अर्ली के अंदर कौन कौन से पाए जाते हैं। बेटा अर्ली के अंदर पाया जाता है, स्टार बना के लिख लो, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस, याद रखिएगा इसमें रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस पाया जाता है और इसके अंदर न्यूमोनिया पाया जाता है। तो कोई पूछा जाए इसमें अर्ली में कौन कौन सा होता है, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस होता है और न्यूमोनिया होता है। लेट में पूछे तो क्या होता है, लेट में होता है सेप्टिसेमिया। क्या होगा, सेप्टिसेमिया होगा। और क्या होगा, आंसर है मेनिंजाइटिस होगा। क्या होगा, मेनिंजाइटिस होगा। और क्या होगा, आंसर है न्यूमोनिया होगा। तो बेटा आपसे पूछा जाए अब आंसर क्या होगा, तो इस लेट में सबसे ज्यादा चांस किसके हैं, सेप्टिसेमिया के। उसके बाद चांस किसके हैं, मेनिंजाइटिस के। उसके बाद चांस किसके हैं, न्यूमोनिया के। और क्वेश्चन में अर्ली पूछा था या क्वेश्चन में लेट पूछा था, लेट के पूछा था या अर्ली पूछा था, क्वेश्चन वापस पढ़ लेते हैं। अरे सर लेट पूछ रहा है और लेट पूछ रहा है तो शॉक हटाइए और डीआईसी हटाइए, इसे कौन सा एब्रप्टियो प्लेसेंटा करवा के बैठा हूं मैं, तो ये दोनों तो हटा दीजिए। अब मेनिंजाइटिस और न्यूमोनिया में आंसर दे दीजिए बच्चे फटाफट आप।
शालिनी शर्मा सर बहुत अच्छा पढ़ाते हो, सब समझ में आता है। बेटा उद्देश्य ही है भाई का कि सबको सब समझ में आए। मैं वो नहीं पढ़ाता जो मुझे आता है, मैं वो पढ़ाता हूँ जो एग्जाम में आता है। समझ आ रहा है? खाली मैं वही पढ़ाऊं जो मुझे आए तो मैं राइबोफ्लेविन पढ़ाऊं ना, फिर मैं कितना ज्ञान क्यों दूं? मैं वो पढ़ा रहा हूं जो एग्जाम में आता है, याद रखिएगा, ठीक है बच्चे। आगे चलें बेटा, अब बताओ आंसर क्या जाएगा, फटाफट आंसर दे दीजिए। अब तो तुम सबने आंसर बदल ही दिया, आंसर जाएगा meningitis. Accurate answer is meningitis. I hope आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी, कुछ नया सीखने को मिलेगा, इसलिए आप जीनोमिक के पास हो, कॉपी में लिखते रहिएगा, बुरे वक्त में जब आएगा तब आपको भाई याद आएगा। आगे चलूं, अगला क्वेश्चन ले। तो सबसे पहले अपने को घबराना नहीं है, ठीक है बच्चे। चलो God bless you. Option change. <laughs> अरे बहुत कलाकार बच्चे हैं, ऐसे बदलते हैं जैसे एक्स को छोड़ के नहीं पकड़ते हैं लोग, ऑप्शन को ऐसे चेंज करते हैं यहाँ कि एक्स को छोड़ के नहीं पकड़ने का तरीका है, वही तरीका है यहाँ पे बच्चे। अगला क्वेश्चन मेरे प्यारे विद्यार्थियों, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और चमत्कार की तरह आंसर करें। कोई बच्चा बिना आंसर करे कमेंट बॉक्स में नहीं रहेगा। और याद रखिएगा, एक क्वेश्चन से पूरी डिजीज क्लियर करने वाला चैनल है जीनोमिक। और आपका हो तो मैं वो पढ़ा दूं, राइबोफ्लेविन बी टू होता है। चॉइस इज योर. फटाफट बताओ बच्चे जल्दी। Love from Kashmir, God bless you बच्चे। मलिक इरशाद, नितेश सोलंकी बेटा सर लेंगे उसका मैराथन, हुड्डा सर पढ़ाते हैं मैथ, ठीक है, मैं नहीं पढ़ाता। चलो फटाफट अगला क्वेश्चन, फटाफट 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 क्वेश्चन का आंसर दें, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा। देख रहे हो कैसे धमाधक आंसर आ रहे हैं, ऐसे ही आंसर आने चाहिए मियाँ, हल्का लोग समझ रहे तुम्हें, एकदम नंबर काम कर रहे तुम लोग। बेहतरीन क्वेश्चन, आंसर आने दो, कोई बच्चा रुकेगा नहीं। कमेंट बॉक्स में जब तक भरोगे, जब तक तुम्हारा कमेंट्स में पढ़ ना लूं, जब तक तुम्हारा कमेंट्स मैं ना पढ़ लूं, कमेंट बॉक्स में रुकना नहीं है तुम्हें किसी भी कीमत पे, ये याद रखिएगा आप। कमेंट बॉक्स में रुकना नहीं है, कहीं थकना नहीं है, कमेंट बॉक्स चालू रहना चाहिए। और मैं सबके कमेंट पढ़ने की कोशिश कर रहा हूं। प्रिया ने कहा सी है, टीना ने कहा डी है, श्री ने कहा सी है, रवीना ने कहा सी है, पवन का डी है, सुनीता का सी है, सनी का डी, रमाकांत का डी, बैट्स का बी, रोहित का सी, हेमू का बी, राठौर साहब का। तो आपकी एनर्जी बहुत हाई लग रही है। अरे तो हाई एनर्जी होती है रे बाबा, मैं भी एनर्जी में हो गया सर। <laughs> तू कहीं ट्रांसफार्मर नहीं फूक जाए तेरा, <laughs> इतना लोड नहीं ले पाएगा बेटा, भाई की एनर्जी थोड़ी ज्यादा है।
सर मेरा तो पढ़ाते ही नहीं है, क्या बात है। अच्छा अंकिता ने कहा डी है। सर मेरा पढ़ते नहीं है, तू, तू अंजू चौधरी तू लिख तो सही, कमेंट पढ़ लूंगा बेटा, तेरा कमेंट ही तो पढ़ना है, इसमें क्या है। बहुत अच्छी बात। चलो, which of the these most commonly seen in infant of diabetic, मतलब डायबिटिक मां के बच्चे में निम्न में से क्या देखने को मिलेगा? डायबिटिक मां, डायबिटिक मां दो टाइप की होती है, एक तो होती है जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटिस जीडीएम कहते हैं, एक कहते हैं प्री जेस्टेशनल डायबिटीज मेलाइटिस। तो प्री जेस्टेशनल और जेस्टेशनल में कौन सी वाली ज्यादा खतरनाक है, कौन सी वाली? ये होती कब है? 24 वीक के बाद होती है। तो मैंने कहा यहाँ 24 वीक तक तो सारे ऑर्गन बन चुके हैं। डायबिटीज मेलाइटिस ये जो जीडीएम होती है 24 वीक के बाद होती है, और 24 वीक से पहले पहले तो ऑर्गेनोजेनेसिस कंप्लीट हो चुका, ऑर्गेनोजेनेसिस कंप्लीट हो चुका, मतलब कि अब ऑर्गन पे कोई दिक्कत नहीं आएगी। प्री जेस्टेशनल तो यानी कि बच्चे की प्रेगनेंसी, मां की प्रेगनेंसी के इनिशियल स्टेज में भी ये डायबिटीज मेलाइटिस पाई जा सकती है। इसका मतलब इसका असर बच्चे पर ज्यादा पड़ेगा, क्योंकि अभी तो ऑर्गन बने भी नहीं थे, और मोर सीवियर इफेक्ट किसका होगा? प्री जेस्टेशनल डायबिटीज का। बोलो आज के आनंद की जय। क्या आपको इतनी सी बात समझ में आ रही बच्चे? क्या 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 कह रहे हो तुम? ठीक है बच्चे, अब आपने कहा बताइए सर, अब सर हाइपरग्लाइसेमिया होता है? नहीं, डायबिटिक मां का बच्चा हमेशा हाइपोग्लाइसेमिक होता है। आपने कहा कैसे होता है वो मैं साबित करूंगा, पहले सुन लीजिए। डायबिटिक मां का बच्चा हाइपोग्लाइसेमिक कैसा होता है? गॉड ब्लेस यू बच्चे। अब सुनो, मां डायबिटिक है, मां हाइपरग्लाइसेमिक, मेरा फ्लो चार्ट समझिएगा। मां डायबिटिक है, मां में हाई, मां डायबिटिक, मां में हाइपरग्लाइसेमिया, मां में hyperglycaemia, more glucose cross placenta, more glucose cross placenta, fetus produce more insulin, fetus has more insulin और they compensate to more glucose. In glucose आता गया, इंसुलिन बनता गया, ग्लूकोज आ रहा है, इंसुलिन बन रहा है, माहौल एकदम सही है, दिल गार्डन गार्डन हो रहा है फीटस का। कि क्या हो रहा है कि बहुत ही मजे आ रहे हैं यहाँ तो <laughs> इतना गार्डन गार्डन हो रहा है कि ग्लूकोज आ रहा है, इंसुलिन बन रहा है, जो चाहिए वो सब व्यवस्था है इसके पास। अचानक क्या हुआ कि डिलीवरी हो गई, प्लेसेंटा टूट गया, अम्बिलिकल कॉर्ड कट हो गया, ग्लूकोज मिलना बंद हो गया। फीटस ने कहा ग्लूकोज कहाँ है कि नहीं आया, ले मेरा तो इंसुलिन तैयार बैठा है, इंसुलिन ज्यादा हो गया, ग्लूकोज क्या हो गया कम, इंसुलिन हो गया ज्यादा, ग्लूकोज हो गया कम, क्योंकि ग्लूकोज की सप्लाई हो गई बंद, ग्लूकोज आना हो गया बंद, टूट गया प्लेसेंटा और कट गया कोड। और कटने के बाद किसी को कुछ नहीं मिलता, जिसका कट गया ना उसका कट गया, कटने के बाद किसी को कुछ नहीं मिलता, तो कोड कट जाएगा तो ग्लूकोज नहीं मिलेगा, और ग्लूकोज नहीं मिलेगा इसका मतलब है इसका मतलब है कि ग्लूकोज हो गया कम और इंसुलिन हो गया ज्यादा, तो बच्चे में हाइपोग्लाइसेमिया होता है, हाइपो हाइपरग्लाइसेमिया नहीं होता है। तो मतलब ये वाला तो पूर्ण रूप से गलत है। अब जिसमें ए है उस ऑप्शन को तो काट ही दो, तो ए कट गया और सी कट गया। अब बात करते हैं बाकियों की। हाइपोकैल्सीमिया होता है, बिल्कुल होता है। क्या होता है कि जब बच्चे के अंदर ग्लूकोज ज्यादा हो और जब बच्चे के अंदर इंसुलिन ज्यादा हो, मतलब बच्चे के अंदर ग्लूकोज ज्यादा और इंसुलिन ज्यादा हो, इंसुलिन और ग्लूकोज के ज्यादा होने की वजह से, इंसुलिन और ग्लूकोज के ज्यादा होने की वजह से इसका एडवर्स इफेक्ट पड़ता है पैराथायरॉयड ग्लैंड पर। पैराथायरॉयड ग्लैंड पर असर असर पड़ता है तो पैराथायरॉयड हार्मोन कम हो जाता है। पैराथायरॉयड हार्मोन कम होने से ब्लड में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है। तो यह कथन एकदम सत्य है कि इसमें हाइपोकैल्सीमिया पाया जाएगा। बात करते हैं सर न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट पाया जाएगा, बिल्कुल पाया जाएगा, क्योंकि ये कंजेनाइटल एनोमलीज है और डायबिटिक मां के बच्चे में कंजेनाइटल एनोमलीज पाई जाती हैं। क्वेश्चन ये है सर कि कंजेनाइटल एनोमलीज अगर पाई जा रही हैं तो एक बार थोड़ा सा निगाह डाल देते कौन कौन सी पाई जा रही हैं। बहुत सी पाई जा रही हैं, नाम गिनाओ। अब तू पूछ ही रहा है तो बेटा गिनता जा। इसमें सबसे पहले पाई जाती है कंजेनाइटल हार्ट डिजीज। क्या पाई जाती है? Congenital heart disease most commonly पाई जाती है। नाम गिनाइए कौन कौन सी होती हैं। मैंने कहा एएसडी होती है, और बताइए मैंने कहा वीएसडी भी उसके अंदर होता है, और बताइए ट्रांसपोजिशन ऑफ ग्रेट आर्टरी भी इसके अंदर होता है, और बताइए ट्रंकस आर्टरियोसस भी होता है इसके अंदर। समझ में आ रहा है? ट्रंकस आर्टरियोसस भी इसके अंदर होता है, और बताइए कोआर्क्टेशन ऑफ एओर्टा भी इसके अंदर होता है। ये सारी क्या है? ये सारी कंजेनाइटल हार्ट डिजीज है। क्वेश्चन चेंज, मोस्ट कॉमन कौन सी होती है? ये रियली मोस्ट कॉमन आंसर है बच्चे, वीएसडी मोस्ट कॉमन होती है। इसके अलावा एडिशनल और कौन कौन सी कंजेनाइटल डिफेक्ट हैं जो पाई जाते हैं? एडिशनल में इसके अंदर पाया जाता है न्यूरल ट्यूब डिफेक्ट। क्या पाया जाता है? Neural tube defect. और क्या पाया जाएगा? हाइड्रोनेफ्रोसिस। क्या पाया जाएगा? हाइड्रोनेफ्रोसिस पाया जाएगा। और क्या पाया जाएगा? रीनल एजेनेसिस पाया जाएगा। लिख ले बेटा, बुरे वक्त में काम आएंगे। क्या पाया जाएगा? रीनल एजेनेसिस पाया जाएगा। समझ में आ रहा है बच्चे? बहुत सारी चीजें पाई जाती हैं इसके अंदर। और इसके अंदर एक बहुत इंपॉर्टेंट है स्मॉल लेफ्ट कॉलोन सिंड्रोम, इसमें पाया जाता है स्मॉल लेफ्ट कॉलोन सिंड्रोम कहते हैं। लेफ्ट साइड की कॉलोन छोटी होती है, स्मॉल लेफ्ट कॉलोन सिंड्रोम पाया जाता है। ये सारे उस बच्चे में पाए जाते हैं जिसकी माताजी को डायबिटीज है, जिसकी मां जरूरत से ज्यादा मीठी है, जिसकी मां जरूरत से ज्यादा मीठी है उस बच्चे को बीमारी होना तय है। इतना मिठास भी जरूरी नहीं जितना माताजी लेके घूम रही हैं। टीजीए मोस्ट कॉमन नहीं होता, इसको सही कर ले। डीजी एम्स लवर बेटा, एम्स लवर बनोगे पर सही पढ़ने से बनोगे, और भगवान करे तेरा सिलेक्शन हो जाए, पर कंसेप्ट सही रखो। टीजीए बिल्कुल बाहियत आंसर है, आंसर है वीएसडी।
वेंट्रिकुलर सेप्टल डिफेक्ट सबसे कॉमनली पाया जाता है। आपने कहा चलो ये भी याद रहेगा। और बताओ क्या पाया जाता है? कॉडल रिग्रेशन पाया जाता है। क्या पाया जाता है? कॉडल रिग्रेशन पाया जाता है। इसे क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं सेक्रल अजेनेसिस। क्या कहते हैं? सेक्रल अजेनेसिस। ये दोनों, ये क्या है? ये एक ही है। ये मोस्ट कॉमन तो नहीं है, मोस्ट स्पेसिफिक कंजेनाइटल एनोमलीज है। मोस्ट कॉमन पूछे तो वीएसडी होता है। समझ में आ रहा है बच्चे? आगे चलें बेटा। ममता सर प्लीज मेरे क्वेश्चन का, बेटा ममता क्लास पूरी देख ले, पूरी क्लास के बाद तेरे क्वेश्चन का आंसर तुझे मिल जाएगा। मैं एचआईवी के क्वेश्चन लेके आया हूँ, ठीक है, पर अभी सब्र कर, एचआईवी क्वेश्चन आने थे मैं बताऊंगा ब्रेस्ट फीडिंग कराएगा नहीं कराएगा, कराएगा तो किन परिस्थितियों में कराएगा। और जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा, शेयर नहीं करा, सब्सक्राइब नहीं करा, पाप होने से बचो। क्लास भाई की लाइक करो, चैनल को सब्सक्राइब करो, सही समय पे सही सिलेक्शन करो, नहीं तो बेटा क्या होता है, बुरा वक्त ये सिखाता है कि अच्छा वक्त किसके साथ बिताना है। बुरा वक्त ये सिखाता है कि अच्छा वक्त किसके साथ बिताना है। जब बच्चों के NORCET में सिलेक्शन नहीं हुए ना, तो उन्हें समझ में आ गया कि उन्हें कहाँ टाइम स्पेंड करना चाहिए था, कौन से चैनल पे टाइम स्पेंड करना चाहिए था, किससे पढ़ना चाहिए था और क्या पढ़ना चाहिए था। तो ये बात एकदम सही कही है किसी कवि ने, मेरे जैसे किसी कवि ने, कि बुरा वक्त ये बताता है कि सही वक्त बिताना किसके साथ है। तो बेटा सही वक्त बिताओ सही इंसान के साथ, सही रास्ते पे चलोगे, सही सिलेक्शन हो जाएगा, ठीक है। तो याद रहेगा तो ठीक। अब आपने कहा सर बताइए तो क्या पाया जाता है, ये भी पाया जाता है, तो ये भी कथन सत्य हो गया। मैक्रोसोमिया तो पाया ही जाता है, मैं चिल्ला चिल्ला के बोल चुका हूं। एलजीए, ये तीनों तो पाए जाते हैं। इंट्रा यूटेराइन ग्रोथ रिटार्डेशन, नहीं नहीं रेस्ट्रिक्शन नहीं होता। तुम क्या कह रहे हो बच्चा इन्ना सा होगा, बच्चा एकदम हाथी टाइप होगा। तुम कह रहे हो ग्रोथ कम होगी, तुम कह रहे हो ग्रोथ कम होगी, ऐसा नहीं है। पढ़ ले तो मणिकांत उदोसी एक शायरी सुनाओ, समझ आ रहा है बच्चे? तो ग्रोथ रेस्ट्रिक्शन नहीं होता है। ग्रोथ कैसे कम हो जाएगी? मैक्रोसोमिया होने वाले बच्चे की ग्रोथ कम होगी? अरे ये इसकी तो नॉर्मल से भी ज़्यादा होगी, तो ये भी गलत। तो आंसर है बी, सी और डी, और इसलिए आंसर गया डी। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ रही होगी बच्चे। तो आंसर गया बी सी डी, और बी सी डी में ए गलत हो गया और ई गलत हो गया। क्या आपको मेरी बात समझ में आई बच्चे? बिल्कुल आ रही होगी। आई होप आपको इतने बच्चों के मैसेज आए, पता है मेरे पास इंस्टाग्राम पे, कहते हैं सर हमको लेट पता चला आपकी क्लास के बारे में, हमारा एग्जाम हो गया था, हमें पॉइंट सात नंबर से मैं रह गई, पॉइंट पाँच नंबर से मैं रह गया, हमें लेट बताया हमारे साथियों ने कि जीनोमिक नाम की कोई कोचिंग है जो पढ़ाते हैं। देखो किस्मत से ज़्यादा कभी किसी को कुछ नहीं मिलता। तो मैं पहले पता चल जाता तो गारंटी थी कि अगर पॉइंट पाँच से रहे हो तो तुम्हारी रैंक टॉप टेन में आ जाती। अगर आप पहले पढ़ ली होते, जब बिना जीनोमिक के करीब पॉइंट पाँच से रहे हो तो जीनोमिक की क्लास को देख लेते तो तुम हंड्रेड हंड्रेड तो आ ही जाते सौ परसेंट।
तो बेटा कोई बात नहीं, पर कभी निराश नहीं होना है। सफलता हमेशा मिलती है, बस सफल होने का प्रयास निरंतर और जारी रहना चाहिए। अब मैं फालतू के मोटिवेशन मुझे नहीं देने आते कि सर लाइफ में कुछ बड़ा करना है तो ये काम करो, लाइफ में कुछ बड़ा करना है तो वो काम करो, उसकी खोपड़ी में छेद कर दो, उसकी खोपड़ी में वो कर दो, तब लाइफ में कुछ बड़ा कर पाओगे, लाइफ में कुछ बड़ा करना है। अरे लाइफ में सबको कुछ ना कुछ बड़ा करना है, किसी को कुछ बड़ा करना है, किसी को कुछ बड़ा करना है। ये काहे का मोटिवेशन है, कुछ बड़ा करना है, कुछ छोटा करना है? क्यों कोई बड़ा छोटा करना चाहेगा? रोजी रोटी की व्यवस्था कर दो, नौकरी दिलवा दो, आप तो बड़ा छोटा बाढ़ में आने दो। किसी को बड़ा छोटा नहीं करना, जिन्हें करना है वो अपना बड़ा छोटा कर ही रहे हैं, धीरे धीरे कुछ बड़ा कर रहे हैं, कुछ छोटा कर रहे हैं। और लाइफ में सबको कुछ ना कुछ बड़ा करना ही है, किसी को कुछ बड़ा करना है और किसी को कुछ बड़ा करना है, ये फैक्ट है, ठीक है। चले अगला, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। चलो फटाफट क्वेश्चन को पढ़ो। अरे इतना मोटिवेशन दे देते हैं कई लोग तो यार के भाल के बैल क्या कहते हैं, फेंक भाला कहाँ तक जाए। अरे मत फेंक देना कहीं, किसी में घुस घुस गया तो दिक्कत हो जाएगी। भाला भाला वैसे ही बहुत बहुत नुकीला है, इतना तेज भाला चला दो कहीं गुस्से <laughs> चला गया तो नौकरी मिली नहीं मिली, कहीं जेल में चले जाओगे तेज भाला फेंक के। कि फेंक भाला कहाँ तक जाए। अरे पढ़ लो, इतना ओवर मोटिवेशन से लेटरिन जाम कर रखी तुम लोगों ने यार। दे मोटिवेशन, दे मोटिवेशन, खाते मोटिवेशन हो, निकालते भी मोटिवेशन हो, सुबह मोटिवेशन, शाम को मोटिवेशन, रात में मोटिवेशन। इतना खाओगे तो सुबह कब्ज हो जाएगी, निकलेगा भी मोटिवेशन, फिर पूरी नालियां जाम हो जाएंगी मोटिवेशन से। कि क्या हुआ कि मोटिवेशन किया है सुबह सुबह इसने और नाली जाम हो गई। अरे मोट पढ़ने से सिलेक्शन होता है भाई, कंटेंट से सिलेक्शन होता है, मोटिवेशन से नहीं होता है। एक क्लास तो आप भी देखते हो बेटा, मैं देखता नहीं, मेरे पास तो क्लिप आती हैं, मेरे पास तो मेरे चाहने वाले क्लिप भेजते हैं, उन क्लिप को मैं देखता हूँ, तब मैं हंसता हूँ फिर।
बताओ फटाफट फटाफट, चलो बेटा फटाफट। Which of the following answer करो, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। एच आई वी आ जाओ फटाफट। अरे भाई विजय ले, तू ले जा, घड़ी ले जा मेरी, सब ले जाओ। कोई घड़ी ले रहा है, कोई पैंट ले रहा है, कोई शर्ट ले रहा है, और मत कुछ ले जाना। आंसर सी, तो सी तो गलत है भैया, सी तो गलत है, फटाफट बताओ आंसर सी वालों का आंसर तो गलत हो गया, सी गलत है। आगे बताओ। महिमा डी, <laughs> भाले वाली क्लास देख के दो साल खराब कर दिए सर, आपकी क्लास बाद में पता चला, काश पहले पता चल जाता। कोई बात नहीं बेटा, भाला ही फेंकते रहो, कोई बात नहीं, आप तो सही जगह पढ़ते रहो, मेहनत करो। आपका दिमाग दे दो, अरे दिमाग दे दो, सही है। अब बस एक चीज छोड़ी आपने, सवा सब तो ले ही लिया। ए, ए माता रानी हैप्पी गर्ल, तेरे को अच्छा लग रहा है तो पढ़ ले, नहीं तो चले ही जा, ठीक है माता रानी। ये कोरी एथिक्स मत दिखाओ, ये कोर एथिक्स होते हैं ना, ये मत करो, किसी का बुरा मत बोलो, किसी का अच्छा मत बोलो। ज्ञान मेरे पास ही बहुत है, इतने की जरूरत है क्या मन्ना ज्ञान की भाया। ए माता रानी, ठीक है, अच्छा लग रहा है सुनने, नहीं तो रास्ता देखो बेटा है। Which of the following in the indication of start ART in children as per, बताओ कौन सा है ART at the as per WHO। आप बात समझिए मैं जो कह रहा हूँ, सी डी फोर काउंट ये डिसाइड करती है कि सी ए आर टी स्टार्ट होनी है कि नहीं होनी है। तो ए आर टी का स्टार्टिंग पॉइंट कौन बताता है? आंसर है C D four count. A R T दोनों को देते हैं, माँ को भी देते हैं और चाइल्ड को भी देते हैं। चाइल्ड मतलब कि बच्चे को देते हैं, हाँ या ना? बच्चा मतलब बेबी, और बेबी समझ रहे हो ना कौन सा वाला? हाँ, तो रियल बेबी को बात कर रहे हैं बच्चे। हाँ।
चलें आगे, चलो अब बात याद रखना कि मदर को एआरटी तब देते हैं, मदर होती है एक बार होती है non eligible for ART, non eligible for ART, और वो कब होगी? When C D four count is more than 200 पर एम एम क्यूब। और माता जी एलिजिबल कब होंगी फॉर एआरटी? एलिजिबल होती हैं कि when C D four count याद रखना लेस देन 200 पर एम एम क्यूब। तो माता जी के लिए तो सी डी फोर काउंट पे डिसाइड करती है कि एआरटी दी जाएगी या एआरटी नहीं दी जाएगी। सेंटेंस को बहुत ध्यान सुनना, सेंटेंस को बहुत ध्यान सुनना। एआरटी देनी है या नहीं देनी माँ को, ये बात माँ की सी डी फोर काउंट पे डिपेंड करती है कि माँ एलिजिबल है या एलिजिबल नहीं है, माँ एलिजिबल है या एलिजिबल नहीं है। इसका मतलब है सी डी फोर काउंट पे डिसाइड करेगा माँ का। पर अगर जो बेबी है, जो बेबी है उसकी अगर मुझे एआरटी देनी है तो ART does not depend, star बना के लिख लो, ART for baby does not depend on C D four count, on C D four count पे डिपेंड नहीं करता, ये बात ध्यान में रखिएगा। मां को एआरटी देनी है कि नहीं देनी है, मां को एआरटी देनी है कि नहीं देनी, ये सीआर, ये सी डी फोर काउंट पे डिपेंड करता है। पर, पर बच्चे को एआरटी देनी है कि नहीं देनी, ये सी डी फोर काउंट पे डिपेंड नहीं करता। उसकी सी डी फोर काउंट कितनी भी हो, अगर वो बच्चा एचआईवी पॉजिटिव मां से पैदा हुआ है तो उसको एआरटी दी जाएगी, 100% दी जाएगी, याद रखिएगा। क्या इतनी सी बात समझ आई बच्चे? तो बेटा याद रखिएगा, मैं जो क्वेश्चन बता रहा हूं, अगर वो मां एचआईवी पॉजिटिव मदर है और एचआईवी पॉजिटिव मदर है तो उससे जो बेबी होगा, इससे जो बेबी होगा वो एआरटी लेगा ही लेगा। अब बात है सर कैसे लेगा, मिनिमम कितना लेता है, तो मिनिमम 6 वीक लेगा। और अगर पूछे कि मां को एआरटी 24 वीक से कम दी है, ये मेरी बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, भूलना मत जो कह रहा हूं कृपया करके, एक एक लाइन में से क्वेश्चन बन रहा है एग्जाम का। अगर वो कहे कि मां एचआईवी पॉजिटिव थी, बेटा जो उसका बच्चा पैदा हुआ है उसको एआरटी देंगे, बिल्कुल एआरटी देंगे, चाहे उसका सी डी फोर काउंट कितना भी हो, चाहे उसका सी डी फोर काउंट कितना भी हो। ठीक है बच्चे, ART full form anti retroviral therapy, anti retroviral therapy. आपने कहा मिनिमम कितना देते हैं, 6 वीक। अगर आपने सुना, ध्यान सुनना जो कह रहा हूं, इफ स्टार बना के लिख लो, if mother, If mother has taken, if mother has taken ART for less than 24 weeks, अगर मां को प्रेगनेंसी के दौरान 24 वीक से कम एआरटी दी गई है तो याद रखना उसके बेबी को जो एआरटी देनी है वो दी जाएगी 12 वीक की। क्वेश्चन अलग है, आंसर भी अलग है। अगर पूछा जाए कुछ नहीं कह रहा तो एआरटी कम से कम कितनी देनी है, 6 वीक की देनी है। पर अगर वो टर्म डाल दे कि मां को एआरटी 24 वीक से कम दी गई है तो बताओ उसके होने वाले बच्चे को कितने वीक चलेगी एआरटी? आंसर है उस केस में 12 वीक चलेगी, उस केस में 12 वीक चलेगी, याद रखना। ठीक है बच्चे, याद रहेगा। आपने कहा दोबारा बताओ, इन that situation के अगर वो कुछ ना कहे तो 6 वीक चलेगी बच्चों को एआरटी, या सी डी फोर काउंट कितनी भी हो। पर अगर मां को टोटल एआरटी 24 वीक से कम चली है तो इसका मतलब ये हुआ, डब्ल्यूबीसी में सी डी फोर सेल में डिफरेंस क्या होता है, सी डी फोर सेल डब्ल्यूबीसी की लिम्फोसाइट सेल ही होती है, टी लिम्फोसाइट, समझ में आया बच्चे, उसी का टाइप होता है, तो अलग से नहीं होता, डब्ल्यूबीसी के अंदर ही होती है सी डी फोर काउंट। समझ आ रहा है बच्चे जो मैं कह रहा हूँ? सो इन that situation आपने कहा ठीक है, ये मुझे याद रहेगा। आपने कहा अगर कब, जब माँ को टोटल 24 वीक से कम दी गई है। क्वेश्चन है कि सर बच्चे को कौन सा ड्रग देते हैं, एआरटी का ड्रग कौन सा देते हैं, एआरटी के लिए कौन सा ड्रग देते हैं? आंसर है नेवीरापिन। क्या देते हैं? नेवीरापिन देते हैं। नेवीरापिन फर्स्ट प्रायोरिटी है, और नेवीरापिन ऑप्शन में ना हो तो बच्चे के लिए आंसर जाएगा जीडोवुडिन, ए जेड टी, ये होती है जीडोवुडिन, ये मेरी सेकंड प्रायोरिटी है। तो बेटा फर्स्ट प्रायोरिटी क्या जाएगा? नेवीरापिन, और सेकंड प्रायोरिटी क्या जाएगा? आंसर है जीडोवुडिन। तो नेवीरापिन को कहते हैं एनवीपी और जीडोवुडिन को कहते हैं ए जेड टी, जीडोवुडिन, जीडोवुडिन। तो जीडोवुडिन देते हैं बच्चे को, और फर्स्ट प्रायोरिटी क्या होती है? नेवीरापिन दिया जाएगा, याद रखेगा बच्चे। तो nevirapine is the first priority. क्या इतना सा बात। अब आपने कहा सर कितना देते हैं, तो बेटा डोज जो है वो बच्चे के बर्थ वेट पे डिपेंड करता है। तो बर्थ वेट एक तरफ है, नेवीरापिन एक तरफ है और जीडोवुडिन एक तरफ है। कॉपी में फटाफट लिख लीजिए। अगर बच्चा 2 केजी से कम का पैदा हुआ है, अगर बच्चा 2 केजी से कम का पैदा हुआ है तो आप इसे कितना दोगे? आंसर हम इसे देंगे 2 एम जी, और अगर जीडोवुडिन देनी पड़ गई तो वो देंगे 5 एम जी। ठीक है बच्चे, अगर बच्चा 2 से लेके 2.5 केजी के बीच में पैदा हुआ है तो इसे हम देंगे 10 एम जी और इसे देंगे हम 10 एम जी।
जीडोवुडिन देनी पड़े। तो अगर बच्चा ढाई केजी से ज़्यादा का पैदा हुआ है तो ये दिया जाएगा पंद्रह एम जी और ये भी कितना देना पड़ेगा पंद्रह एम जी। अंतर सिर्फ तभी है जब बच्चा दो केजी से कम का है। अगर ये डोज एम जी में ना दे रखा हो तो बच्चे याद रखिएगा एक एम एल के अंदर टेन एम जी होते हैं, तो ये डेटा ऐसा कुछ हो जाएगा। आपने कहा अगर एम एल में दे रखा हो zero point two, zero point five, one M L, one M L, one point five M L, one point five M L, देख लेना एम एल में दे रखा है या एम जी में दे रखा है। कॉपी में लिख लीजिएगा तो फायदा हो जाएगा, एग्जाम में फायदा हो जाएगा, हर जगह फायदा है, फायदा ही फायदा है, बस पढ़ने से फायदा है। क्या आपको इतनी सी बात समझ आई बच्चे? बिल्कुल, I hope ये इतना सा क्वेश्चन क्लियर हुआ होगा आपको। तो इसका आंसर क्या जाएगा, इतना सारा पढ़ाने का फायदा, आंसर है एनी चाइल्ड विद एचआईवी। कोई सा बच्चा हो इसको एचआईवी पॉजिटिव है, कोई फर्क नहीं पड़ता सी डी फोर काउंट कितनी है, उसको हम एआरटी देंगे ही देंगे। एआरटी देने के लिए माँ पे माँ का सी डी फोर काउंट देखना जरूरी है, बच्चे को एआरटी देने के लिए सी डी फोर काउंट की जरूरत नहीं पड़ेगी। बोलो आज के आनंद की जय। हाँ तो बेटा मैं डॉक्टर साहब बोलता हूँ तो कोई बात नहीं, डॉक्टर तो तुम्हें बढ़ा के दे रहे हैं, ठीक है बच्चे। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को देखें और आंसर करें। Each and every student give the right answer, फटाफट फटाफट सारे बच्चे, कोई बच्चा आंसर करे बिना नहीं रहेगा। बेटा क्लास हमेशा नौ बजे स्टार्ट होती है, ठीक है बेटा लोकेश। <laughs> सर प्लीज एक बात बताना, सच बताना, एनएचएम का पेपर बनाने में आपका हाथ था ना? <laughs> पढ़ ले बेटा, पढ़ ले मनीषा, पढ़ाई कर फटाफट। हर बच्चे को आंसर करना है, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा। Each and every student get the right answer immediately. आन दो जल्दी फटाफट।
Which of the following not the feature of breast feeding jaundice. सबसे पहली बात करते हैं कि ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस का निम्न में से फीचर कौन सा नहीं है। बेटा आपको अच्छे से पता है कि ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस के बारे में क्या बात कर रहे हैं। ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस वो होता है, को दो जॉन्डिस होते हैं, मैं दोनों में क्लियर कर देता हूँ। एक होता है ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस और एक होता है ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस। दोनों जॉन्डिस होते हैं, एक होता है ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस, दूध दूध ना पिलाओ तो जॉन्डिस और दूध पिला दो तो जॉन्डिस, ये दो होते हैं, ठीक है। अब आपसे पूछा जाए सर ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस क्यों होता है, तो आंसर है inadequate breast inadequate inadequate breast feeding. अगर आप ब्रेस्ट फीडिंग अच्छे से ना कराओ तो बच्चे को जो जॉन्डिस होगा उसे कहते हैं breast feeding jaundice. Breast milk jaundice किसे कहते हैं कि जब आपने क्या किया, ब्रेस्ट मिल्क की वजह से क्या हो गया, breast milk cause of, breast milk cause of jaundice. Jaundice का कॉज क्या बन गया, ब्रेस्ट मिल्क। आपने कहा डन। सर इन दोनों में से जल्दी कौन सा होता है, ये होता है अर्ली ऑनसेट। इन दोनों में से जल्दी कौन सा होगा, वो होता है ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस जल्दी होता है compare to breast milk jaundice, और इसका होता है लेट ऑनसेट। आपसे पूछा जाए ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस में से और ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस में से कौन सा जॉन्डिस पहले होगा, तो आंसर है बच्चे ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस पहला होता है। आपने कहा सर ये कब होता है, ये होता है फर्स्ट वीक, ये ज्यादातर होता है फर्स्ट वीक में। फर्स्ट वीक में मतलब सर कब से कब होगा, यूजुअली ये होता है 24 से लेके 72 घंटे एक्यूरेट टाइम। वैसे फर्स्ट वीक होता है 5 से 7 दिन, पर कोई एक कोई घंटे में आंसर पूछे तो 24 से 72 घंटे के अंदर होता है। आपने कहा क्यों हुआ, due to lack intake of the fluid. Fluid intake कम होने की वजह से पानी यूरिन कम निकलेगा, स्टूल कम निकलेगा, तो बिलिरुबिन क्लियरेंस नहीं होगा। इसलिए आप क्या चाहते हो, अगर किसी को ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस हो तो आप चाहो तो ये कोशिश करो कि उसको बच्चे को ज़्यादा दूध पिलाया जाए। बच्चा जितना ज़्यादा दूध पिएगा उसका बिलिरुबिन उतना जल्दी क्लियर होगा, उसका यूरिन ज़्यादा आएगा, बिलिरुबिन क्लियर होगा, स्टूल ज़्यादा निकलेगा, बिलिरुबिन क्लियर होगा, उसके लिवर को एटीपी में, उसके लिवर को एनर्जी मिलेगी, वो ज़्यादा काम करेगा, वो लिवर ज़्यादा काम करेगा, इसका मतलब ये हुआ कि उसका कॉन्जुगेशन भी ज़्यादा होगा, तो अनकॉन्जुगेट बिलिरुबिन किसमें बदल जाएगा, कॉन्जुगेट में, और बॉडी से निकाल दिया जाएगा। तो इसका तो एक ही इलाज है, ब्रेस्ट फीडिंग अच्छे से करवाओ, बढ़िया से करवाओ, कमी चल रही है तो तेज करवाओ। अब आपने कहा कौन सा कथन गलत है, not a feature की बात कर रहा है। अब आप आंसर ढूंढ लोगे, अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन सीन, बिल्कुल अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन होता ही है, तभी तो जॉन्डिस कह रहा हूं, तो ये कथन तो एकदम से सही है, ये कथन तो एकदम से सही है। समझ में आया? आपने कहा it focus in the first week of life, बिल्कुल फर्स्ट वीक ऑफ लाइफ में होता है, ये कथन भी एकदम सही है। It is seen in the breast in infant due to decrease milk intake, बिल्कुल दूध ढंग से नहीं पिया, इनएडिक्वेट ब्रेस्ट फीडिंग हुई तो बात गलत है। ट्रीटमेंट विदहोल्ड, विदहोल्ड नहीं करना है, देना है बच्चे।
विदहोल्ड नहीं करना है, दूध पिलाना है। ये कथन एकदम गलत है। इसका मतलब ये सारे ऑप्शन सही थे और जो गलत ऑप्शन है वो था डी, तो आंसर जाएगा डी। बोलो आज के आनंद कीजिए। जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा फटाफट क्लास को लाइक जरूर कर देगा। सर थोड़ा सा उसके बारे में बता देते, किसके बारे में? ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस के बारे में बता देते, एक बार थोड़ा सा आइडिया मिल जाता। आजा, तूने बड़ी दिल के फटने वाली बात की, आजा ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस के बारे में थोड़ा सा प्रकाश डालिए। तो अभी प्रकाश डाल देते हैं। ये रही एक टॉर्च और ये रहे इसमें बटन और ये मैं डाल रहा हूं प्रकाश। तो आओ ब्रेस्ट <laughs> मिल्क पर प्रकाश डालते हैं। तो ब्रेस्ट मिल्क पर क्या प्रकाश डालते हैं वो सुनिए आप। इसका लेट ऑनसेट होता है, मैंने कहा मान लिया सर। आपने कहा कब होता है? मैंने कहा ये होता है आफ्टर सेवन डेज, सात दिन के बाद होता है। कौन सा आंसर है? Breast milk jaundice. तो ब्रेस्ट सात दिन के अंदर कौन सा होता है? आंसर है सात दिन के अंदर होता है ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस। और ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस कब होता है? सात दिन के बाद होता है। क्या इतनी सी बात समझ में आई? मैंने कहा ठीक है। तो सर ये मैक्सिमम कब हो जाता है? आपने कहा इसका मैक्सिमम लेवल कब हो जाएगा अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का? तो मैक्सिमम <laughs> लेवल कब हो जाएगा अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन का? आंसर है सेकंड से थर्ड वीक में। सेकंड से थर्ड वीक में ब्रेस्ट, ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस में जो बिलिरुबिन का लेवल है वो मैक्सिमम हो जाता है कब? दूसरे से तीसरे वीक में। प्रकाश गुजर आ रहे हैं तो प्रकाश भी है <laughs> समझ में आया? मैंने कहा प्रकाश डालो, प्रकाश में मत डालो, टेंशन मत ले दो। <laughs> ठीक है बच्चे। तो ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस सात दिन के बाद ज्यादातर होता है। मैक्सिमम लेवल कब पहुंचेगा अनकॉन्जुगेट बिलिरुबिन का? आंसर है सेकंड से थर्ड वीक में पहुंचेगा। क्या आपको इतनी सी बात समझ में आई बच्चे? अब आपने कहा ठीक है सर, एक बात बताओ, ये जो ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस है इसमें क्या, इस ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस है हुआ क्यों? तीन रीजन है जिसके होने के पीछे तीन रीजन होते हैं मेनली। आपने कहा कौन कौन से हैं तीन रीजन? योगेश बेटा कोई बात नहीं, गॉड ब्लेस यू। आपने कहा सर ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस कैसे हो सकता है, इसके कॉज क्या है? तो ब्रेस्ट मिल्क रीजन जॉन्डिस होने के पीछे तीन कॉज है। आपने कहा नाम बताओ। एक है बीटा ग्लूकोरोनिडेज, बीटा ग्लूकोरोनिडेज। आपने कहा और कौन सा है? अगला है फैटी एसिड। माँ के दूध में क्या पाए जाते हैं? Fatty acid. और एक है प्रेग्नानेडॉल, प्रेग्नानेडायोल। ये तीन के वजह से, तीन की वजह से माँ के दूध पीने की वजह से जॉन्डिस होता है। आपने कहा इन तीनों में से एक चुनना हो तो क्या चुनोगे? ये बेहतरीन सवाल। इन तीनों में से एक चुनना है तो आंसर जाएगा beta glucuronidase is more accurate answer.
राहुल रॉय, पीडिया कितने क्वेश्चन नहीं आते हैं, पीडिया नहीं पढ़ा रहा शुतुरमुर्ग, मैं नर्सिंग पढ़ा रहा हूँ, तुझे क्या लग रहा है पीडिया पढ़ा रहा हूँ मैं? राहुल रॉय जैसा नाम वैसा फ्लॉप हीरो। तो इनमें से एक चुनना हो तो क्या चुनोगे बच्चे? आंसर है बीटा ग्लूकोरोनिडेज, the accurate answer. तो एक आंसर जाएगा बीटा ग्लूकोरोनिडेज और बाकी तीनों इसके आंसर होते हैं, प्रेग्नानिडोल भी होता है, फैटी एसिड भी होता है और बीटा ग्लूकोरोनिडेज भी होता है। ठीक है बच्चे, so in that situation breast milk jaundice होने के पीछे मैंने ये बता दिए। ठीक है बच्चे, आगे चलें अगला क्वेश्चन। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, बहुत ही बेहतरीन क्वेश्चन है, फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए। कनिका मलासी, गॉड ब्लेस यू बच्चे। चतुर्मुर्ग <laughs> ये सही नाम बोला, चतुर्मुर्ग का चतुर्मुर्ग कौन है ये? महेंद्र। मतलब बच्चे कितने क्रिएटिव हैं वे। ए सुंदर सेवाल पढ़ ले भाई तू, गुड इवनिंग है ना। बड़ा बढ़िया question. What is the most common cause of haemolytic disease in the newborn? Newborn में हीमोलाइटिक डिजीज का मोस्ट कॉमन कॉज बताइए, फटाफट आंसर दीजिए। बहुत बेहतरीन आंसर आ रहे हैं, ये हुई ना बात, वेरी नाइस। न्यूबॉर्न बच्चा है, न्यू न्यूबॉर्न बच्चा है, न्यूबॉर्न बच्चे में ये कह रहा है हीमोलाइटिक यानी आरबीसी के ब्रेकडाउन, आरबीसी का ब्रेकडाउन होने के पीछे मोस्ट कॉमन रीजन क्या पूछ रहा है, मोस्ट कॉमन कॉज पूछ रहा है, जल्दी बता बेटा फटाफट। B B A C C answer है। आर एच इनकम्पेबिलिटी, आपने कहा सर आपने लिखा रखा है आर एच इनकम्पेबिलिटी होता है। एक बात सुन, इसमें कहीं भी लिख रहा है कि ये सेकंड बेबी है? इसमें ऐसा कहीं लिखा है कि सेकंड बेबी है? कहीं नहीं लिख रहा ना, सेकंड बेबी नहीं लिखा, खाली क्या लिखा है, न्यूबॉर्न लिखा है। अगर तू आर एच इनकम्पेबिलिटी बता रहा है तो आर एच इनकम्पेबिलिटी में प्रभावित होने वाला तो पहला बच्चा होता है ज़्यादातर, पर इसमें फर्स्ट बेबी तो सेफ होता है। यूजुअली फर्स्ट बेबी क्या होता है, सेफ होता है। तो अगर हीमोलाइटिक प्रॉब्लम भी है तो पहले बच्चे को तो होगी नहीं, तो इसमें पहला बच्चा कहाँ लिखा है तो दूसरा कहाँ लिखा है? जब कुछ नहीं लिख रहा तो मैं तो पहला ही मानूंगा ना, मैं क्यों मानूंगा दूसरा है? दूसरा तो बोलेगा सेकंड बेबी है, तो इसका मतलब आर एच इनकम्पेबिलिटी तो घन घोर गलत हो जाएगा, बिल्कुल गलत है। समझ में आ रहा है बच्चे? आर एच इनकम्पेबिलिटी इसलिए नहीं कि उसने कहीं भी सेकंड बेबी का जिक्र नहीं कर रखा, वो खा रहा कह रहा है एक बच्चा है, न्यूबॉर्न बच्चा है, उसके बारे में बात करनी है, न्यूबॉर्न के बारे में बात हो रही है।
क्या आपको इतनी सी बात मेरी समझ में आई? तो न्यूबॉर्न के बारे में बात हो रही तो मैंने कहा अच्छी बात है। तो इसका मतलब और बताओ, haemolytic disease due to infection, infection की वजह से आरबीसी का टूटना मोस्ट कॉमन कॉज नहीं होता है, सबको इन्फेक्शन नहीं हो सकता। आपने कहा सर बताइए क्या हो सकता है? ABO incompatibility is the right answer. आपने कहा साबित करो, मैंने कहा सपोज करो, साबित करना क्या है, माता जी हैं, मैंने कहा माता जी सबकी होती हैं, माता जी का ब्लड ग्रुप क्या है? मैंने कहा माता जी का ब्लड ग्रुप ओ है, मैंने कहा ठीक है ओ है तो मतलब मैं बता रहा हूँ। और फीटस का ब्लड ग्रुप क्या है? मैंने कहा फीटस का कुछ भी हो सकता है, मान लो ए है, अरे बी है कि ए बी है, कुछ भी हो सकता है। बोले ऐसा कैसे हो सकता है कि जब माँ का ओ है तो फीटस का ए कैसे हो सकता है? बाप भी तो कोई चीज़ है दुनिया में, बाप को नहीं समझ रहे तुम कुछ भी। माँ ने ये बच्चा इंटरनेट से डाउनलोड नहीं करा, बट बाप का बराबर का कंट्रीब्यूशन है इस बच्चे को पैदा करने में। तो अगर बाप का ब्लड ग्रुप चला गया तो जा सकता है ना, बाप अगर ए है तो बच्चा ए हो सकता है, बाप अगर बी है तो बच्चा बी हो सकता है, बाप अगर ए बी है तो बच्चा ए बी हो सकता है। तो माँ ही सबको डिसाइड थोड़ी करेगी। माना माँ का ओ है और बच्चे का बाप अगर कोई ब्लड ग्रुप वाला है तो उसमें ज्यादा चांस है कि बच्चे को वो ब्लड ग्रुप मिलेगा जो बाप वाला है। समझ में आ रहा है क्या? आपने कहा ठीक है, इससे क्या होगा? मैंने कहा अब बताता हूँ। अगर माँ का ब्लड ग्रुप क्या है ओ, मैंने कहा हाँ, तो अगर माँ का ब्लड ग्रुप ओ है तो उसके पास एंटीबॉडी है क्या? ओ के पास एंटीबॉडी होती है? फटाफट बताओ, क्या माँ के पास एंटीबॉडी होती है? बिल्कुल होती है। सुरेंद्र कुमार सर आपकी क्लास देखकर बहुत अच्छा लगता है। सुरेंद्र कुमार NORCET 5 रैंक दो सौ बहत्तर, AIIMS Jodhpur, God bless you बच्चे, प्राउड। बेटा मैं बताऊंगा सीआरपीएफ के बारे में बता दूंगा, बस क्लास देखते जाओ, ठीक है। सब क्वेश्चनों के आंसर करूंगा जितना मुझसे हो पाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चे, अब आपने कहा माँ के पास एंटीबॉडी है, बिल्कुल है। कौन सी है? इसके पास दोनों एंटीबॉडी होती है, एंटी ए भी होता है और इसके पास एंटी बी भी होता है। इसके पास एंटी ए बी है और इसके पास एंटी बी भी है, दोनों एंटीबॉडी पाई जाती है माँ के पास, एंटी ए और एंटी बी। क्या मेरी इतनी सी बात समझ में आए बच्चे? एंटीजन नहीं होते, एंटीबॉडी तो दोनों होते हैं। अब आपने कहा मतलब अब अगर फीटस के पास क्या है, फीटस का ब्लड ग्रुप है ए, तो ए के पास अगर है, इसके पास एंटीजन क्या है, इसके पास एंटीजन है ए, इसके, इसके पास एंटीबॉडी है ए। तो अगर ये एंटर कर गई फीटस सर्कुलेशन में तो बेटा एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होगी, और एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन अगर हुई तो बेटा कौन टूटेगा? आंसर है टूटेगी आरबीसी। कौन टूटेगी? आरबीसी।
समझ में आ रहा है बच्चे? सर DSSSB के लिए क्लास तो मैं किसके लिए पढ़ा रहा हूँ? ये DSSSB के लिए। DSSSB में क्या आएगा? नहीं, DSSSB में क्वेश्चन क्या आएगा? पूजा रेगर, ऐसे तुम तुम बाहियात क्वेश्चन कैसे पूछ लेते हो? सर DSSSB के अलग क्लास, मैं वो मास्टर नहीं हूँ कि हर कोर्स हर पेपर के नाम से क्लास बेचूं। नर्सिंग पढ़ाता हूँ, जो आएगा इसी में से आएगा सारे एग्जाम में। वेला नहीं हूँ कि पूरे दिन लगा रहा हूँ यूट्यूब पे, एक ही क्लास लेता हूँ, इसमें सारे सब्जेक्ट कवर हो जाते हैं। DSSSB, मी एसएसबी, टीएसएसबी, एलएसएसबी, बीएसएसबी सब कवर होता है इसमें। ठीक है बच्चे? तो अगर आर एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन हो गई तो कौन टूट जाएगी? आरबीसी, और आरबीसी टूट गई, इसी को बोलते हैं हीमोलाइटिक। तो कोई पूछा जाए आपसे कि हीमोलाइटिक होगा? बिल्कुल होगा। एबीओ इनकम्पेबिलिटी की वजह से अगर माँ ओ है और बच्चे का ब्लड ग्रुप ए बी या ए बी में से कुछ भी है तो एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन की वजह से आरबीसी टूट सकती है। समझ आया बच्चे? अब आपने कहा सर ये बताओ एंड एबीओ इनकम्पेबिलिटी में बड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एबीओ इनकम्पेबिलिटी में हाईएस्ट चांसेस ऑफ इनकम्पेबिलिटी किसके होते हैं? तो बच्चे ओ ए, ओ ए का जो बच्चा है वो आइसो इम्यूनाइजेशन यानी आइसो इम्यूनाइजेशन होने की वजह से मोर हीमोलाइटिक कॉजेस पैदा करता है, more haemolytic, more haemolytic compare to किसके कंपेयर में? सब सुन लो यार, कंपेयर टू आंसर है किसके कंपेयर में? ओ बी के कंपेयर में। ओ ए ज्यादा हीमोलाइटिक कॉज पैदा करता है कंपेयर टू ओ बी के कंपेयर में। तो O A is more haemolytic problem create करता है कंपेयर टू ओ बी। अगर फीटस ए है और माँ ओ है तो ज्यादा हीमोलाइसिस होगा कंपेयर टू इसके कि फीटस बी है और माँ ए है। अरे ब्लड है, ब्लड है तो उसके पास एंटीजन नहीं होती लड़ने के लिए, उसकी आरबीसी नहीं टूटती, पता है मुझे, वो डो, वो डोनर होता है। मैं ब्लड नहीं दे रहा हूँ, एंटीजन एंटीबॉडी क्रॉस हो रहे हैं। मैंने प्लेसेंटा से ब्लड क्रॉस नहीं होता बच्चे, एंटीजन एंटीबॉडी क्रॉस होते हैं, ब्लड ट्रांसफ्यूजन नहीं पढ़ा रहा हूँ मैं। ठीक है बच्चे, आगे चलो, चलो अगला क्वेश्चन, आंसर क्या जाएगा? ABO incompatibility. तो नेक्स्ट क्वेश्चन ऑन स्क्रीन, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं जाएगा, याद रखिएगा आप। सर आपकी जॉब कहाँ है? मैं सब जगह हूँ, अत्र यत्र सर्वत्र सब जगह हूँ मैं। सर नेट खत्म हो जा, हो गया, सो जा, सुबह उठ के देख लेना, मिल जाए क्लास तो, नहीं मिले तो कोई बात ही नहीं। आइसो इम्यूनाइजेशन का मतलब, आइसो इम्यूनाइजेशन का मतलब बेटा होता है जब ब्लड ग्रुप में एंटीजन एंटीबॉडी रिएक्शन होती है सेम की वजह से।
फटाफट क्वेश्चन का आंसर सारे बच्चे। आयुष्मान भारत दिवस, आयुष्मान भारत दिवस is celebrated in which day every year? कौन से दिन को सेलिब्रेट करते हैं एवरी ईयर? आंसर है 30 अप्रैल। 30 अप्रैल को आयुष्मान भारत को हम 30 अप्रैल को सेलिब्रेट करते हैं। आयुष्मान भारत दिवस क्या होता है? That is the uplift the ideas of government of India Ayushman Bharat Yojana. Ayushman Bharat Yojana को अपलिफ्ट करने के लिए आयुष्मान भारत दिवस बनाया जाता है। तो आयुष्मान भारत योजना को अपलिफ्ट करने के लिए इस दिवस को सेलिब्रेट करते हैं। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना मैंने पहले बताया था आपको, और आयुष्मान भारत योजना का एम क्या है? To make health care, health care को एसेसिबल बनाना है, अफोर्डेबल बनाना है for the all the economically background Indian citizen. जो सारे बैकवर्ड इंडियन सिटीजन हैं, जो सारे कमजोर वर्ग के लोग हैं, उन सब के लिए हेल्थ केयर फैसिलिटी को एसेसिबल और अफोर्डेबल बनाना है। तो इसका मेन ऑब्जेक्ट आपसे पूछे कि मेन ऑब्जेक्टिव क्या है आयुष्मान भारत योजना का, तो मेन ऑब्जेक्टिव बच्चे याद रखिएगा, मेन ऑब्जेक्टिव इसका है एसेसिबल बनाना। क्या बनाना? एसेसिबल, याद रहेगा, एसेसिबल बनाना है, accessible and affordable, accessible and affordable, accessible और अफोर्डेबल बनाना होता है। आपने कहा किसको? आंसर है हेल्थ केयर फैसिलिटीज को, हेल्थ केयर फैसिलिटीज को बनाना है, फैसिलिटीज को बनाना है, ठीक है, एसेसिबल बनाना है और अफोर्डेबल बनाना है। किसके लिए बनाना है? आंसर है for backward, for backward, economic backward, economic जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, इकोनॉमिक बैकवर्ड पीपल, जो कमजोर वर्ग के लोग हैं, उनके लिए हेल्थ केयर फैसिलिटी को एसेसिबल अफोर्डेबल बनाने के लिए हम इसको शुरू किए हैं आयुष्मान भारत योजना को। इसमें 50 करोड़ के आसपास लोगों को फायदा मिलता है। 50 करोड़ रुपए का नहीं मिलता, फिर आधा ले लो उड़ता तीतर, 50 करोड़ रुपए की बात नहीं कर रहा हूँ, 50 करोड़ लोगों को इसका फायदा मिलता है। क्या आपको इतनी सी बात समझ में आ रही है बच्चे? Okay, very nice. So that is the question is answer is 30 April. Next question आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, ये याद रखिएगा। फटाफट क्वेश्चन का आंसर दीजिए सारे बच्चे। मिडिज जीरो फाइव गेमिंग NHM से बहुत ज़्यादा उम्मीद है बेटा तुझे। कितना बन रहा है तेरा स्कोर बताइए मुझे एक बार, तेरा रिजल्ट तो मैं अभी निकाले देता हूँ, बता क्या स्कोर आया बच्चे।
जो nhm का रिजल्ट पूछ रहे हैं अपने अपने नंबर बता दीजिए, मैं यहीं अभी रिजल्ट घोषित कर देता हूँ, हो रहा है कि नहीं हो रहा है। सुनील चिपा बेटा ले लिया तेरा नाम। फटाफट क्वेश्चन का आंसर करें सारे बच्चे। एमबीसी में उनचास है, नहीं होगा बेटा। फिफ्टी नाइन वाले का हो जाएगा। चलो आगे बताओ। छप्पन वाले का बॉर्डर है, बासठ वाले का हो जाएगा, पचास वाला नहीं होगा। एम जी फिफ्टी नाइन वाला हो जाएगा तेरा, उनतालीस वाले का नहीं होगा, पैंसठ वाले का हो जाएगा, छियासठ वाले का हो जाएगा, चलो अट्ठावन वाले का हो जाएगा, इकसठ वाले का हो जाएगा, निन्यानवे वाला हेमंत मुखरी, पूरे खानदान के नंबर नहीं पूछे, तेरे पूछे थे भैया, सबके जोड़ के बता दिए क्या? चलो फटाफट हो जाएगा। सिक्सटी एट वाले का, एस सी में साठ वाले का हो जाएगा। चलो फटाफट क्वेश्चन का आंसर तो which among the following not a late feature of kernicterus, kernicterus का लेट फीचर निम्न में से कौन सा नहीं है? कर्निक्टरस का लेट फीचर निम्न में से कौन सा नहीं, इस क्वेश्चन को बताओ फटाफट बेटा। इकहत्तर वाले का हो जाएगा, पचपन एस सी बॉर्डर पे हो जाएगा बच्चे, पचास ओबीसी बॉर्डर पे, मुश्किल चांस है पर ओबीसी अड़तालीस नहीं होगा। चलो क्वेश्चन का आंसर करो सारे बच्चे फटाफट अब। Which among the following not the feature of connect, निम्न में से कर्निक्टरस का फीचर कौन सा नहीं है? फटाफट आंसर करो सारे बच्चे, जल्दी बताओ। Among the not a late feature of kernicterus, इस क्वेश्चन का आंसर दें सारे बच्चे। कर्निक्टरस क्या होता है, जिन्होंने क्वेश्चन नहीं पढ़ रहे वो आराम से अपना देखते रहिए, समय खराब करने का है, आराम से करिए। कर्निक्टरस क्या होता है? कर्निक्टरस होता है सीवियर बिलिरुबिन एनसेफेलोपैथी।
सीवियर बिलिरुबिन एन्सेफेलोपैथी, इसे कहते हैं कर्निक्टरस। आपने कहा डन, ये मुझे याद रहेगा, ठीक है। और बताइए सर क्या है इसमें से कर्निक्टरस जो है इसके अंदर क्या होता है कि अनकॉन्जुगेटेड जो बिलिरुबिन होता है, कौन सा अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन, ये डिपॉजिट हो जाता है। आपने कहा कहाँ डिपॉजिट हो जाता है unconjugated bilirubin? Sir basal ganglion के ऊपर डिपॉजिट होता है। किसके ऊपर होता है? बेसल गैंग्लियन डिपॉजिट एट, कहाँ हुआ है? बेसल गैंग्लियन पे डिपॉजिट हुआ है। मैंने कहा ये भी ठीक रहेगा। तो अनकॉन्जुगेटेड बिलिरुबिन बेसल जो बेसल गैंग्लियन है उस पर डिपॉजिट हो गया। और कहाँ स्टेम हो, ये हुआ ब्रेन स्टेम न्यूक्लियाई पे, तो ब्रेन स्टेम पर भी डिपॉजिट हो गया और बेसल गैंग्लियन पे भी डिपॉजिट हो गया। इसका मतलब क्या हुआ? इसका मतलब हुआ परमानेंट ब्रेन डैमेज हो जाएगा। क्या हो जाएगा? परमानेंट ब्रेन डैमेज, ब्रेन का कोई पार्ट परमानेंट डैमेज हो जाएगा, ये पाया जाता है कर्निक्टरस के अंदर। क्या मेरी इतनी सी बात आप सबको समझ में आ रही है बच्चे? <clears throat> चौवन एस सी बेटा देख हो जाएगा तेरा फीमेल। <clears throat> अब चलें आगे। <clears throat> अब क्वेश्चन पे ध्यान करो, ठीक है बच्चे। बादल गैंग्लियन नहीं है, बेसल गैंग्लियन है। तेरे बादल अभी निकलेंगे बबीता, काहे के बादल बे, भावुक हो रही है। <clears throat> तो बेसल गैंग्लियन हो गया परमानेंट ब्रेन डैमेज, ठीक है बच्चे। अब आपने कहा और बताओ सर क्या होता है इसके। अगर मैं क्लिनिकल फीचर की बात करूं, किसके क्लिनिकल फीचर के बारे में, कर्निक्टरस के क्लिनिकल फीचर दो कैटेगरी में डिवाइड होते हैं, एक तो होता है अर्ली और एक होता है लेट। हमारे क्वेश्चन में क्या पूछा था, क्वेश्चन पूछा नॉट ए लेट, कह रहा है लेट नहीं है तो वो पूछ रहा है अर्ली। अर्ली कौन सा है? नॉट ए लेट मतलब अर्ली पूछ रहा है वो, not a late clinical feature. निम्न में से कौन सा लेट क्लिनिकल फीचर नहीं है, मतलब के अर्ली क्लिनिकल फीचर कौन सा है, यही पूछ रहा है ना एग्जाम एग्जामिनर आपसे। आगे चलें। अब आपने कहा ठीक है सर लेट में बता दीजिए, लेट के अंदर कौन कौन से क्लिनिकल फीचर। लेट के अंदर जो क्लिनिकल फीचर आते हैं कर्निक्टरस लेट के अंदर, मेरी बात ध्यान सुनना, बहुत इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूँ। इसके अंदर क्या क्या आएगा, इसके अंदर होते हैं ट्रेमर, <clears throat> ट्रेमर आते हैं। इसके अंदर कोरियो एथॉइड होता है। किसी को कोरियो एथॉइड नहीं पता हो तो मेरी सेरेब्रल पाल्सी वाली क्लास देख लेना, उसमें पता होता है कोरियो एथॉइड, एथॉइड, <clears throat> कोरियो एथॉइड। कोरियो होता है रैपिड मूवमेंट और एथॉइड होता है स्लो मूवमेंट।
तो कोरियो होता है रैपिड मूवमेंट और एथर्ड होता है स्लो मूवमेंट, तो कोरियो एथर्ड हो गया। एक होता है बच्चे बेलिस्मस, क्या होता है? बेलिस्मस। अब बेलिस्मस क्या होता है, ये सारी चीजें आपको समझनी है। बेलिस्मस क्या होता है? सीवियर मूवमेंट डिसऑर्डर होता है जिसके अंदर स्पॉन्टेनियस इनवॉलेंट्री मूवमेंट पाए जाते हैं। सीवियर मूवमेंट होता है, सीवियर मूवमेंट्री डिसऑर्डर होता है, इसमें स्पॉन्टेनियस इनवॉलेंट्री मूवमेंट पाए जाते हैं, मस्कुलर वीकनेस पाई जाती है, इनकोऑर्डिनेटेड मूवमेंट पाए जाते हैं, पर कौन से? अपर एक्सट्रीमिटीज यानी प्रॉक्सिमल एक्सट्रीमिटीज के। तो इसमें कौन सी एक्सट्रीमिटीज इन्वॉल्व होती हैं? प्रॉक्सिमल एक्सट्रीमिटीज इन्वॉल्व होती हैं। किसके अंदर? बेलिस्मस के अंदर। और इसके अंदर क्या पाया जाएगा? डिफेक्टिव अपवर्ड गेज। इसके अंदर पाया जाता है defective upward gaze. Upward gaze, आंखें जो हैं वो ऊपर की तरफ चली जाती हैं। आपने आंखें ऊपर की तरफ चली जाती हैं, आंखें ऐसी हो जाती हैं, आंखें ऊपर की तरफ चली जाती हैं। ये लेट साइन पढ़ा रहा हूं मैं, अभी अर्ली साइन नहीं बोल रहा। अरे हाँ है ना। और इसमें लेट साइन में इसमें अपवर्ड गेज हो जाता है एबनॉर्मली। तो एक तो ट्रेमर पाए जाते हैं इसके अंदर, मैंने कहा डन। एक इसके अंदर कोरियोएथोड पाया जाता है, बेलिस्मस पाया जाता है, इनवॉलेंट्री मूवमेंट होता है अपर एक्सट्रीमिटीज का, डिफेक्टिव अपवर्ड गेज होता है, और इसके अंदर एक होता है हियरिंग लॉस पाया जाता है। क्या पाया जाता है? हियरिंग लॉस होता है। तो हियरिंग लॉस भी कौन सा साइन है इसका? लेट साइन होता है। सीवियरिटी के हिसाब से बात नहीं कर रहा हूं मैं, मैं ये नहीं कह रहा माइल्ड है कि मॉडरेट या सीवियर है, मैं कह रहा हूं अर्ली कौन सा है और लेट कौन सा है। तो सेंसरी लॉस होने में, हियरिंग लॉस होने में समय ज़्यादा लगता है, तो वो लेट साइन मान, माना जाता है। कौन? Sensory loss. तो ये सारे जो हैं वो लेट हैं, ये सारे लेट हैं। तो फिर आपने कहा सर अर्ली कौन कौन से हैं? तो अर्ली के बारे में अगर मैं बात करूं, अर्ली साइन पूछा जाए कर्निक्टरस के, तो अर्ली साइन कौन कौन से हैं? पुअर सकिंग, जो बच्चे की सकिंग होती है दूध को पीने के लिए, वो सकिंग कैसी हो जाती है? पुअर हो जाती है। और क्या होता है? स्टपर पाया जाता है बच्चे में, अपने एनवायरनमेंट के के सराउंडिंग के बारे में पता नहीं होता है। ये बच्चा हाइपोटोनिया होता है, मसल टोन क्या हो जाती है? पुअर हो जाती है। ये जो साइन पाए जाते हैं ये पाए जाते हैं अर्ली। अब आपको क्वेश्चन बहुत ईजिली समझ में आया है कि कौन से अर्ली हैं और कौन से लेट हैं। जिन्होंने नहीं लिखा, जिन्होंने अभी तक क्वेश्चन के क्वेश्चन के डिस्क्रिप्शन कॉपी में नहीं लिखे, मैं तुमसे गारंटी से दे रहा हूं। क्या हुआ गणेश को? कौन है गणेश? क्या हुआ ऐसे? कहाँ है? मुझे तो कमेंट ही नहीं मिल रहा है इसका। कहाँ कहाँ गया वे? हाथ तो हाथ एक बार।
बच गया। बेलिस्मस वापस बता दो सर, लिख, लिख ले, कॉपी में लिख ले, ठीक है बच्चे। एससी में अड़तालीस देख बेटा बहुत कम, कविता देख बॉर्डर पे है पर चांस बहुत कम है, मतलब तीस परसेंट चांस, सेवेंटी परसेंट चांस नहीं है ऐसा मान मेरे हिसाब से। फीमेल एससी तेरह हो जाएगा तिरपन पे। अब यार मैं पढ़ाऊँ कि नहीं पढ़ाऊँ? बेलिस्मस के बारे में बच्चा पूछ रहा है, सुन लो बेटा। बेलिस्मस होता है that is the severe movement disorder characterized by the spontaneous involuntary movement और muscular weakness of upper extremities. Muscular weakness और इनवॉलेंट्री मूवमेंट पाए जाते हैं अपर एक्सट्रीमिटीज में, इसको बेलिस्मस कहते हैं। समझ में आया? तो बेटा ये लेट साइन होता है। अब आपने कहा सर ठीक है, एक बात बता दीजिए क्वेश्चन कहाँ है? क्वेश्चन कहाँ है? तो क्वेश्चन पूछ रहा है which is not a late sign. क्या defective upward gaze late sign है? बिल्कुल लेट साइन है। Sensory hearing late, hearing loss late sign है? बिल्कुल लेट साइन है। कोरियोएथॉइड लेट साइन है? बिल्कुल लेट साइन है। हाइपोटोनिया, हाइपोटोनिया कैसा साइन बताया डॉक्टर साहब अभी? आंसर अर्ली। इसका मतलब ये लेट साइन नहीं है, और जब नहीं है तो बच्चे आंसर क्या चला गया? आंसर आ गया डी। आंसर क्या चला गया? डी। समझ आया बच्चे? सुनिए जी बात सर जी घर आ गया हम, कॉपी ऋषिकेश में है, वहाँ जाके लिख लूँगा। ठीक है बच्चे, कोई बात नहीं बच्चे, गॉड ब्लेस यू। ठीक है बेटा, चले आगे चलें। आंसर मिल गया आपको डी। चलो हर चीज़ को कॉपी में लिख लेना। पढ़ाई जब NORCET आएगा ना, आज तारीख क्या हो गई, दस फरवरी हो गई ना, एग्जैक्ट तुम्हारे पास पचास से साठ, पचास दिन बचे हैं। दस दिन तुम खराब करोगे, पचास दिन में NORCET निकालना है, ये बात माइंड को सेट कर लो। और तुम्हें एक एक क्लास इतनी इंपॉर्टेंट है ना, जो शब्द बोल रहा हूँ ना, ये कब कौन से एग्जाम में टकरा जाए नहीं पता चलता। और आपको अच्छे से पता है कि फास्ट वाले दिन में जो बोलता हूँ वो होता है। और आज शनिवार है, फास्ट वाला दिन, मेहनत कर लो, पेपर कैसा आएगा, बहुत स्टैंडर्ड आता है, NORCET कहते हैं उसको। हर चीज़ को कृपया करके समझ लो, समय ख़राब मत करो। ठीक है बेटा, मैं इतना कह रहा हूँ। सर बड़ा बड़ा लिखो, ठीक है बेटा, और बड़ा, आदित्य यादव और बड़ा लिख लेंगे। ठीक है बच्चे, और कोई आदेश बेटा सब करूँगा आप लोगों के लिए, टेंशन मत लो। Most hazards pesticide must have label in which colour, ये पूछ रहा है सबसे ज्यादा हैजार्ड्स पेस्टिसाइड कौन से कलर, कौन से कलर वाले, कौन से कलर वाले बॉक्स में रखे जाते हैं? गॉड ब्लेस यू बच्चे, खुद दिया। Most hazards pesticide level in which colour, कौन से कलर के में सबसे ज्यादा हैजार्ड्स पेस्टिसाइड को रखा जाता है, वो ये पूछ रहा है। बच्चे ध्यान सुनना जो मैं कह रहा हूं। अगर कोई कलर ग्रीन है, अगर ग्रीन कलर का बॉक्स है तो इसमें कौन से पेस्टिसाइड रखे जाएंगे? दैट इज स्लाइटली टॉक्सिक। वो तो, वो पेस्टिसाइड जो स्लाइटली टॉक्सिक होते हैं वो कहलाते, कौन से बॉक्स में रखते हैं? ग्रीन बॉक्स में रखते हैं। ठीक है बच्चे, जो अगर ब्लू बॉक्स के बारे में बात कर रहा है कि ब्लू बॉक्स कौन सा है, तो ब्लू बॉक्स में रखे जाते हैं जो मॉडरेटली टॉक्सिक होते हैं, जो बहुत ज्यादा नहीं होते तो कम भी नहीं होते। ठीक है बच्चे, येलो बॉक्स में कौन से टॉक पेस्टिसाइड रखे जाते हैं जो हाईली टॉक्सिक होते हैं? हाईली टॉक्सिक किस में रखे जाते हैं? आंसर है, आंसर है बच्चे येलो के अंदर। बेटा आंसर क्या जाएगा, फटाफट बताओ क्या आंसर जाएगा, आंसर बताओ सारे बच्चे। ग्रीन में क्या रखते हैं? स्लाइटली टॉक्सिक को रखते हैं, ब्लू के अंदर मॉडरेटली टॉक्सिक को रखते हैं, येलो के अंदर हाईली टॉक्सिक को रखते हैं। अब फटाफट आंसर बताओ बेटा क्या आ जाएगा। हर बच्चे को आंसर करना है, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा। अब क्या आंसर जाना चाहिए इसका, अब क्या आंसर जाना चाहिए इसका? सुरेंद्र खड्डी भोपाल के लिए बहुत बहुत मुबारक हो बेटा, एम्स भोपाल के लिए। अब आपने कहा सर कुछ तरीका और है क्या? मैंने कहा एक और बच गया है और वो बच गया है रेड। तो रेड में क्यों रखे जाते हैं? रेड में रखे जाते हैं एक्सट्रीमली टॉक्सिक, एक्सट्रीमली टॉक्सिक रखे जाते हैं किसके अंदर? आंसर है बच्चे रेड के अंदर। तो रेड में सबसे खतरनाक पेस्टिसाइड को रखा जाता है और वो मोस्ट हैजार्ड्स पूछ रहा है तो आंसर जाएगा ए। क्या मेरी इतनी सी बात समझ आई बच्चे? तो इसका मतलब है पेस्टिसाइड को अलग अलग बॉक्स में रखा जाता है, तो कौन से बॉक्स के में रखा जाएगा? अब अभी भी मोए मोए कर सकते हो सर। <laughs> नहीं, नहीं किया मोए मोए, आंसर क्या बच्चे, आंसर ए ही जाएगा। ठीक है, मैं थोड़ा सा कंफ्यूज करने की कोशिश कर रहा था बट तुम अच्छे हो, तुम टिके रहे अपने एक बात पे। तो आंसर क्या जाएगा? ए। तो रेड कलर में हाईली सानी के एक्सट्रीम टॉक्सिक पेस्टिसाइड को रखा जाता है। ठीक है, हाईली टॉक्सिक को येलो में रखते हैं, मॉडरेट टॉक्सिक को ब्लू में रखते हैं और स्लाइट टॉक्सिक को ग्रीन में रखा जाता है। ठीक है बेटा, रेड सबसे बड़ा खतरा होता है। एक नंबर बात बोल दी दिल को छूने वाली। Bronze baby syndrome caused by, फटाफट बताओ बेटा, ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम किसकी वजह से होता है? आंसर दीजिए कमेंट बॉक्स में, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा। Each and everything you are written on your copy, copy में लिख लीजिएगा।
महावीर मीना, बिल्कुल बच्चे सही कह रहा है। इस क्वेश्चन के बाद हम सीआरपीएफ के बारे में बात करेंगे, ठीक है बच्चे। पहले एक क्वेश्चन को आंसर कर लें, ठीक है, फिर हम सीआरपीएफ के बारे में बात करते हैं। बिल्कुल, ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम, आपको एक चीज़ अच्छे से पता है, देखो हीमोसिडेरोसिस थैलेसीमिया में होता है और थैलेसीमिया में ब्रॉन्ज कलर स्किन होती है, ब्रॉन्ज कलर स्किन होती है, बट ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम नहीं होता है। तो थैलेसीमिया में ब्रॉन्ज कलर की स्किन तो होती है पर ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम नहीं होता, तो इसका आंसर हीमोसिडेरोसिस नहीं होगा। आपने कहा डन। अब आपने कहा सर क्लोरमफेनिकॉल भी तो हमने सुना है, क्लोरमफेनिकॉल के बारे में तो हमने सुना ना, एक सिंड्रोम तो वो भी करता है, क्लोरमफेनिकॉल करता है ग्रे बेबी सिंड्रोम, क्लोरमफेनिकॉल करता है ग्रे बेबी सिंड्रोम। आपने कहा अच्छा, तो वो ग्रे नहीं है, वो ब्रॉन्ज पूछ रहा है, ये क्लियर हुआ। आपने कहा सर वैंकोमाइसिन भी तो कुछ करता है, वैंकोमाइसिन करता है red man syndrome. Red man syndrome कौन करता है? आंसर है वैंकोमाइसिन। एम्स भोपाल 2018 का क्वेश्चन है, भोपाल के एम्स में एग्जाम में पूछा था ये वैंकोमाइसिन क्या होता है, रेड मैन सिंड्रोम होता है। तो आपने कहा ये भी आंसर गलत है, ये भी गलत, ये भी गलत, तो आंसर साफ है फोटोथेरेपी है। फिर भी मैं बता देता हूँ फोटोथेरेपी में ये ऐसा बच्चा क्यों हुआ। इस बच्चे को ध्यान से देखिए, ये जो बच्चा है ये नॉर्मल कलर का बच्चा है, आपको दिख गया होगा, और ये जो बच्चा दिख रहा है ये है ब्रॉन्ज बेबी। आपने कहा ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम में क्या मतलब है, यानी स्किन का कलर ग्रीनिश ब्राउन हो जाता है, स्किन का कलर ग्रीनिश ब्राउन हो जाएगा और ये बच्चा ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम के नाम से जाना जाएगा। आपने कहा क्यों हुआ, आंसर है due to the phototherapy side effect. अब फोटोथेरेपी साइड इफेक्ट की वजह से कैसे हुआ वो आप देखिए, कॉपी में लिख लीजिएगा हर बात को जो बता रहे हैं। एग्जाम में हर चीज़ मिल जाए जरूरी नहीं है, और एग्जाम में आप पढ़ लो हर चीज़ को, ये भी बहुत ज़रूरी है, ठीक है बच्चे। बिल्कुल बेटा, मैंने सब पढ़ाया है हीमोसिडरोसिस, ठीक है बच्चे। अब आपने कहा सर बताइए फोटोथेरेपी, ये जो फोटोथेरेपी है इसका साइड इफेक्ट होता है। मैंने कहा फोटोथेरेपी का साइड इफेक्ट होता है, आंसर क्या, ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। क्या है बच्चे, ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। क्यों हुआ, अब ये आंसर पूछेगा क्यों हुआ, due to lack intake of fluid, lack intake of fluid, fluid का कमी लेने की वजह से, कम लेने की वजह से होता है क्या? ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। इससे क्या होता है, जो फोटो प्रोडक्ट होते हैं, जो फोटो प्रोडक्ट होते हैं जो बिलिरुबिन लूमीरुबिन के टूटने के बाद बनते हैं, तो photo products are deposit, photo products are deposit below the skin, photo products are deposit below the skin, वो स्किन के नीचे जमा हो जाते हैं, जिस वजह से बाहर नहीं निकल पाते। और बाहर इसलिए नहीं निकल पाते कि बॉडी में पानी की कमी है। पानी की कमी है मतलब कि यूरिन भी नहीं जा रहा और स्टूल भी नहीं जा रहा। इस वजह से क्या हो रहा है कि फोटो प्रोडक्ट बन तो गए, बॉडी से निकल नहीं पाए, और जब तक बॉडी से निकल नहीं पाए तो बॉडी की स्किन के नीचे जमा हो गए, और जब वो स्किन के नीचे जमा हो गए तो स्किन का कलर चेंज हो गया। इसे कहते हैं ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। इसीलिए फोटोथेरेपी के टाइम पे एक्स्ट्रा फ्लूइड देना जरूरी है। फोटोथेरेपी के टाइम पे एक्स्ट्रा फ्लूइड देना जरूरी है। कितना एक्स्ट्रा देते हैं? 20 से 40 M L पर केजी पर डे एक्स्ट्रा दिया जाता है। ये टोटल नहीं है, एक्स्ट्रा है। आपने कहा सर एक आंसर देना हो तो एक आंसर 40 M L पर केजी पर डे एक्स्ट्रा देते हैं फोटोथेरेपी के दौरान। क्या ये क्वेश्चन आपको समझ में आया बच्चे? क्या आप इस क्वेश्चन के आंसर को समझ पाए जो मैंने आपसे बताया बेटा? तो आई होप अगर आप समझ पाए तो कॉपी में आपने लिख लिया होगा जो जो चीज़ें मैंने बोली हैं कि फोटोथेरेपी के समय अगर आपने पानी ज़्यादा नहीं दिया, पानी की कमी हो गई तो बच्चे को ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम हो जाएगा, क्योंकि जो फोटो प्रोडक्ट बने थे वो यूरिन से बाहर निकलने चाहिए थे, यूरिन से बाहर निकलते, स्टूल से बाहर निकलते, इसलिए फोटोथेरेपी के बाद यूरिन और स्टूल ग्रीन कलर के आते हैं। यूरिन स्टूल ग्रीन कलर के आते हैं जो क्वाइट नॉर्मल होते हैं, पर वो ग्रीन तब निकलेंगे जब वो ज़्यादा यूरिन जाएगा और ज़्यादा स्टूल जाएगा। अगर वो स्टूल और यूरिन नहीं पास कर पा रहा है क्योंकि लैक ऑफ फ्लूइड बॉडी में है, इस वजह से वो फोटो प्रोडक्ट वहीं जमा हो जाते हैं जिनका कलर ग्रीन कलर का होता है। और जब स्किन के नीचे ग्रीन कलर के फोटो प्रोडक्ट जमा होते हैं तो स्किन का कलर भी ग्रीन हो जाता है, और जब स्किन का कलर ग्रीन हो जाता है इसे फोटो हम क्या कहते हैं, grey baby, sorry bronze baby syndrome कहते हैं। क्या कहते हैं? Bronze baby syndrome. I hope आपको मेरी बात इतनी सी समझ में आ गई बच्चे। बिल्कुल सर आंसर पता था पर रेशनल आज पता चला। बेटा कोई बात नहीं, भाई के पास आए हो रेशनल से ही पढ़ोगे, नहीं तो तुम्हें अच्छे से पता है। अस्सी एम एल रेडिएंट वार्मर में एकदम सही कहा बेटा गजेंद्र, वेरी नाइस। अच्छा अगला क्वेश्चन बताओ फटाफट। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा। अगला क्वेश्चन का आंसर देगा कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा, याद रखिएगा, ठीक है बेटा। जल्दी बताओ, हर चीज जो बता रहा हूं कॉपी में लिखते रहिएगा, वक्त का पता नहीं कब कौन सा क्वेश्चन कहां पूछ ले।
Okay, B B B B B, Suman ने कहा बी, रिकू का बी, सीआरपीएफ। ओके एक मिनट रुक जाओ, अभी जस्ट अभी याद आया, कोई बात नहीं, अब इसके बाद बता दूंगा, ठीक है। सीआरपीएफ मुझे याद दिला देना बच्चा, इस क्वेश्चन के बाद मैं सीआरपीएफ के बारे में कुछ बच्चों को मोटिव थोड़ा सा जो बातें बता दूं, पर इस क्वेश्चन के बाद बता देना, ठीक है। बच्चे बहुत देर से बेचारे वेट कर रहे हैं, sorry for that, but the next question definitely I will tell CRPF, ठीक है। पर इस क्वेश्चन का आंसर दे दीजिए आप, ठीक है, चलो ओके ओके। Then Swapnil ने कहा बी है, बहुत अच्छी बात है। कंता ने कहा सी है, देरा ने कहा ए है, जेल ने कहा बी है, गीता का बी है, टर्न डिक्रीज, क्या कहा बेटा, टोन डिक्रीज ऑफ फेस, क्या सर न्यू ऑफलाइन बैच का बेटा हो जाएगा सर, ठीक है बच्चे, चलो ओके। अब आपने कहा, सबने कहा बी बी बता दिया, तो जीरो से सर सी एच एन क्या है सर, सी एच एन की मैराथन कब लोगे बेटा? मैं पढ़ा तो रोज मैराथन चाहिए तो मैं यार कैसे काम चलेगा बच्चे। तो दूसरा आंसर इसका गलत है, जीरो से पाँच साल एकदम गलत आंसर है। क्वेश्चन है, फिर इसका राइट आंसर क्या जाएगा, इसका राइट आंसर जाएगा जीरो से लेके पंद्रह साल। तो इसका सी आंसर सही, जिन्होंने सी दिया है बहुत बढ़िया बात है, जिन्होंने नहीं दिया अब मैं बताता हूँ तुम्हें पढ़ना क्या था। आपको करना था एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस सर्विलेंस, इसके बारे में बात करनी है, ए एफ पी के बारे में बात करनी है, सर्विलेंस, ठीक है। अब आपने कहा डन करते हैं, किस साल के बच्चे के लिए, जीरो से लेके पंद्रह साल के बच्चों के लिए करते हैं। आ, या तो देखो जीरो से लेके पंद्रह साल के बच्चों के लिए करते हैं, एंड इसके अलावा और कोई इसकी ग्रुप है जिसके लिए इसे करते हैं, हाँ एनी पर्सन, कोई भी पर्सन जीरो से पंद्रह के लिए तो करते ही करते हैं, फिर इसके अलावा any person with paralysis, any person with paralysis जिसको पैरालिसिस है एंड सस्पेक्टेड टू पोलियो, और सस्पेक्टेड है किसके लिए, polio, suspected to polio, suspected for polio. तो ऐसे बच्चों, ऐसे इंसानों के लिए और जीरो से पंद्रह साल के बच्चों के लिए एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस सर्विलेंस किया जाता है। तो इसके दो ग्रुप हो गए, जीरो से पंद्रह साल के बच्चे हो गए और वो सारे व्यक्ति जिनको पैरालिसिस है और हमें डाउट है कि ये पैरालिसिस पोलियो की वजह से हुआ है, उन, उनको इसमें शामिल किया जाता है। दो चीज क्लियर होगी बच्चे, ठीक है।
अब आपने कहा सर क्या करते हैं, इसमें हम डोर टू डोर करते हैं, डोर टू डोर। आपने कहा जैसे आपको पता है ना इम्यूनाइजेशन कैसे करते हैं, वैक्सीनेशन वैसे डोर टू डोर होता है। इसमें हम लेते क्या है, इसमें हम लेते हैं फीकल सैंपल लेते हैं, ऐसे बच्चों का स्टूल सैंपल लेते हैं। आपने कहा स्टूल सैंपल आप ले रहे हो, कितने सैंपल लोगे? स्टूल के सैंपल हम दो लेते हैं, दो सैंपल लेते हैं स्टूल का। आपने कहा ठीक है। फिर इसको आप जब इससे सैंपल इकट्ठा कर लिए तो इसे भेजना कब है, सैंपल को फिर विद इन सेवेंटी टू आवर्स, बहत्तर घंटे के अंदर लैब में पहुंचाना जरूरी है। घर पे रख के क्या सूंघोगे इसको, जब ले लिया है तो भेज भुजू दो भैया। आपने कहा सर कितने डिग्री टेम्परेचर पर, चार से आठ डिग्री सेल्सियस के टेम्परेचर पर इसको भेजते हैं, या फिर इसको फ्रोजन करके भेजते हैं, लोग कुल्फी बना के भेजना है तो माइनस ट्वेंटी डिग्री सेल्सियस पर भेजिएगा। तो या तो इसे आप चार से आठ डिग्री पर भेजिएगा और इसकी कुल्फी बना के भेजनी है तो फिर आप इसे माइनस ट्वेंटी पर भेजिएगा तो ज़्यादा सही रहेगा। समझ आ रहे बच्चे? आपने कहा ठीक है सर, ये बता दीजिए मुझे, ये जो सी एच एन, ये जो सैंपल आप ले रहे हो, किसका, स्टूल का जो आप सैंपल ले रहे हो, ये सैंपल का साइज क्या रहेगा? मैंने कहा साइज मतलब स्टूल सैंपल कितना लिया है। मैंने कहा तोल के कौन लेता है रे? नहीं नहीं बोला फिर भी। मैंने कहा आठ ग्राम। अब आठ ग्राम सर कैसे तोलूं सैंपल को, स्टूल को ऐसे उठा के तराजू में आप कहूँ ये लग साढ़े सात रहा है, थोड़ा सा और चढ़ाओ <laughs> साढ़े सात थोड़ा और चढ़ाओ, कम पड़ रहा है, आठ, हाँ हाँ आठ, अब सही है, अब सही है, और आ रहा है, रोक लो, बाकी रोक लो, आठ ही चाहिए। ऐसा तो नहीं करेंगे ना। तो हम आठ ग्राम तो बोलते हैं, जनरल भाषा में बोलते हैं आठ ग्राम, पर आपसे पूछा जाए कि सर आठ ग्राम का अंदाज़ा बता दीजिए, थंब साइज जो जो दिख रहा है ना ये <laughs> इतना बड़ा चाहिए स्टूल। बोला सर लिक्विड हुआ तो फिर तू देख ले तेरे हिसाब से, सॉलिड की बात कर सकता हूँ मैं, थंब साइज के हिसाब से या तो आठ ग्राम या थंब के साइज का स्टूल लेते हैं, ठीक है बच्चे। और हाँ, इसमें आप जो टेम्परेचर आप ले रहे हो वो चार से आठ पे या फ्रोजन रख रहे हो तो माइनस ट्वेंटी पे, ऐसे कहते हैं रिवर्स कोल्ड चेन। इसमें आप किसको फॉलो करते हो, रिवर्स कोल्ड चेन को फॉलो करते हो। दो चेन है, एक तो सीधी चेन जिसमें इम्यूनाइजेशन में काम आती है और रिवर्स कोल्ड चेन सैंपल भेजने के लिए काम में आती है। समझ में आए बच्चे? सीएचओ के लिए कौन सा कंटेंट ज़्यादा पढ़ें? सीएचओ के लिए पढ़िए आप फंडामेंटल, पीडियाट्रिक, सारे पढ़िए, सारे पढ़िए, सब पढ़िए, <laughs> कोई सब्जेक्ट सारे इंपॉर्टेंट है। आजकल कहीं से भी आता है, फंडा, पीडिया, ओबीजी, सीएचएन और फार्मा, ये बहुत अच्छे से आते हैं। और आजकल तो लास्ट में एनाटमी बहुत भर के आई थी, एनाटमी आई थी एनएचएम के पेपर में खूब सारी, तो आपको पेपर का कोई पता नहीं बेटा, अच्छे से पढ़िए, ठीक है, ठीक है बच्चे। सो इन that situation आपने कहा ठीक है, तो हम कितना आठ ग्राम के आसपास उसको बना के भेज देते हैं। मैंने कहा चलो भेज तो देंगे आठ ग्राम के हिसाब से। एक बात बताइए आप, ये जो प्रोसेस है इसमें क्या किया है, मैंने कहा मैंने आप इसको रिवर्स कोल्ड चेन को फॉलो किया है, आप ये क्यों कर रहे हो इतनी मेहनत? मैंने कहा डिफरेंशिएट डायग्नोसिस करने के लिए फॉर एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस। मुझे ये देखना है कि पोलियो के अलावा पैरालिसिस और किसने करवाया। तो आप ये जो मेहनत कर रहे हो इसके पीछे का पर्पज क्या है? डिफरेंशिएट। क्या कर रहे हो? डिफरेंशिएट करना चाहते हो किसके बारे में? डायग्नोसिस के बारे में। किस किस में? Polio, polio and other causes, and other causes of acute flaccid paralysis. Polio और अदर कॉजेज में डायग्नोसिस करने के लिए मैं इसको काम में लेता हूं, किसको? एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस सर्विलेंस को मैं किस मेन पर्पस के लिए काम में लेता हूं? डिफरेंशिएट करना है डायग्नोसिस कि ये जो पैरालिसिस है ये पोलियो की वजह से हुआ है या दूसरे कॉजेज की वजह से हुआ है। क्या दूसरे कॉजेज भी करवा सकते हैं एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस? बिल्कुल करवा सकते हैं। तो एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस के कोई अदर कॉजेज के बारे में बता दीजिए। तो पैरालिसिस के अदर कॉजेज बता रहा हूं, वो आप लिस्ट बना के कॉपी में लिख लीजिएगा। अदर कॉजेज कौन कौन से हैं पोलियो के अलावा, आपने कहा बताओ। पहला non polio enterovirus, non polio enterovirus सत्तरवां और इकहत्तरवां, ये दोनों करवाते हैं क्या? Acute flaccid paralysis. West Nile virus ये भी करवाता है acute flaccid paralysis. Guillain Barre syndrome ये भी करवाता है एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस। और कौन सा? रेबीज वाला भी करवाता है acute flaccid paralysis. Varicella zoster भी करवाता है acute flaccid paralysis. Japanese encephalitis भी करवा सकता है एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस। ये कुछ और ऐसे कॉजेज हैं जो पोलियो तो नहीं है पर एक्यूट फ्लैसिड पैरालिसिस करवा सकते हैं। इन्हीं में अंतर करने के लिए कि पोलियो ने करवाया है या इन्होंने करवाया है, हम कहते हैं एएफपी सर्विलेंस को बनाया गया है। तो एएफपी सर्विलेंस को पीछे बनाने के पीछे अब एक पहले एक मैराथन बोली थी, अब दो मैराथन कर दी, अब रोज दौड़ूंगा मैं, ठीक है बच्चे, तुम्हारा बेड़ा पार हो जाएगा। दो मैराथन, तुम्हें पता है मैराथन में क्या होता है बच्चे, तुम्हारा कितना आसान है बोल पाना, नहीं बेटा, चलो कोई बात नहीं। ये सारे, ये सारे और भी कॉजेज है, तो ये बताता है कि एएफपी सर्विलेंस आप जो कर रहे हो वो क्यों कर रहे हो। एएफपी सर्विलेंस मुझे ये अंतर करना है कि ये जो फ्लैसिड पैरालिसिस हुआ है पोलियो की वजह से हुआ है या किसी और की वजह से हुआ है, उसके बारे में बात कर रहे हैं बच्चे। समय मीना लव फ्रॉम जी कौन एस एम एस जॉब पर, गॉड ब्लेस यू बच्चे, पढ़ते रहिए बच्चे।
सेकंड नंबर पे क्या लिखा है, West Nile virus, N I L E. Writing इतनी खराब है क्या मेरी यार, तुम तो बहुत ही बेइज्जती कर रहे हो भाई आज भाई की, तो दिल दुखा दिया तुम लोगों ने ऐसे कर करके यार। अब आ जाओ सीआरपीएफ के बारे में। सीआरपीएफ इसमें स्किल टेस्ट कर रहा है। स्किल टेस्ट के बारे में मैंने थोड़ी चीज़ पढ़ी थी, उसने कहा था इंस्ट्रूमेंट के बारे में बात करेगा। इंस्ट्रूमेंट में वो क्या बात करेगा मैं आपको बताता हूँ। इंस्ट्रूमेंट में सबसे पहले तो उसका नाम आपसे पूछेगा, इसका नाम क्या, और सबसे इंपॉर्टेंट इसका यूज पूछेगा। फिर ये पूछेगा ये इंस्ट्रूमेंट कौन से प्रोसीजर में काम आता है। तो बेटा जितने इंस्ट्रूमेंट पढ़ो ये तीन चीज़ें जरूर पढ़ लीजिएगा। आपने का नाम पढ़ लीजिएगा, उसका यूज पढ़ लीजिएगा, और वो कौन से प्रोसीजर में काम आ रहा है वहां पढ़ लीजिएगा। अच्छा है ना राकेश सैनी, तेरे तो कंपटीशन कम हो गया, सौ लोग कम हो गए तो तेरा नंबर आ जाएगा, अच्छी बात है ना बेटा, जितने कम पढ़े उतनी अच्छी बात। आपने कहा ठीक है, सो इन that situation आपने कहा नाम, अब इंस्ट्रूमेंट के अलावा फिर वो क्या पूछेगा, फिर वो प्रोसीजर पूछेगा। प्रोसीजर के बारे में क्वेश्चंस पूछेंगे। प्रोसीजर दो के सबसे इंपॉर्टेंट पढ़ लेना, एक तो एमएसएन के प्रोसीजर और एक फंडा के प्रोसीजर। अब एमएसएन के प्रोसीजर क्या होते हैं, जैसे कि आपको पता है ना, जैसे कि कोई डीपली होता है, जैसे कि डिफिब्रिलेटर का यूज कैसे करना होता है, ट्रिक, और आपसे पूछा जाए वेंटिलेटर में कैसे काम में लेगा, डायलिसिस के बारे में पूछ लेगा, ये सब एमएसएन के प्रोसीजर होते हैं। फंडा के प्रोसीजर ट्रेकेस्टोमी के बारे में पूछ लेगा, कोलोस्टोमी के बारे में पूछ लेगा। सर आपने जो गोस्वामी सर ने आपको सारे पढ़ा रखे हैं वो फंडा के सारे प्रोसीजर के बारे में। तो प्रोसीजर आप दो सब्जेक्ट के बहुत अच्छे से पढ़ के जाइएगा, एमएसएन के और फंडामेंटल के। इंस्ट्रूमेंट के नाम पढ़ के जाइएगा, यूज और कौन से प्रोसीजर में काम आता है, ये तीन चीज आप जरूर पढ़ के जाइएगा, ठीक है बच्चे। ममता का क्वेश्चन ठीक है, अब चलो ममता के क्वेश्चन का आंसर दे देता हूँ। एच आई वी है पॉजिटिव माँ, क्वेश्चन है ब्रेस्ट फीडिंग कराएगी कि नहीं कराएगी, ठीक है ममता, यही क्वेश्चन है तेरा। According to W H O developed country जो है वहां पर ब्रेस्ट फीडिंग कॉन्ट्राइंडिकेट है। जो डेवलपिंग कंट्री है डेवलपिंग कंट्रीज कौन सी हैं? भारत देश, पाकिस्तान, बांग्लादेश, ये सब डबल विकासशील देश हैं। यहाँ ब्रेस्ट फीडिंग दी जाती है, गिवन फॉर सिक्स मंथ, छः महीने के लिए ब्रेस्ट फीडिंग दी जाती है। डेवलप्ड कंट्री कौन सी है? यूएसए, यूके, ये जो हैं वो डेवलप्ड कंट्री है, वहाँ पर ब्रेस्ट फीडिंग मना है। पर डेवलपिंग कंट्री के अंदर कम से कम छः महीने के लिए आपको ब्रेस्ट फीडिंग करानी है। ठीक है बच्चे, हो गया। इंडिया में करवाते हैं क्योंकि इंडिया डेवलपिंग कंट्री है। और बताइए ममता बेटा, और कोई मेरे लायक सेवा हो तो बताओ। पीयूष शर्मा सर मेरा स्पेक्स है, मेडिकल में कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी? नहीं आएगी, चश्मा लगा के पढ़ लेना, आंसर सही आना चाहिए बस, गलत मत पढ़ दीजिएगा। अगला चलें अब, चलो कोई बात नहीं बच्चे, इंडिया में छः महीने के लिए करवानी है, ठीक है, छः महीने की ब्रेस्ट फीडिंग होनी होनी है। क्लियर बच्चे? चलो अगला क्वेश्चन, फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें और आंसर करें। अगला क्वेश्चन आपके सामने बच्चा, ऐसा क्यों है सर? सुनील जी इसलिए बेटा कि यूके वगैरह यूएस में अल्टरनेट ऑप्शन है ब्रेस्ट फीडिंग का। वहाँ पे जो ब्रेस्ट फीडिंग का जो जो न्यूट्रिएंट्स कंटेन है वहाँ पे वो चीज़ें ऑलरेडी अवेलेबल है, पैकेट के रूप में, किसी भी चीज़ के रूप में अवेलेबल है। इंडिया क्या है, डेवलपिंग कंट्री है, इसके पास वो रिसोर्सेज नहीं है जो माँ के दूध के सामान की पूर्ति कर सके। डेवलपिंग कंट्री में उनके पास ऐसे सामान हैं जो माँ के दूध के स्थान पे दोगे तो बच्चे को ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आएगी। पर हमारे पास नंगा नहाएगा क्या और निचोड़ेगा क्या, गरीब देश है, कुछ खाने को ज़्यादा है नहीं, माँ का दूध भी रोक दिया तो बच्चे के तो लग गए बड़े वाले। इसलिए फटाफट आंसर दीजिए। बहुत अच्छी बात। दामोदर ने कहा डी है, पीयूष ने कहा ए है, कीमत ने कहा बी है, भूपेंद्र का सी है, प्रिया का सी है, आदित्य आध्या का ए है, सोनी कुड़ी का सी है। सोनी कुड़ी खुद ही नाम रख लिया सोनी कुड़ी, किसी ने बोला सोनी कुड़ी बेटा तेरे को? खुद ही लोग सोनी कुड़ी बन रहे, देख रहे हो तुम लोग जलवे, पूछ मतलब किसी और को बोलने का मौका ही नहीं दे रहे सोनी कुड़ी। अब तेरा क्या क्वेश्चन है प्रियंका? यार मैं इतने कमेंट पढ़ भी नहीं पाता तुम क्वेश्चन ले आते हो। ए लैक्टोजन को मत बोल तू ब्रेस्ट फीडिंग का सब्स्टिट्यूट, क्या बात कर रहा है रे? राजस्थान में मिल्क बैंक ओपन हो गया, 2015 में ओपन हो गया, राजेंद्र राठौर ने सबसे पहले स्टार्ट किया था एसएमएस हॉस्पिटल में, स्टार्ट ही हुआ है, चीज़ें नहीं है। स्टार्ट तो बहुत कुछ हुआ भारत में, काम नहीं आ रहा।
ई डब्ल्यू एस वैलिड है? नहीं है valid E W S D S S में अभी तक तो ऐसा ही है। कुसुम ठीक। अरे भाई विष्णु बता तो दिया, 2015 में स्टार्ट हो गया, डॉक्टर राजेंद्र राठौड़ जी ने शुरू किया था मदर मिल्क बैंक, पहली मिल्क बैंक जयपुर में स्टार्ट की थी एसएमएस में। कौन है, कौन देने जा रहा है? तेरे घर के लोग जाते हैं क्या वहाँ दूध देने? कोई नहीं जाता। जाते हैं सौ में से दो लोग जाते हैं, उनकी इतनी है कि पूरी नहीं हो पाती। अब जब नहीं हो पाती तो कमी पड़ जाती, इसलिए हमने कहा जो अपने अपनी माँ का पी लो, इनके भरोसे मत रहो। जीवन धारा मनन एकदम सही कहा बेटा, ये हुई ना बात। आगे चलें। बारह साल की लड़की है, adequate intake of requirement water in litre, पानी की जरूरत कितनी पड़ेगी? बारह साल की लड़की है, लड़की बताना बहुत जरूरी है, लड़के में अलग होती है, लड़की में अलग होती है। तो आइए जरा पानी की रिक्वायरमेंट के बारे में प्रकाश डालते हैं। नया कंटेंट है, याद रखिएगा, भाई ने बताने आ रहा है तो सुन लीजिएगा। जीरो से लेके छः महीने की एज में, जीरो से लेके छः महीने की एज में इसे कितना लीटर पानी चाहिए? जितना डेटा बोल रहा हूँ सारा किसमें, लीटर में, तो जीरो पॉइंट सेवन लीटर चाहिए पर डे। इसको जीरो से लेके छः महीने के में जीरो पॉइंट यानी लगभग सात सौ एम एल चाहिए, इतना तो माँ दूध बना ही लेती है, तो इसके लिए तो काम बढ़िया है, एकदम धन्य हो गया ये। आपने कहा और बताओ, सात से लेके बारह महीने की एज में, सात से लेके बारह महीने की एज में इसको zero point eight M L, eight litre चाहिए पर डे, हाँ या ना? एट लीटर पर डे चाहिए। कुछ तो दूध से मिल जाएगा और कुछ मिल जाएगा कॉम्प्लीमेंट्री फूड से या बेवरेज से। ठीक है बच्चे, आपने कहा ठीक है। अब एक से लेके तीन साल के बच्चे के लिए, एक से लेके तीन साल के बच्चे के लिए one point three litre per day जाता है, one point three litre per day जाएगा तीन से लेके आठ साल के बच्चे के लिए। कॉपी में लिख ले, मेरी शक्ल देख रहा है क्या? बोला मज़ा तो आ रहा है पढ़ने में, क्या ही नया पढ़ा रहा, ऐसे ही कमाल करते तुम लोग। तीन से आठ साल में one point seven litre per day चाहिए। नौ से लेके तेरह साल की एज में, नौ से लेके तेरह साल की एज में अगर वो पुरुष है, पुरुष मतलब बॉय जो तुम देख रहे हो मुंह फाड़ के मेरी तरफ, इन्हें टू पॉइंट फोर लीटर दिया जाता है पर डे। और अगर वो स्त्री है, स्त्री है, नारी है जो सब पर भारी है, वो टू पॉइंट वन लीटर है, two point litre, two point one litre per day. अगर मैं बात करूं कि चौदह से अठारह साल की लड़की है, चौदह से अठारह साल का अगर लड़का है तो लड़के में कितना जाएगा? आंसर है तीन पॉइंट तीन litre, three point three litre per day जाएगा। और अगर वो लड़की है तो लड़की में कितना जाएगा? Two point three litre per day. इसको क्या चाहिए? लिक्विड चाहिए, फ्लूइड चाहिए। कब? जब चौदह से अठारह साल के बच्चे के बारे में बात कर रहे हैं। तो आपने कहा ठीक है सर, एक बात मैंने नोट की, स्त्री को पुरुष के कंपेयर में पानी कम चाहिए। मैंने कहा हाँ, और खून पीती है ना तो पानी कम ही पीती है वो, वो कम, क्योंकि इस मजाक कर रहा हूँ, ऐसे मत सोचना कि ऐसे कैसे बोल रहे हो। मतलब पानी कम पीती है महिला, स्त्री को, पुरुष को पानी की ज़रूरत ज़्यादा पड़ती है। घूमता भी बहुत ज़्यादा है, साइकिल भी कई चक्कर लगाता है कॉलोनी में, घर के आगे, पीजी के आगे, तो उसे पानी की रिक्वायरमेंट ज़्यादा होती है। स्त्री पड़ी रहती है, नार जो नारी है वो रहती है सुसुप्तावस्था में, लेटेंट फेज में रहती है, और पीने के लिए उसके बाद बहुत सी चीज़ें हैं, काहे को इतना पानी पिएगी। तो पुरुष बेचारा पानी पे डिपेंड है, इसलिए पानी थोड़ा ज़्यादा चाहिए, स्त्री में पानी थोड़ा कम चाहिए, ये बात ध्यान में रखिए। अब बारह साल की लड़की है, मैंने कहा बारह साल कहाँ आएंगे, मैंने कहा इस रेंज में आएंगे, तो मैंने कहा आंसर क्या जाएगा टू पॉइंट वन, आंसर गया टू पॉइंट वन, ये लो। <laughs> समझ में आ रहा है क्या रे सर? कभी लड़कियों की तारीफ कर दो, लड़कियां हमारे भारत में हमारी जननी, हमारी माता, हमारी बहन है, बहुत बढ़िया काम कर रही हैं। नारियों से, नारियों ने जितना कुर्बानी दी है ना इस देश में, ये बहुत बड़ी बात है। नारियों ने हमेशा कुछ न कुछ देश के लिए किया है। रानी झांसी की रानी लक्ष्मीबाई, उसने हमारे देश के लिए बहुत कुछ किया। Sarojini Naidu, Mother Teresa, Florence Nightingale, सब नारियों ने बहुत अच्छे से काम किया है। मैं नारियों के बहुत सम्मान करता हूँ। ये तो मैंने ऐसे ही आपको दिया कि भूल न जाओ, इसलिए इसको मैंने कहा याद करने का तरीका है कि स्त्री को ज़्यादा पानी नहीं चाहिए, कम पानी चाहिए, पुरुष को पानी थोड़ा ज़्यादा चाहिए, ऐसा कहा है मैंने। ऐसा कोई ज़्यादा बड़ा सीरियस नहीं लेना, ठीक है बच्चे, ऐसा दिल पे नहीं ले लेना कि सर ने ऐसा कैसे बोल दिया, कोई बात नहीं, कॉपी हो गई मार्केट में, होने तो कॉपी मार्केट में, ऐसे ही काम करना पड़ते। ठीक है कांता, मैंने दस मिनट, मैंने पाँच मिनट बोला है नारी के लिए अच्छा। अब तू ये ध्यान रखिएगा कि ना ऐसे मत बोलना कि कभी नारी के लिए अच्छा नहीं बोलते हो आप, हमेशा नारी के लिए अच्छा बोलता हूँ। नारी बहुत बढ़िया, सारा दुनिया ही नारी चला रही, आदमी चल रहा, देश पूरी दुनिया को स्त्री चला रही है, इंसान लड़का सिर्फ चल रहा है, चला कौन रही है? नारी। और ले बेटा कांता, कितनी भारी भारी बात बोली मैंने। अब आगे चलूं, two one two two point one litre के आगे चलें, ठीक है। Zahid Malik, God bless you बच्चे, बच्चे भगवान तेरा हमेशा खुश रखे, अच्छे से रखे। आगे चलें, बिल्कुल। एडल्ट का बता दीजिए गुरु, देख रहा ये लड़के का पेट नहीं भर रहा, मैं कहाँ तक बताए, पूरी लिस्ट भर गई, इसको एडल्ट का और चाहिए। ले भैया एडल्ट का भी ले ले, उन्नीस से सत्तर साल के बाद उन्नीस से सत्तर साल तक के लिए अगर लड़का है और लड़की है, लड़का लड़की काहे बोलूँ अब तो, अब मेल फीमेल ही बोल देता हूँ यार। अब लड़के लड़की तो बात ख़त्म हो गई, एक मेल है और एक फीमेल है, एक मेल है और एक ईमेल है। मेल को चाहिए थ्री पॉइंट सेवन लीटर और फीमेल को चाहिए two point seven litre per day. अब तू मत कहना कि कुछ दिया नहीं भाई ने, देखो मेरे दरबार से कोई खाली नहीं गया है। अब आपने कहा सत्तर साल के बाद बता तो, तो इसे लिख ले सत्तर प्लस, जब तक मरेगा तब तक इतना पानी चाहिए, ठीक है। अब <laughs> पैदा करने से लेके मरने तक का पानी बता दिया मैंने तेरे को, और तुझे क्या चाहिए मेरे से। एक बार इतने इतने अथाह ज्ञान को देने के पश्चात भी तुम्हें और ज्ञान चाहिए, ये बड़ा मुझे बढ़िया लगता है यार। फिर तुम छोटे मोटे मास्टर तुम्हें झेल नहीं पाते होंगे यार, छोटे मोटे मास्टर कहाँ झेल पाते होंगे तुम्हें, राइबोफ्लेविन वाले। ऐसे बच्चों को जो इतना अथाह ज्ञान दिया उसके बाद उसने कहा एक एडल्ट का और बता देते तो मजा आ जाता। मैंने कहा ये काम भी बढ़िया है। Kusum Bharti God bless you बेटा। अब समझ में आया, थ्री पॉइंट सेवन है और फीमेल का टू पॉइंट सेवन है। और तू कहे तो कबर के बता दूं कि कबर में कितना पानी चढ़ाते हैं, हैं? कबर का बता दूं, कबर में कितना पानी चढ़ाएंगे रोज, स्त्री है तो कितना और पुरुष है तो कितना, बताऊं कबर में? नहीं ना, ठीक है फिर कबर हटा देते हैं। तो जिंदा रहने तक का ही पानी बता दिया मैंने तेरे को, ठीक है भाई। सत्तर के बाद ग्लूकोज चाहिए। <laughs> अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन बच्चे, स्वप्निल बच्चे गॉड ब्लेस यू बेटा। <laughs> मतलब अर्थी में घी बता दीजिए कितना डालते हैं। <laughs> वो क्या है भाया, बताओ फटाफट। खुर्दिया भरत, क्या चाहिए तेरे को पुरुष के बारे में बता। पुरुष बहुत ही सॉफ्ट नेचर का व्यक्ति होता है, बहुत कोमल प्रकृति का व्यक्ति होता है। पुरुष को पागल बनाना बहुत आसान है, दुनिया बना ही रही है। दिख रहा है क्या? अब तो मैं पीछे उठ गया, दिख रहा होगा।
जल्दी बताओ फटाफट, मैं और नीचे हो गया, जल्दी आंसर करो सारे बच्चे। A nurse in newborn nursery is performing an assessment of newborn infant. The nurse is preparing for measure the head circumference at infant. The, the nurse would most appropriately, nurse को सबसे ज़्यादा क्या करना चाहिए, मोस्ट अप्रोप्रिएटली की बात कर रहा है बच्चे। Wrap the tape measure around the infant head and measure just above the eyebrows. आपने कहा मतलब wrap the tape measure around the neck, ये कह रहा है हेड के चारों तरफ लपेट दीजिए और आईब्रो के पूरे ले जाइए। मैं हेड तो इतना बड़ा है, एक एग्जैक्ट जगह बता, खाली हेड बोलने से काम नहीं चलेगा। Place the tape measure under the infant head, ये कह रहा है सर के नीचे लगा दीजिए, तो भाई सर के नीचे लगाना है, खोपड़ी नापनी है कि गर्दन नापना है, बेस ऑफ स्कल पे नापना है। ये कह रहा है यहाँ लगा दीजिए, यहाँ यहाँ करके क्या नापेगा भाई, सोने की चेन गिफ्ट करेगा क्या बाद में इसको, जो गला नाप रहा है इसका। Place the tape measure under the infant head, wrap around the occiput. Occiput सबसे प्रोमिनेंट पार्ट होता है, उभरा हुआ, तो यहाँ से गुजरना चाहिए, बिल्कुल सही कहा। कान के ऊपर से टच करना चाहिए, बिल्कुल सही कहा। आईब्रो पे जाके मिलना चाहिए, बिल्कुल सही कहा। एक नंबर बात बोली इस लड़के ने। Just above the eye, answer क्या है बेटा, सी। आपने कहा कैसे नापने की कह रहा है, मैंने कहा देख ऑक्सीपुट के पीछे से कवर करता हुआ, कान के ऊपर से जाता हुआ, आईब्रो के ऊपर को टच करे, ये बेस्ट है तरीका किसको नापने का, हेड सरकमफ्रेंस को नापने का। एट बर्थ, एट बर्थ इसकी रेंज होती है बच्चे, बत-, इसकी रेंज होती है 33 से 35 सेंटीमीटर। कितना होती है, 33 से 35 सेंटीमीटर एक साल की एज में। एक साल की एज में head circumference is equal to हो जाता है चेस्ट सरकमफ्रेंस के, ये बात याद रखिएगा। मैं मर जाऊंगा कि क्या कह रहा है वे, अबे ये क्या था, वरना मैं मर जाऊंगा। सर सी एच एन की क्लास ले लो वरना मैं मर जाऊंगा प्लीज। <laughs> यार तू तो हद ही कर दी तूने तो, हैं, मर जाएगा। मेरे सी एच एन के ले तो चुका हूं मैराथन में। <laughs> ऐसे मत कर भाई, मरना नहीं है जिंदगी में। काय का मैराथन, तेरी जान के लिए तो मैं है ना पूरे दिन दौड़ जाऊं, ऐसे मत कर। मैंने ले रखी है सी एच एन की मैराथन, ठीक है। महावीर मीना तू पढ़ ले, मुझे पता है इतने बेहतरीन शेर ला रहा है तू।
ठीक है, चलो बेटा न्यू बैच स्टार्ट होगा तो आपके पास इन्फॉर्मेशन आ जाएगी, ठीक है, अभी इन्फॉर्मेशन नहीं है उसकी। अर्चना, गॉड ब्लेस यू बच्चे, ठीक है। कितने राजपाल यादव हो रहा, जय हो भाई। अरे ले लूंगा मैराथन यार, ले लूंगा, अब रुक जाओ, मैराथन ले लेंगे, पढ़ने दो, अभी पढ़ा तो लूँ, एक शायरी हो जाए। चलो एक शायरी सुनो, ठीक है, पढ़ते रहेंगे, इसको सुनो। सुननी है? किस किस को सुननी है चलो बताओ। थोड़ी सी सेंटी है, चलेगी ना, बट वैलेंटाइन डे के हिसाब से थोड़ी सा सेंटी हो जाएगी, बट कोई ना, ठीक है। तो मैं जो बोलने जा रहा हूं उसको बहुत ध्यान से सुनो। करें स्टार्ट? इरशाद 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 इरशाद। प्रिया तोमर बेटा पढ़ लिया तेरा मैसेज, ठीक है। चलो एक शायरी सुनना, ढंग से अच्छे सुनना, ठीक है बच्चे। वो मुझे अपने मेहंदी वाले हाथ दिखा के रोई, वो मुझे अपने मेहंदी वाले हाथ दिखा के रोई, मैं किसी और की हो रही हूँ, वो मुझे ये बता के रोई। जब मैंने उससे पूछा कि कौन है वो खुशनसीब, जब मैंने उससे पूछा कि कौन है वो खुशनसीब, वो मुझे मेहंदी से लिखा हुआ उसका नाम दिखा के रोई। जब जाना उसने मेरे गिरते आंसुओं का सबब, जब जाना उसने मेरे गिरते हुए आंसुओं का सबब, वो मेरे गिरते आंसू अपनी हथेली पे सजा के रोई, वो मेरे गिरते आंसू अपनी हथेली पे सजा के रोई। और गमे जुदाई से कहीं फट न जाए मेरा सीना, और गमे जुदाई से कहीं फट न जाए मेरा सीना, वो खुद हंसते हंसते मुझे मुझे हंसा के रोई। और शायद वाकिफ थी वो इस आखिरी मुलाकात की अहमियत से, और शायद वाकिफ थी वो इस आखिरी मुलाकात की अहमियत से, इसलिए फ़कत आखिरी बार वो मुझे अपने सीने से लगा के रोई। ठीक है बच्चों, ओके चलें अब।
करें स्टार्ट? गुड। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। चलो फटाफट क्वेश्चन करो, फटाफट बच्चे का आंसर करें, सारे बच्चे, कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं रहेगा। Which of the following not the component of definition of safe and wholesome water? निम्न में से कौन सी चीज सेफ वाटर या होलसम वाटर की डेफिनेशन में नहीं आती? निम्न में से कौन सी चीज है जो सेफ वाटर की डेफिनेशन में नहीं आती? अब आपने कहा सेफ वाटर क्या होता है उसके बारे में बात करते हैं। सेफ वाटर यानी जो ह्यूमन कंज्यूमेबल वाटर है वो कैसा होता है, उसमें क्या क्या खूबी होनी चाहिए, उसमें जो खूबियां हैं, उसके जो कैरेक्टरिस्टिक हैं वो आप याद रखिएगा। एक अच्छे पानी की क्या क्या खूबियां होती हैं, पीने वाले पानी की, शुद्ध पानी की क्या क्या होती हैं, दैट इज फ्री फ्रॉम, लिखते जाओ बेटा काम आएगा, free from pathogenic, free from pathogenic agents, pathogenic agents से फ्री होती है, ठीक है। और बताओ, फ्री फ्रॉम हार्मफुल केमिकल, वो हार्मफुल केमिकल से भी फ्री होता है, ठीक है।
और क्या होता है, उसका प्लीजेंट टेस्ट होता है। क्या होता है, प्लीजेंट टेस्ट होता है। किसका, उसी पानी का जो हम पीते हैं, हाँ या ना। और प्लीजेंट टेस्ट होता है और इसकी स्मेल अच्छी होती है, टेस्ट भी प्लीजेंट है, स्मेल भी इसकी प्लीजेंट होती है। एंड फ्री फ्रॉम कलर, और किसी कलर का नहीं होता, फ्री फ्रॉम कलर, किसी पर्टिकुलर कलर का नहीं होता वो, ठीक है। और वो यूज आता है, यूजेबल होता है किसके लिए, फॉर डोमेस्टिक वर्क, यानी डोमेस्टिक कामों में हेल्प करता है, यानी हेल्पफुल होता है। ये सारी खूबियां उसकी हैं जो पानी पीने लायक शुद्ध होता है, ये सारी खूबियां उसकी हैं। अब आपको ये देखना है कि इस क्वेश्चन में से कौन सी नहीं थी, तो क्या वो कौन सी है जो शामिल नहीं है। फ्री फ्रॉम पैथोजेनिक एजेंट नहीं, ये तो शामिल है। यूजेबल डोमेस्टिक पर्पज, ये भी शामिल है। फ्री फ्रॉम हार्मफुल केमिकल, ये भी शामिल है। आंसर जाएगा सी, नॉट नेसेसरी कलरलेस, कोई जरूरी नहीं है कि कलरलेस हो, बट कोई कलर पर्टिकुलर नहीं होना चाहिए। आंसर बेटा क्या जाएगा, सी। इसके हिसाब से आंसर क्या जाएगा, सी। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई बच्चे। Tridev Dangi, God bless you बच्चे। Chaudhary nursing, God bless you बच्चे। ठीक है, चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें। फटाफट क्वेश्चन पढ़ें और आंसर करें। कोई बच्चा बिना आंसर करे नहीं जाएगा, याद रखिएगा। हर बच्चे को कमेंट बॉक्स में आंसर करना है, because that is the thing. Our study, our hard work always pays, remember that. Rahul किसके बारे में बताऊं बेटा, राहुल बता क्या पूछना है। सीआरपीएफ, सीआरपीएफ में बासठ मार्क्स थे रिटन एग्जाम में, स्किल क्वालिफाई हुआ है, चांस है क्या ईडब्ल्यूएस? पहले स्किल तो क्वालिफाई कर ले बच्चे, बिल्कुल हो जाएगा ईडब्ल्यूएस में सौ परसेंट हो जाएगा बासठ में, क्यों परेशान हो रहा है राहुल, मेहनत कर बच्चे। NORCET, गॉड ब्लेस यू बच्चे। अंकिता सर हम, हम आपकी क्लास में न्यू स्टूडेंट है, वेलकम बेटा नए स्टूडेंट का, पुरानों से मिलते रहो।
ठीक है बच्चे, चलो। A postpartum nurse is providing instruction to the mother of a newborn infant with hyperbilirubinemia who is being breastfeed. Breastfeed कर रहा है, उसे हाइपर बिलिरुबिनीमिया हो गया। The nurse provide which most appropriate instruction to the mother. अब बताइए ये कैसे हो गया? आपने कहा sir the providing the mother to newborn infant with hyperbilirubin who is being breastfeed, the provide which of the appropriate instruction to the mother, कौन सा अप्रोप्रिएट इंस्ट्रक्शन मां को देना चाहिए? अब आपने कहा क्वेश्चन देखिए, switch the bottle feeding the baby for two week, नहीं दो वीक तक इस बच्चे को बोतल फीडिंग कर दें। तुझे कैसे लग गया कि ब्रेस्ट मिल्क जॉन्डिस है? मुझे तो नहीं लगा, मुझे लगा ब्रेस्ट फीडिंग जॉन्डिस है। दूध पीने के बाद भी तो जॉन्डिस हो सकता है क्योंकि दूध सफिशिएंट नहीं होता है। स्टॉप ब्रेस्ट फीडिंग, नहीं नहीं नहीं, एंड परमानेंटली, ये तो अनर्थ लिख दिया इसने, ऐसा थोड़ी करते हैं, ये तो गलत है कि परमानेंटली बोतल पिलाओ, माँ का दूध ही बंद कर दो। Feed the newborn infant less frequently, less frequently नहीं करते बेटा, जब दूध की कमी होती है तो मोर फ्रिक्वेंटली करते हैं, more frequently every two to four hour. तो ये आंसर ज़्यादा सही है, हर दो घंटे में बच्चे को दूध पिलाइए, एकदम बढ़िया है। तो आंसर क्या चला गया बेटा? डी। बड़ा ही इजी सा क्वेश्चन था पर आप लोगों के लिए बहुत अच्छा था। अगला बच्चे, immoral traffic prevention act was first passed in, ये पूछ रहा है इमोरल ट्रैफिक, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो होती है, अगवा करके बेचना लोगों को, पता है ना ह्यूमन ट्रैफिकिंग क्या होती है? देह व्यापार के लड़कियों को चुरा के लाते हैं, लड़कियों को बेच देते हैं, फिर बेचारी वो देह व्यापार में लग जाती है for the prostitution, that is then they supply for the other nation also and in the Delhi and the red light area जहाँ होते हैं वहाँ उनको भेज दिया जाता है बेचारों को। और ये एक, एक एक्ट के तहत इसको रोकने की कोशिश की गई है। तो एक्ट सबसे पहले कब बनाया गया उसके बारे में बात करनी है। तो आप बताइए फटाफट कब बनाया गया वो act? The Immoral Traffic Act was first passed in, Immoral Traffic Act the first passed in, बताओ बेटा कब पास हुआ ये एक्ट?
हाँ चलो आंसर है देश आजाद, तूने डी कहते आजाद उन्नीस सौ सैंतालीस आजाद होते ही लग गए थे किस काम में, और भी तो काम थे। क्या आंसर है फिर? आंसर है 1956, 1956 में हुआ था ये एक्ट को, immoral traffic prevention act first passed in government by 1956। आपने कहा इसका एम क्या था, इस एक्ट को बनाने के पीछे का एम क्या था? मैंने कहा arresting the trafficking of people and sexual exploitation for the commercial purpose like organise prostitution. ये जो कमर्शियल पर्पज के लिए सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन था, वैसे लोगों को ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो होती है ना, एक तो होती है ह्यूमन ट्रैफिकिंग, दे अरे लोगों को है ना अगवा करना होता है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग कहते हैं। क्या कहते हैं? अगवा करके बेचना। ह्यूमन ट्रैफिकिंग का, ह्यूमन ट्रैफिकिंग जो हुई है इसमें क्या करते हैं, ऑफ द पीपल, पीपल की जो ह्यूमन ट्रैफिकिंग होती थी उसको रोकने के लिए एक ये बनाया, और सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन को रोकने के लिए, सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन, एक्सप्लोइटेशन को रोकने के लिए ये जो एक्ट बनाया गया था, इसमें कहा था कमर्शियल पर्पज के लिए सेक्सुअल एक्सप्लोइटेशन अलाउ नहीं है, ह्यूमन ट्रैफिकिंग अलाउ नहीं है, और इसको अमेंडेड, इसमें संशोधन किया था। आंसर है 1986 में इसमें अमेंडेड किया गया था। समझ में आ रहा है? Amended by the in which amended कब हुआ था? 1986 में, और आया कब था? 1956 में, human trafficking act. I hope आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी। वेरी गुड। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िए और आंसर करिए। मेरी क्लास बेटा डेली नहीं आती अमिता, मेरी क्लास वीकली में एक बार आती है, वीक में एक बार आती है, वो सैटरडे संडे मोस्ट प्रॉब्ली होती है, बाकी फिक्स नहीं है। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, आपके पास नोटिफिकेशन आ जाएगा। और घंटी को जो बगल में घंटा है उसको दबा दीजिएगा, उस घंटे को दबाने से अपने आप बेल आइकन है ना बगल में, उसको दबा दीजिए तो इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी आपको। और जिन्होंने अभी तक क्लास को लाइक नहीं करा वो सही समय का वेट कर रहे हैं, सही समय बेटा एग्जाम का रिजल्ट बताएगा सही समय और गलत समय के बारे में, तो फटाफट क्लास को लाइक करो, समझते रहिएगा। क्या हुआ मेडिको लीगल सर, बारह घंटे की मैराथन क्लास ले लीजिए सी एच एन की। बेटा मैं ले चुका हूँ, बारह घंटे के क्यों चाहिए तेरे को? बारह घंटे ज़्यादा नहीं हो जाते हैं? लोग सात घंटे में हाँफ जाते हैं, छः घंटे में हाँफ जाते हैं, तुम मुझसे बारह घंटे की एक्सपेक्टेशन क्यों कर रहा बेटा? तुझे ऐसा क्या लगता है मेरे अंदर के बारह घंटे में बोल पाऊंगा? कोशिश करेंगे बेटा क्लास की, पर बारह घंटे के बारे में फिक्स नहीं है, ठीक है। थोड़ा बहुत तो पढ़ाएंगे आपको। अब तुम्हें मुझसे इतनी उम्मीद हो गई है कि मेरी तीन घंटे की क्लास तुम्हें क्लास लगती है। अबे मैराथन है बाकी कोचिंग वालों के लिए ये, अभी जो पढ़ा रहा हूँ मैराथन चल रहा है, इसी को मैराथन कहते हैं वो लोग। दो दो घंटे पढ़ा कहते हैं मैराथन क्लास, महा मैराथन क्लास। अभी तो बताया था मैंने स्किल टेस्ट के लिए बच्चे कहाँ से पढ़े बेटा, जहाँ प्रोसीजर दे रखे हैं और सब आपके इंस्ट्रूमेंट दे रखे हैं वहाँ से पढ़ लीजिए।
An estimate poverty line the expenditure required urban area for the daily calorie intake per person. ये कह रहा है कि अर्बन लो अर्बन पीपल में जो बिलो पॉवर्टी लाइन होते हैं इनके लिए कितनी calorie intake per day enough होता है अर्बन यानी शहरों के लिए। तो एक बात पहले ये बता दे, बिलो पॉवर्टी लाइन है क्या? बीपीएल। मैंने कहा गरीबी रेखा के नीचे, गरीबी रेखा वाले किस में आते हैं? मैंने कहा अर्बन में भी होते हैं और रूरल में भी होते हैं, गाँव में भी गरीब हैं, शहरों में भी गरीब हैं। गरीब कई प्रकार के होते हैं। आपने कहा अर्बन में गरीब किसे माना जाएगा? अर्बन में गरीब उसे माना जाएगा जिसकी इनकम, जिसकी पर डे की इनकम सैंतालीस रुपये से कम है, लेस देन फोर्टी सेवन रुपी, जिसके पर डे की इनकम सैंतालीस रुपये से कम है वो गरीब माना जाता है, बीपीएल माना जाता है, बिलो पॉवर्टी लाइन। और रूरल में किन्हें मानते हैं? जिनकी इनकम बत्तीस रुपये से पर कम है। देख रहे हो तुम, गवर्नमेंट पता नहीं अंधी खा रखी है या भांगे पकौड़े खा के नियम बनाती है। कह रही बत्तीस तैंतीस रुपये कमाने वाला गांव का आदमी अमीर मानती है गवर्नमेंट, और पचास रुपये कमाने वाला शहर का आदमी इसे अमीर मानती है। ये सरकार है कि इसने कौन से पकौड़े खाए थे, भांग के खाए कि नशे में रहते हैं ये लोग ऐसी बनाने से पहले। आप सोचो ना, सैंतालीस रुपये कमाने वाला व्यक्ति अमीर है, सैंतालीस से कम कमाने वाला गरीब है शहरों में, और बत्तीस से कम कमाने वाला गरीब है गांव में। ऐसे ये कह रहे हैं बड़े बड़े लोग। आपने कहा चलो हमें करना भी क्या, हम तो वो बोलेंगे जो सरकार बोल रही है। तो आपने कहा ठीक है, तो अर्बन में कितनी कैलोरी चाहिए, अर्बन में कितनी कैलोरी कम से कम चाहिए? आंसर है इक्कीस सौ किलो कैलोरी। आपने कहा गांव में, मैंने कहा चौबीस सौ किलो कैलोरी। तो एक गांव में चाहिए चौबीस सौ और शहरों में चाहिए इक्कीस सौ। इसने शहर का पूछा था, मैंने आंसर दे दिया इक्कीस सौ किलो कैलोरी। क्या इतनी सी बात आपको समझ में आ रही है बच्चे? तो अर्बन में कितनी चाहिए? अर्बन में चाहिए इक्कीस सौ और और गांव में चाहिए चौबीस सौ। गांव के लोगों को तो देख खेती बाड़ी का बाहर है बेचारे, खेत में हल जोतना, हल की बात कर रहा हूँ मैं, खेतों में हल चलाना, ये सही वर्ड रहेगा। और बेचारे अनाज काटना, बहुत सी चीज़ें समझ में आ रहा। तो बहुत से काम होते हैं। तो अर्बन में इक्कीस सौ और गाँव में चौबीस सौ, इतनी कैलोरी चाहिए। ठीक है बच्चे, <laughs> ठीक है बच्चे, चलो अगला क्वेश्चन। तो next question on screen, fast question को पढ़े और आंसर करें सारे बच्चे। हर बच्चे को आंसर करना है, ये बात ध्यान में रखिएगा, कोई बच्चा अब नहीं रहेगा बिना आंसर करे। Each and every student give the right answer. फटाफट सारे बच्चे आंसर करें।
Nurse Christine is planning a client education program for sickle cell disease. See sickle cell disease in children, which of the following intervention will include the care plan? कौन सा इंटरवेंशन इसमें शामिल करने की बात कर रहा है? Observation of imposed fluid restriction, गलत बात है, रेस्ट्रिक्शन नहीं करते भैया, ऐसी कैसी बातें कर रहे हो तुम, क्वेश्चन को पढ़ तो लो लपक के, रेस्ट्रिक्शन नहीं करते, एक्स्ट्रा फ्लूइड देते हैं, एक्स्ट्रा फ्लूइड देते हैं भैया, सिकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए पानी ज़्यादा दिया जाता है, हाँ या ना? सिकलिंग को प्रिवेंट करने के लिए पानी ज़्यादा दिया जाता है। आपने कहा बताइए कितना देते हैं, 2250 एम एल पर डे पानी दिया जाता है एक बच्चे को, याद रखिएगा। अच्छा इतना पानी, मैंने कहा वही तो एक्स्ट्रा फ्लूइड देते हैं, तो रेस्ट्रिक्शन नहीं करते, घोर गलत बात है, ऐसा नहीं करते। Administration anticoagulant to prevent sickling, anticoagulant लगाने से क्लॉट नहीं बनता, सिकलिंग के बारे में कोई रोल नहीं है एंटीकोएगुलेंट का, बिल्कुल अखंड बात गलत है, कोई प्रकार का लेना देना है नहीं। मतलब सिकलिंग को आप नहीं रोक सकते एंटीकोएगुलेंट को लगाने से, एंटीकोएगुलेंट से आप क्लॉटिंग को रोक सकते हो। सर आप मुझसे बहुत उम्मीद थी, पर आपने डेट बता दीजिए कब लेंगे सी एच एन की मैं। अरे यार तू भाई मैं डेट कैसे, तू कहीं जा रहा है क्या मेडिको प्लानेट? तू रोज नहीं आता, तेरे पास मैसेज आता है ना, क्लास आती है, तो डेट क्या बताऊं, जब तुझे दो दिन पहले पता चल जाएगा भाई की मैराथन होने वाली है, होगी मैराथन तो मैं बता दूंगा तुझे, तू परेशान मत हो बिल्कुल भी, ठीक है। ओके चलें आगे। Avoidance of use of opioid, opioid pain killer है, इसको अवॉइड करने से भी क्या होगा, पेन किलर है तो पेन हो रहा है तो देनी पड़ेगी, नहीं है तो नहीं देंगे आप, ठीक है बच्चे। इसका मतलब ये आप health teaching to reduce the sickling, बिल्कुल हेल्थ टीचिंग ही इसका बेस्ट है, इलाज तो इसका वैसे ही पॉसिबल नहीं है। मैं बता दूं आपको sickle cell disease non curable है, इसका कोई इलाज पूरी तरीके से नहीं है। तो फिर मतलब तो आप इलाज क्या कर रहे हो, सिम्टोमेटिक इलाज ही कर सकता हूँ मैं इसका, जो सिम्टम्स हैं उसको ठीक कर सकता हूँ, क्योंकि जीन, जीन प्रॉब्लम है और सिम्टोमेटिक ट्रीटमेंट ही पॉसिबल है, इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं होता है। इसलिए आपको हेल्थ टीचिंग देके आपको रिक-, आपको सिकलिंग के चांसेस को कम करना है और इसी के लिए आपको, आपको काम करना है। समझ आ रहा है बच्चे? बिल्कुल जीन थेरेपी इंडिया में होती नहीं, तो आंसर क्या जाएगा इसका ए। चलो अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें, फटाफट क्वेश्चन को पढ़े और आंसर करें।
फटाफट क्वेश्चन को पढ़ें सारे बच्चे। Which of the following true regarding the chlorination of water? निम्न में से कौन सा कथन सत्य है? प्रियंका ने कहा बी है, सुनील ने कहा डी है, दीक्षा ने कहा ए है, ओम प्रकाश ने कहा डी है, चारू का ए है, सैनी का ए है, मंजीत का डी है। फटाफट मैं सब कमेंट्स पढ़ रहा हूँ, मैं देखना चाहता हूँ कौन से जिंदे कौन से मर गए। महिमा का बी है, प्रीति का ए है, वैभव का ए है, राज का बी है, पारुल का ए, दिनेश का ए, ओम प्रकाश का डी, भावी का डी, आर एन का सी, दामोदर का ए है, आर एन के का सी है, सौरभ का डी है, मोही का डी है और शेर सिंह का सी है, अंकुर का ए है, मोनिका का डी है, जाहिद का बी है, गजेंद्र का डी है, स्वप्निल का ए है, कांता का बी है, ओम प्रकाश का डी है, स्वप्निल का ए है, बहुत अच्छे, नरसिंह का ए, साम्या का डी, अंशुल का डी, राज का ए, नर्सिंग ऑफिसर, बहुत बढ़िया। I want to see each and every, that's why I comment the comment box and each and every student those are not giving the right answer, they are sitting quiet and they are wait for the failure, again one more failure for your exam. If you are not giving the right answer then no use to study. मत पढ़िए, तुम लायक ही नहीं हो पढ़ने के अगर तुम कमेंट नहीं कर रहे हो तो। कमेंट नहीं करके लास्ट बन के बैठे हो तो बैठे रहो, तुम्हारा तो वैसे भी कुछ नहीं होना। जो कमेंट करेगा, जो जो उसमें दम होगा ये कहने का कि मेरा सही होगा गलत होगा, बात की बात है, पर मैं एक बार आंसर जरूर दूंगा। अब आपने कहा ठीक है सर, मेरा नहीं पढ़ते, तेरा नहीं पढ़ते, तेरा क्या खास लटका रहा है तेरे में भाई। वैष्णवी सिंह, मेरा बेटा पढ़ लिया मैंने वैष्णवी सिंह आपका कमेंट, ठीक है बच्चे चलो। Which of the following true regarding chlorination of water? कौन सा कथन क्लोरिनेशन के बारे में सच है? तो आपने कहा hypochlorite ion mainly responsible for disinfectant activity. Hypochlorite ion mainly responsible, क्या ये बात सच है कि हाइपोक्लोराइड आयन मेनली रेस्पॉन्सिबल होते हैं for the which one is disinfectant activity? आपने कहा नहीं नहीं नहीं, ऐसा नहीं होता है, हाइपोक्लोराइड आयन नहीं होते हैं। डिसइंफेक्टेंट के लिए मेनली जो जरूरी होता है, मेनली जो रेस्पॉन्सिबल होता है, लिख लीजिएगा कॉपी में, भाई आया तो बता के जाएगा कौन सा है, हाइपोक्लोरस आयन। हाइपोक्लोराइड आयन इतने इफेक्टिव नहीं होते, याद रखिएगा हाइपोक्लोरस एसिड जो है वो ज़्यादा इफेक्टिव होता है। तो कोई पूछा जाए कौन रेस्पॉन्सिबल है, हाइपोक्लोरस एसिड। क्या है बच्चे, हाइपोक्लोरस एसिड, ये आपको याद रखना है, क्लोरस एसिड ये है मेनली जिम्मेदार, हाइपोक्लोराइड आयन मेनली जिम्मेदार नहीं होते। तो ये कथन पूर्ण रूप से गलत है।
आपने कहा ऐसा, मैंने कहा ये 70 से 80 टाइम्स मोर इफेक्टिव होता है, ये ले मोर इफेक्ट, 70 से 80 गुना ज़्यादा इफेक्टिव होता है किससे? हाइपोक्लोराइड आयन से। क्या पहला सेंटेंस मैंने गलत बता दिया? बिल्कुल गलत हो गया। तो डी वाले तो शांत हो गए क्योंकि ये एकदम से गलत है और मुझे सही चीज ढूंढनी है। मैंने कहा ठीक है। इट किल कौन? Chlorination. It kill bacteria, virus, spore and slimes. ये बैक्टीरिया, वायरस, स्पोर्स और स्लाइम को मारता है। आपने कहा कौन मारता है? क्लोरीनेशन मारता है। और कौन मारता है बे? आपने कहा अच्छा अच्छा अच्छा, किस किस को मारता है? बैक्टीरिया को, वायरस को, स्पोर्स को, स्लाइम को, सबको मारता है। बट बैक्टीरिया को मारता है, मारता है, वायरस को मारता है, मारता है, स्पोर को मारता है, नहीं मारता। स्पोर को ये नहीं मारता, स्पोर क्लोरिनेशन से कोई डैमेज नहीं होते। इसका मतलब ये हुआ स्पोर पर क्लोरिनेशन का कोई असर नहीं होता। अगर ये लिखा है तो ये कथन गलत है और गलत को मैं सही नहीं मानूंगा, तो सी वाले भी गलत हो गए। स्पोरिसाइडल हो सकता है पर बहुत हाई डोज क्लोरिनेशन में होता है, नॉर्मली स्पोर्स को ये नहीं मारता। हाई डोज को मैं मारेगा, हाई डोज का वो लिख के देगा हाई डोज। नॉर्मली क्लोरिनेशन से स्पोर्स नहीं मरते। ये बात सेंटेंस कान को एकदम फिक्स कर लीजिए आप। मैंने कहा ये भी गया। शाहरुख बिल्कुल बेटा तेरी कमेंट शो होती है। शाहरुख जी आपकी कमेंट क्यों नहीं होगी बेटा, बिल्कुल हो रही है। बताओ क्या आदेश है मेरे लिए, क्या इतना याद रह गया? मैंने कहा ठीक है, तो इसका मतलब ये भी गलत है। और बताइए, chlorine act best when pH water is 7। ये कह रहा है क्लोरीन जो है वो बेस्ट तब काम करती है जब वाटर का पीएच 7 हो। तो बच्चे याद रखना, जब वाटर का पीएच 1.5 से 7 होता है तब क्लोरिनेशन अपना बेस्ट असर दिखाता है। इसका मतलब ये वाला कथन सत्य है और जो सत्य है वो मैंने चुन लिया। आपने कहा ठीक है, इसका मतलब क्लोरीन बेस्ट काम कब करेगा? जब वो पीएच 6.5 से 7 के बीच में होगा। तो 7 वाला आंसर मिल गया, अराउंड 7 बोल रहा है, 7 के आसपास, तो 6.5 से 7 के बीच में इसका असर बेस्ट आता है। इसका मतलब, इसका मतलब आंसर क्या आ गया? बी। अब आपने कहा ए में क्या, और orthotolidine test measure only combined chlorine. आपको अच्छे से पता है कि ऑर्थोटोलिन टेस्ट किसको मीजर करता है, जिसे नहीं पता वो मैं बता चुका हूं। ओटी टेस्ट कहते हैं इसे, क्या कहते हैं? ओटी टेस्ट कहते हैं। ऑर्थोटोलिडिन टेस्ट किसको मीजर करता है? आंसर ये दोनों को मीजर करता है, ये फ्री क्लोरीन को भी मीजर करता है और ये कंबाइंड प्रोटीन, कंबाइंड क्लोरीन को भी मीजर करता है। तो किस किस को मीजर कर रहा है? फ्री क्लोरीन को और कंबाइंड क्लोरीन को मीजर करता है कौन? ऑर्थोटोलिडिन टेस्ट। ये सिर्फ कंबाइंड को मीजर नहीं करता, ये फ्री को भी मीजर करता है। आई होप आपको मेरी सेंटेंस समझ में आ गया होगा, इसलिए मैंने आपको बताया था।
But sir chlorination more than seven पर करते हैं? नहीं करते, क्लोरिनेशन सेवन के अराउंड पे करते हैं, थोड़ा बहुत सात पॉइंट से ज़्यादा, सात के आसपास, सात से थोड़ा ज़्यादा, सात से थोड़ा कम, सात के आसपास करते हैं, अराउंड सेवन बोली है मैंने। समझ आया बच्चे? चलें, क्या इतनी सी चीज आपको समझ में आ गई? बिल्कुल आ गई बच्चे। आपने कहा ठीक है, तो ये आंसर क्या गया? आंसर गया बी। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटाफट क्वेश्चन को पढ़िएगा और आंसर करिएगा। हर बच्चे को आंसर करना है, ये ध्यान में रखिएगा। King Khan, God bless you बच्चे। In children diagnosed with sickle cell disease, tissue damage result from which of the following? जो टिश्यू डैमेज होते हैं वो किस वजह से होते हैं? आपको अच्छे से पता है कि सिकल सेल एनीमिया के अंदर सिकलिंग हो जाती है और सिकलिंग की वजह से ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है, ऑब्स्ट्रक्शन हो जाता है of blood flow. Blood flow में ऑब्स्ट्रक्शन होने की वजह से क्या होगा कि बॉडी टिश्यू को क्या नहीं मिल पाएगा, ब्लड नहीं मिल पाएगा, तो इस्चेमिया हो जाता है और इस्चेमिया के बाद अगला स्टेप नेक्रोसिस होता है। तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती हैं। अगर सिकलिंग हो गई है सिकल सेल एनीमिया में तो कह रहा है कौन से चीज़ें हैं टिश्यू डैमेज किस वजह से होते हैं? एयर हंगर, रेस्पिरेटरी एल्केलोसिस की वजह से, डीऑक्सीजनेटेड रेड, नहीं नहीं ऐसा नहीं है। अगर एयर हंगर की वजह से, एयर हंगर की वजह से हाइपोक्सिया पहले होगा, सीधा किसी में डैमेज नहीं होती है। इसने कहा डैमेज करने की बात कर रहा है तो ये सीधा रीजन नहीं है। Hyper sensitivity of central nervous system due to related serum bilirubin level नहीं है, इसमें सीरम बिलिरुबिन लेवल बहुत बाद की चीज़ है। लिवर आपने कहा आरबीसी ज़्यादा टूटेगी तो बिलिरुबिन ज़्यादा बनेगा, तो बिलिरुबिन को ज़्यादा कन्वर्ट भी तो कर रहा है वो कौन, लिवर, तभी तो हेपेटोमेगाली होती है इसके अंदर पहले। बाद में क्या होता है, श्रिंकेज ऑफ स्प्लीन होता है, ठीक है। ये general inflammatory response due to autoimmune, autoimmune problem नहीं होती है किसके अंदर, सिकल सेल एनीमिया में। लोकल टिश्यू डैमेज होते हैं इस्चेमिया और नेक्रोसिस की वजह से, क्योंकि ऑब्स्ट्रक्शन होता है किसमें, सर्कुलेशन में। ज्यादा सही आंसर क्या जाएगा, more correct answer is D.
क्लास ख़त्म होने के बाद दो मिनट पढ़ाई कंसिस्टेंसी से नहीं हो रही, उसका कोई सर रेस्ट कर लो, आपका फास्ट है बस बेटा, पढ़ लो थोड़ा सा, आप कुछ अच्छा है, कुछ बढ़िया काम मिल जाएगा, आप पढ़ लोगे तो आपकी नौकरी लग जाएगी। मेरे पास अभी बच्चों ने मैसेज भेजे भोपाल से या दिल्ली से, सबने, किसी ने कहा सर मेरी सैलरी एक लाख बीस हज़ार आई, किसी एक लाख सात हज़ार रुपये आई, किसी की एक लाख सत्तर हज़ार रुपये आई, एक लाख रुपये से ऊपर सैलरी आ रही है बच्चों के जिन्होंने ज्वाइनिंग किया है। सबके इतने मैसेज आए, बड़ा खुशी मिलती है ये जान कर के भाई ये बच्चे जो हैं पढ़ लिए आज, कल तक ये यहीं बैठे रहते थे कमेंट बॉक्स में और बढ़ते सर हमारा नंबर नहीं आ रहा, सर मैं हमेशा एक नंबर से रह जाता हूँ, दो नंबर से रह जाता हूँ। बड़ा सुन के बड़ा अजीब लगता था कि ये बच्चे कब सफल होंगे। पर एक बात मैंने देखी कि जिसने अपनी सफलता को, को ठान ली उसको सफलता मिल जरूर जाती है, अगर वो अपने पथ पर निरंतर चलता रहता है बिना यहाँ से भटके। सौ बातों की एक बात ये होती है कि कोई कुछ भी कहे आपसे, आप स्टूडेंट हो, आपको तो पढ़ाई पर ध्यान देना है, पढ़ना है और सही पढ़ना है। बात ये नहीं ज़्यादा पढ़ना है, ज़्यादा पढ़ने वाले का सिलेक्शन कभी होता भी नहीं है, सब जगह से पढ़ने वाले का नहीं होता। मैं पहले कह चुका हूँ, महाभारत में दुर्योधन इसलिए हारा कि उसके एडवाइस करने वाले हज़ारों थे। कुछ एडवाइस उसको कौन करता था, कुछ उसे कर्ण करता था, कुछ भीष्म पितामह करते थे, कुछ द्रोणाचार्य करते थे, कुछ शकुनी करता था। क्यों जीता अर्जुन, क्यों पांडव जीते पूरे महाभारत में? वो सिर्फ एक ही आदमी की एडवाइस लेते थे, वो श्री के भगवान कृष्ण की। तो आप जिसको भी फॉलो करते हो उसको फॉलो करो और उसी की बात सुनो जो वो कह रहा है। देखो चीज़ें क्या होती हैं, देखो मैं आपको रास्ता बता सकता हूँ, चलना आपको खुद पड़ता है। मैं आपके दिमाग में नहीं घुस सकता, आपके शेड्यूल को सही नहीं कर सकता। मोबाइल सबसे बड़ा एडिक्शन होता है सफलता को रोकने के लिए। अगर आप सफल होना चाहते हो तो मोबाइल को कृपया करके साइड फेंक दीजिए। आप मोबाइल को आप तब हाथ में लगाइए जब आपको पूरे दिन में आठ घंटे पढ़ने के बाद पाँच मिनट एक घंटे मोबाइल चलाने की आदत हो। आप एक दिन एक टाइम फिक्स कर लीजिए, आप, आप टाइम फिक्स कर लीजिए कि इतने टाइम से ज़्यादा मोबाइल चलाऊंगा ही नहीं। किसी का फ़ोन आ रहा है, कोई मर रहा है जी रहा है, सबको पता है पढ़ाई कर रहा है, कोई नहीं मर रहा, और मर भी गया तो तेरे फ़ोन अटेंड करने से बच भी नहीं जाएगा कोई। समझ में आ रहा है जो मैं कह रहा हूँ बच्चे? इसलिए मोबाइल सबसे बड़ा दुश्मन है। जिसको जो मोबाइल को हाथ में रख के पढ़ रहा है ना, ना उसका आज सिलेक्शन हो, ना कल सिलेक्शन हो, ना परसों सिलेक्शन हो, ये कन्फर्म है। मोबाइल छूटेगा तभी सिलेक्शन होगा। सारे काम छोड़ने पड़ेंगे। पता है लास्ट में बड़ा दुख होता है ये कहते हुए कि सर थोड़ा सा और पढ़ लेता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, मैं थोड़ा ये काम कर लेता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता, मैं थोड़ा कम घूमता तो मेरा सिलेक्शन हो जाता। ये बाद में रिग्रेट करो, इससे अच्छा है पहले सोच के चलो, प्लानिंग करके चलो। ये नौबत नहीं आएगी कि बाद में काश ऐसा होता, काश शब्द हट जाएगा अगर मेहनत लगातार करते रहोगे तो। समझ में आ रहा है बच्चे जो मैं कह रहा हूँ? तो थोड़ा सा फोकस करिए चीज़ों पे यार। आप अपने आप को अपने माता पिता की तरफ देखिए जिन्होंने आपको पढ़ाया है, जो आपको मेहनत कर रहे हैं, आपका पेट काट, अपना पेट काट काट के आपको पैसे भेज रहे हैं, आपकी आपकी ज़िंदगी बड़ी बड़ी सहूलियत से कट रही है। आपको ये फील कभी नहीं होने दिया उन्होंने कि आप गरीब हो। मैं जानता हूँ आप सब गरीब हो, मैं सौ परसेंट जानता हूँ आप मिडिल क्लास आदमी हो, मिडिल से ज़्यादा लो मिडिल क्लास आदमी हो।
पर घर वालों ने आपको राजा रानी बना के रखा हुआ है। क्यों? क्योंकि वो चाहते हैं उनके बच्चे को वो सारा सुख पाएँ जो उन्हें कभी नहीं मिला। वो बेचारे खुद दो दो कपड़ों में, दो पैंट शर्ट में पूरी ज़िंदगी निकाल देता है बाप। तुम्हें तुम्हारे कपड़ों में, रिबॉक के कपड़ों में और तुम्हारे जूतों में कमी नहीं आने देता, तुम्हारे पैसों में कमी नहीं आने देता। तुम जब पैसे मांगते हो तो पैसा भेज देता है, इस उम्मीद में कि कभी तो बच्चे का नंबर आएगा। उसका जीवन सफल तभी होगा जब तुम्हारा जीवन सफल होगा। तुम में अपना भविष्य देख रहा है क्योंकि उसका भविष्य बना ना बना, वो तुम में अपना भविष्य देखता है। इतना तो करो कम से कम घर वालों के लिए। इतना मुश्किल लग रहा है तुम्हें नर्सिंग ऑफिसर बनना। अरे नर्सिंग ऑफिसर बनना मुश्किल है तो आईएएस बनना क्या होता है फिर? कंपाउंडर बनने में इतना जोर कैसे आ रहा है तुम लोगों को? तुम इतना परेशान कैसे हो सकते हो? क्या पढ़ूँ कैसे नहीं पढ़ूँ? थ्योरी पढ़ो, अच्छे से थ्योरी पढ़ो, एमसीक्यू निकालो मॉसबी के, फिर निकालो पी आर यादव मॉसबी करो, थ्योरी अच्छे से पढ़ो, पेपर को ढंग से अटेम्प्ट करो, क्या कह रहा है वो सुनो, क्वेश्चन को पूरा पढ़ो, जो नहीं आ रहा है उसे छोड़ दो, जो आ रहा है उसमें प्रयास करो। तुम्हें समझ आ रहा है बच्चे जो मैं कह रहा हूँ? तो थोड़ा सा इतना मुश्किल नहीं है, तुमने इसको हार्ड बना दिया है भाई। अब कहते हैं कि सर कंपटीशन ज़्यादा है, बकवास है कंपटीशन ज़्यादा है। ऐसा बोल के तुम्हें शर्म नहीं आती खुद पे ये कहते हुए कि कंपटीशन ज़्यादा है? अस्सी हज़ार लोगों में से चार हज़ार लोग सेलेक्ट होना कंपटीशन ज़्यादा है। लोग क्वालिफाई नहीं हो पा रहे, सीट खाली जा रही है, कंपटीशन ज़्यादा है। कैसी बात करते हो? खुद को कब तक समझाओगे, कब तक डिफेंस मैकेनिज्म यूज करोगे? कुछ तो शर्म करो अपने ऊपर, कुछ तो देखो कि मुझे क्या करना चाहिए लाइफ में। साठ दिन बचे हैं, साठ दिन में अगर तूने कुछ नहीं पढ़ा ना अब तक तो भी तेरा सिलेक्शन हो जाएगा, अगर तूने साठ दिन में दस घंटे रोज के हिसाब से पढ़ाई कर ली तो। और दस घंटे रोज तू निकाल सकता है, चौबीस घंटे होते हैं, कितनी अय्याशी करेगा भाई, कितनी टाइम वेस्ट करोगे, किसको टाइम दोगे, कौन तुम्हारे टाइम के लायक है इस दुनिया में? अरे कोई फ़र्क नहीं पड़ता तुम हो या ना हो उस इंसान की लाइफ में जिसके लिए आप रोज़ ड्रामा और रोना धोना करते हो, टाइम वेस्ट करते हो। तुम रहोगे तो भी उसकी लाइफ वैसी रहेगी, तुम मर जाओगे तब भी उसकी लाइफ वैसी रहेगी। रत्ती भर नहीं बदले किसी की लाइफ तुम्हारे होने या न होने से। तुम्हारे माँ बाप के सिवा किसी को तुम्हारे रत्ती भर फर्क नहीं है। तुम्हें लगता है मेड फॉर ईच अदर, भाड़ में गया ये मेड फॉर ईच अदर। ढाई महीने के बाद उसे कोई और मिल जाएगा, तुम्हें कोई और मिल जाएगा। थोड़ा सा खुद पे रहम करो, उम्र निकलती जा रही है, एज बढ़ती जा रही है, लोग सवाल पूछना शुरू कर देंगे, कब तक पढ़ेगा, बूढ़ा हो गया पढ़ते पढ़ते, बूढ़ी हो गई पढ़ते पढ़ते, सिलेक्शन कब करवाएगी, कब करवाएगा। थोड़ा सा इस बात को थोड़ा ध्यान में रखो कि इन साठ दिनों में अगर आपने खुद को कुछ साबित कर लिया, आपने खुद को ईमानदारी से झोंक दिया, मेहनत करो पर झूठी मत करो। किताब खोल के बैठने को पढ़ाई नहीं कहते हैं, कुछ पढ़ने को पढ़ाई कहते हैं। रिवीजन करो जितनी हो सके रिवीजन करो। आज जो पढ़ा है उसे कल दोबारा रिवीजन करूंगा, चाहे एक घंटे में रिवीजन करूं। आज जो दस घंटे में पढ़ा है ना, कल उसको एक घंटे में रिवाइज करना है। नौ घंटे में नया पढ़ूंगा, एक घंटे पुराना पढ़ूंगा। अगले दिन जो होगा उसमें बीस घंटे में एक घंटे में रिवाइज करूंगा, उस दिन का नौ घंटे फ्रेश पढ़ूंगा और एक घंटे में पिछले दो दिन का रिवाइज करूंगा। उसके अगले दिन एक घंटे में पिछले तीन दिन का रिवाइज करूंगा और नौ घंटे नया पढ़ूंगा। ऐसे करके पढ़ाई होती है। सात दिन रिवाइज कर लो पुराने को, टिप्स पे हो जाएगा, फिर क्वेश्चंस निकालो। कैसे नहीं होगा सिलेक्शन भाई?
बात मेरी कड़वी लग सकती है, तुम्हें ऐसा लगता है कि मैं यहाँ आके गला फाड़ता हूँ, मुझे कुछ इसके बदले मिलता है। मैं तुम्हें पहले ही कह चुका हूँ मुझे कुछ नहीं चाहिए, शाबाशी भी नहीं चाहिए तुम्हारी, और तुम्हारे लिए मैं पढ़ाता भी नहीं हूँ। मैं पढ़ाता हूँ तुम्हारे पेरेंट्स के लिए, तुम्हारे पेरेंट्स के चेहरे पे खुशी है, मुझे पता है ताज्जुब क्या होता है। तुमसे ज़्यादा मुझे तुम्हारे पेरेंट्स मानते हैं मुझे कि भाई पंकज कौन है, पीडिया वाला कौन है, वो जानते हैं सिलेक्शन के बाद कि ये था पीडिया वाला, इसने हमारे बच्चे का करवाया। तुम्हारे लिए नहीं पढ़ा रहा, तुम तो अभी तुम्हें तुम नौकरी नहीं लगी तो रिक्शा चला लोगे। मैं तो उनके लिए पढ़ा रहा हूँ जो घर पर इंतजार कर रहे हैं तुम्हारे सिलेक्शन का, इसलिए आके बैठ जाते हैं खाली पेट फास्ट में तुम्हें पढ़ाने के लिए कि भाई कुछ पढ़ लो, और कोई रीज़न नहीं है पढ़ाने का तुम्हें। अब कोई बातों को मेरी बातें बुरी भी लग जाती हैं, कई लोगों को लगता है कि टाइम ख़राब हो रहा है, कोई बातों लग, जैसा जिसको लग रहा है वैसे करो। मैंने अब आज तुम्हें वो पढ़ाया जिसमें तुम्हें नाइन्टी परसेंट चीज़ें नहीं आती थी। क्यों पढ़ाया क्या पता एग्जाम में पूछ ले, इजी आ गया तो वो तो तुम कर ही दोगे, हार्ड पूछा तो मैंने कहा मेरी कॉपी में से आ जाएगा जो मैं पढ़ा रहा हूँ। समझ में आ रहा है बच्चे? एम बड़ा रखो यार, क्या सी एच ओ, क्या एन एच एम, क्या है, NORCET का एम रखो, NORCET एम रखो, छोटे मोटे एग्जाम क्लियर हो जाएंगे। मैं फिर कह रहा हूँ छोटा मत सोचो यार, बड़ा सोचो, जो होगा वो बाद की बात है, भाग्य में क्या लिखा है, सोचो तो कम से कम बड़ा यार। ठीक है, समझ आई जो मैंने कहा आपसे? ठीक है, समझ में आ गया तो ठीक है, नहीं तो कोई बात ही नहीं, आप समझदार हो, मुझसे ज़्यादा समझदार हो। अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, the next question on screen fast. अगला क्वेश्चन आपके सामने स्क्रीन पे ये रहा, फटा बताओ बच्चे। Which of the following most widely used in disinfection of well? जो कुएं होते हैं गांव के, जब जहाँ सब लोग गांव के लोग पानी पीते हैं उसको डिसइंफेक्टेड करना जरूरी है, गंदगी हो जाती है कुएं के पानी में, तो कुएं के पानी को डिसइंफेक्टेड करने के लिए सबसे बेस्ट, सबसे बेस्ट तरीका कौन सा है बच्चे बताइए जरा।
क्या आंसर है बेटा? आंसर है सी, ब्लीचिंग पाउडर ही सबसे ज़्यादा यूज होता है। गांव के जो भी, जो भी, अ, कुएं हैं उनको डिसइंफेक्टेंट करने के लिए कौन सा काम में आता है? सिंपल है, चीपेस्ट होता, सबसे सस्ता होता है, मोस्ट वाइडली यूज होता है कौन? ब्लीचिंग पाउडर। ठीक है, अगला क्वेश्चन, द नेक्स्ट क्वेश्चन और स्क्रीन फास्ट पढ़िए। देखो क्वेश्चन को फटाफट पढ़ो आप, जितने क्वेश्चन कवर हो जाए उतना अच्छा है आपके लिए। लॉक कर दिया मैंने सी को, लॉक खुल भी गया। अगला बताओ बेटा। सबको मेरी तरफ से गुड मॉर्निंग, सुप्रभात सबको, नई सुबह मुबारक हो। ऐसी सुबह आती रहे आपकी ज़िंदगी में, पढ़ते रहो, लाइफ में हमेशा कुछ ना कुछ अच्छा करो। अजान कुरैशी, गॉड ब्लेस यू बच्चे। Shivani Dikshit, God bless you. सबको good morning. You have learned that babies and children with the developmental dysplasia, dislocation of the hip, hip joint has been formed, not formed normally. Which of the following most common form of DDH? Developmental hip dysplasia, development dysplasia of hips यानी सबसे मोस्ट कॉमन कौन सा है? सिंपल सा आंसर है, इसमें रटने वाला क्या है, तुम कंफ्यूज मत हो, डिसलोकेशन को पढ़ के डिसलोकेशन टिक मत कर देना, इसने ये लाइन जोड़ दी है और तुम्हें क्या चाहिए था, ये क्या तुम्हें ये लाइन याद नहीं थी कि तुमने क्वेश्चन को छोड़ दिया? ऐसा छोड़ना नहीं चाहता, आपको डिसलोकेशन नहीं देखना था, मोस्ट कॉमन टाइप पूछा था किसका, ये जो डी डी एच है इसका जाएगा सबलक्सेशन, मोस्ट कॉमन यही होता है सबलक्सेशन। ठीक है बच्चे, कौन सा होता है मोस्ट कॉमन? सबलक्सेशन होता है। आपने कहा क्या होता है सर? मैंने कहा तीन टाइप के होते हैं, प्री लक्सेशन होता है एक तो, मैंने कहा डन, और क्या होता है? मैंने कहा सबलक्सेशन होता है, ठीक है, सबलक्सेशन होता है डन, और क्या होता है? एक होता है लक्सेशन। क्या होता है? लक्सेशन। लक्सेशन को कहते हैं डिसलोकेशन। क्या कहते हैं? डिसलोकेशन। सबलक्सेशन को कहते हैं हिप डिस्प्लेसिया। क्या कहते हैं? Hip dysplasia. और इसे कहते हैं acetabular hip dysplasia, acetabular dysplasia. अब आपने कहा एसिटाबुलर डिस्प्लेसिया क्या होता है, वो देखिए आप, प्री लक्सेशन, सब लक्सेशन और लक्सेशन, इसके बारे में वन बाई वन करके देखिए। प्री लक्सेशन क्या है, मतलब अभी हेड ऑफ फीमर, देखो आपको पता है कि एसिटाबुलम होता है और हेड ऑफ फीमर होता है। हेड ऑफ फीमर एसिटाबुलम में फिट होता है, अब खाली बोन से बोन तो जुड़ नहीं सकती, इसको खींच के रखने के लिए लिगामेंट होते हैं जिसको कैप्सूल कहते हैं। तो जो मसल्स होती हैं वो हेड ऑफ फीमर को एसिटाबुलम में फिट करके रखती हैं। अगर वो मसल्स लूज हो जाएं किसी वजह से, या फिर एसिटाबुलम अच्छे से ना बने, एसिटाबुलम ऐसे होती है, मेरे हाथ को ध्यान से देखो, तब इसमें फिट होता है। ये जो किनारे हैं ना, ये वाले, ये जो किनारे हैं, ये ये हेड ऑफ फीमर को बाहर नहीं जाने देते हैं। अगर ये ऐसे हो जाएं, इसका मतलब हेड ऑफ फीमर आज तो नहीं पर बाहर कभी ना कभी तो चला जाएगा, कोई रोकने वाला कोई नहीं है। अभी तक तो अंदर है मान लिया, पर आज ना कहीं तो कल बाहर तो जाएगा ही है। जब ये बाहर जाएगा इसे कहते हैं, आज अंदर है कभी बाहर जाएगा, आज अंदर इसे कहते हैं प्रीलक्सेशन। अभी तक हेड ऑफ फीमर है एसिटाबुलम में, पर डिस्प्लेसिया होना है। समझ आया बच्चे? चलो, आपने कहा सब लक्सेशन का मतलब, सब लक्सेशन क्या कहते हैं, ये है एसिटाबुलम, ये हेड ऑफ फीमर है, ये बाहर आ गया बट कांटेक्ट में है, बाहर आ गया बट कांटेक्ट में है, मतलब कि बाहर तो आ चुका है पर अभी तक कांटेक्ट में, हेड ऑफ फीमर एसिटाबुलम के कांटेक्ट में है और बाहर आ चुका है, इसे कहते हैं सब लक्सेशन। क्या कहते हैं इसको? सब लक्सेशन कहते हैं। तो सब लक्सेशन में हिप डिस्प्लेसिया हो चुका है पर कांटेक्ट में है। लक, लक्सेशन होता है हेड ऑफ फीमर बाहर आ गया, हेड ऑफ फीमर बाहर आ गया और इससे कोई कांटेक्ट भी नहीं है। तो ये रहा एसिटाबुलम और ये रहा हेड ऑफ फीमर, एक एसिटाबुलम और एक है हेड ऑफ फीमर। समझ में आ रहा है बच्चे? तो इसे कहते हैं लक्सेशन, इसे कहते हैं डिसलोकेशन। कोई कांटेक्ट नहीं, किसके साथ? एसिटाबुलम के साथ इसका कोई कांटेक्ट नहीं है। मेरे हाथ दिख रहे हैं आपको? तो आपने कहा इसे क्या बोलते हैं? इसे बोलते हैं डिसलोकेशन। तो तीन हो गए, प्रीलक्सेशन, सबलक्सेशन और लक्सेशन। I hope आपको मेरी बात समझ में आई, बिल्कुल आ गई। आपने कहा सर ठीक है, बताइए कैसे कैसे आप बताना चाह रहे हो इसके बारे में। रिमेंबर वन थिंग, मैंने जो आपको बात बताई है बेटा, कि आप इसे ऐसे याद कर लीजिए कि कोई रिश्ता होता है तो दो लोगों के बीच में होता है। एक इंसान है हेड ऑफ फीमर, एक एक है एक है हेड ऑफ फीमर और एक है एसिटाबुलम, ये दो रिश्ते होते हैं। अगर आपने कहा ये ढंग से बने होते तो रिश्ता मजबूत होता है, रिश्ता मजबूत होता है तो जॉइंट मजबूत होता है। रिश्ते से कंपेयर कर रहा हूं मैं जॉइंट को, तो परेशान मत होइएगा, ठीक है। अगर ढंग से ग्रिप बनी होगी तो रिश्ता मजबूत होगा, मजबूत होगा तो जॉइंट मजबूत होगा। अगर मैं कहूं कि अगर ये दोनों साथ रहते हैं, रिश्ता तो है इनके पास पर कमजोर रिश्ता है, ये रोकने का प्रयास नहीं करता और ये बाहर जाने में कभी भी निकल सकता है, पर अभी तक गया नहीं है, पर ये जानता है कि जब ये बाहर जाएगा तो रोकने वाला कोई नहीं है, ये भी कहेगा निकल जा, जाना है तो जा। इसका मतलब ये प्रीलक्सेशन है, अभी तक तो अंदर है पर जॉइंट कमजोर है, रिश्ता मजबूत नहीं है। ऐसे रिश्ते चलेंगे कितने दिन? चार साल, दो साल, पांच साल, एक दिन इसका टूटना तय है। तो इसे कहते हैं प्रीलक्सेशन, यानी टूटने से पहले वाली अवस्था, क्योंकि कमजोर जॉइंट है तो टूटेगा जरूर। एक होता है लक्सेशन। लक्सेशन का मतलब बाहर आ चुका है, रिश्ते से बाहर आ चुके हैं पर भुला नहीं पा रहे हैं। डीपी चेक करते हैं, मुड़ मुड़ के देखते हैं कहाँ जा रही है, फिर देखते हैं स्टॉक करते हैं किस लड़के के साथ जा रही है। हाँ, जो रिलेशन से बाहर आ चुके हैं बट अभी तक कॉन्टैक्ट छूट नहीं रहा। डीपी चेक करना, पुरानी यादें चेक करना, मोबाइल में पुरानी फोटो देखना, उसकी बातें याद करना, गम भरे गाने सुनना, इसे कहते हैं लक सब लक्सेशन। एक होता है डिसलोकेशन, ये रहा एक पार्टनर, ये रहा दूसरा, दोनों के बीच में कोई संबंध नहीं, इसने मूव ऑन कर लिया, इसने भी मूव ऑन कर लिया, इसे कहते हैं डिसलोकेशन। तो मूव ऑन कर जाना डिसलोकेशन, डीपी चेक करते रहना सबलक्सेशन, और झगड़ा करते रहना पर साथ रहना, इसे कहते हैं प्रीलक्सेशन। आई होप आपको मेरी बात समझ में आ गई होगी बच्चे। एग्जाम्पल समझ में आए सबको? बिल्कुल आ गए होंगे। So that is the thing the dip in which in the preluxation, subluxation और लक्सेशन। ठीक है बच्चे, फिर ना कॉल रिकॉर्ड सुनना, बिल्कुल सब अपने अपने एक्सपीरियंस शेयर कर रहे हो, मुझे पता है। कोई कॉल रिकॉर्ड सुनता है, कोई डीपी देखता है, कोई पिक्चर देखता है, whatever that is. So this is the end of today session. We have to discuss the time and the time is over now. 12 already आपकी मध्य रात्रि हो चुकी है। ठीक है बच्चे, तो आज क्लास को एंड करते हैं। आई होप आज आपने क्लास को आपने एंजॉय किया होगा। आप जितने बच्चे बैठो, क्लास पूरी होने के बाद कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर करके जाइएगा। कमेंट करने में आप जितना कंजूसी करते हो, इसका रीज़न मुझे आज तक समझ में नहीं आया, पर कभी मैं समझूंगा, कभी मुझे टाइम मिलेगा कि भाई ऐसी क्या प्रॉब्लम है कि आप कमेंट करने में इतनी प्रॉब्लम आपको ज़्यादा होती है। पर भगवान आपको सद्बुद्धि दे और आप सबको सिलेक्शन दे। मेरी आपके साथ बहुत सारी दुआएं हैं। क्लास रहेगी, प्राइवेट नहीं कर रहा हूँ, क्लास रहेगी, देखते रहिएगा जब आपका मन करे। इसलिए क्लास रखने का एक ही रीज़न है कि जो लास्ट में बोला है, क्या पता आपको मोटिवेशन के लिए कभी काम आ जाए, तो आप उस क्लास को बार बार चला के देख लो कि कुछ मास्टर कह के गया था कि हमारे लिए सिलेक्शन क्यों जरूरी है। इसलिए क्लास को प्राइवेट नहीं कर रहे, तो क्लास रहेगी। कमेंट जरूर करिएगा क्लास में। कमेंट खत्म होने के बाद, क्लास खत्म होने के बाद आप कमेंट, अभी कमेंट मत करिए, क्लास होने के बाद जब क्लास में आए तब कमेंट। और हाँ, कोशिश करिएगा, इतना मुश्किल नहीं है, कर सकते हो, आपके लिए कुछ भी मुश्किल नहीं है। ठीक है बच्चे, अगली बार बहुत जल्दी आने की कोशिश करूंगा। आप सब लोगों का प्यार ऐसे मिलता रहे, सम्मान ऐसे मिलता रहे, इससे बढ़कर कुछ है नहीं। मेरा इतना कंट्रीब्यूशन है कि आपके पेरेंट्स के लिए कुछ अच्छा कर पाऊँ, उनके चेहरे की एक स्माइल मेरा पूरा दिन बना देती है। आई होप जैसे हमारे पेरेंट्स हमसे खुश होते हैं, आपके पेरेंट्स भी आपसे खुश होंगे। आप सबके पेरेंट्स के लिए, आप सबके लिए मेहनत बहुत ज़रूरी है और मेहनत में जितना मुझसे योगदान होगा मैं आपको करूँगा। आप सबको मेरी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएं आपके भविष्य के लिए, आपकी मेहनत के लिए। 60 दिन का प्लान बनाइए, ढंग से पढ़ाई करिए। ठीक है बच्चे, ऑल देन ओके बच्चे, God bless you, thank you, thank you so much for coming and appreciating my effort. Now I am going for that. Good night, शुभ रात्रि, सब खैर।